हेलो जी, नमस्कार, good afternoon, welcome to Doubtnut. स्वागत है आप सभी का डाउटनट पर। बच्चों, आज जो अध्याय मैं लेकर आया हूं वो है वनस्पति जगत। इसका आज हम वन शॉट करने वाले हैं। कोशिश करेंगे कि पूरा अध्याय खत्म कर दें, लेकिन जितना भी हो पाएगा हम कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाए, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं बेटा, और ये लाइव क्लास है। आप जितने भी बच्चे हैं, आप, आपको मैं बता दूं कि ये लाइव क्लास है, रिकॉर्डेड नहीं है। मैं आप सभी को देख सकता हूं। पुष्पेंद्र, हर्ष, आलोक, आंचल, नेहा, श्रेया, राहुल, हरीश, पार्थ सर के बीएसएफ, ठीक है। अ, इधर से मौर्य राहुल, विनीता, प्रिया, निकिता, ठीक है जी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। हम्म, चल। सो अगर कोई बच्चा आता है ऐसा जो चैट सेक्शन में लिखता है कि सर ये क्या लाइव क्लास है, तो प्लीज मुझे कहने से बेहतर है कि आप लोग उसी को ही बता दीजिएगा कि यस ये लाइव क्लास है, सर पढ़ा रहे हैं, फोकस कर पढ़ाई पर, ठीक है। सो गुड आफ्टरनून है, welcome है आप सभी का, नमस्कार है, राधे राधे है, वालेकुम अस्सलाम है आप सभी को। और पढ़ रहे हैं यहाँ पर क्या बेटा जी, हम वनस्पति जगत plant kingdom 11वीं कक्षा का तीसरा अध्याय है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, कौन सा, वनस्पति जगत, ठीक है। सो ज्यादा बातें नहीं करेंगे क्योंकि आज ये लंबी क्लास होने वाली है। ये भी मैं आपको बता दूं, जितने भी बच्चे अभी तक आ गए हैं उनको बता दूं कि आज की क्लास लंबी होने वाली है, ठीक है। तो अपना डाटा पैक बचा कर रखिए और पानी वानी पी लीजिएगा आराम से बीच बीच में, ठीक है। चलिए, सो वनस्पति जगत की बात कर रहे हैं बेटा। सबसे पहला बिंदु वनस्पति जगत का अगर हम बात करें, यानी पादप जगत भी बोल सकते हैं इसको, पादप जगत भी बोल सकते हैं, वनस्पति जगत plant kingdom, ठीक है। तसल्ली से आराम से पढ़िएगा, ध्यान से सुनिएगा। Plant kingdom, वनस्पति जगत, पादप जगत की अगर हम बात करें, सो दूसरा अध्याय जो है आपकी 11वीं कक्षा का, जिसका नाम है जीव जगत का वर्गीकरण, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, जिसमें एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था लीनियस। आपने नाम डेफिनेटली सुना होगा, ये हैं कौन, आपके लीनियस, ठीक है। इन्हीं लीनियस ने, इन्हीं लीनियस ने दो जगत प्रणाली दी थी, जिसमें उन्होंने जितने भी, जितने भी जीव हैं जिनके अंदर कोशिका भित्ति मिल रही थी, जितने भी जीव थे जिनके अंदर क्या मिल रही थी, कोशिका भित्ति मिल रही थी, सभी को एक जगत में डाला था जिसका नाम था क्या, वनस्पति जगत। क्या मेरी ये बात समझ में आई? फिर से बोलूं, वापस से सुन, फिर से सुन, ध्यान से सुनना। सबसे पहले आई थी दो जगत प्रणाली, दो जगत प्रणाली, टू किंगडम क्लासिफिकेशन, ठीक है, जिसको किसने दिया था, आपके लीनियस अंकल ने दिया था। और ये बोले, ये बोले कि भैया जितने भी जीव हैं सभी को बांटो, जितने भी जीव हैं सभी को बांटो। कितने जगत में? दो जगत में, एक प्लांटी और एक एनिमेलिया। प्लांटी यानी वनस्पति जगत या पादप जगत, plant kingdom, ठीक है। और उसके अंदर किसको रखा, जितने भी जीव जिनके अंदर क्या मिल रही है, कोशिका के ऊपर कोशिका भित्ति मिल रही है, उन सभी को डाल दो किसमें, वनस्पति जगत में, ठीक है। तो आशा करता हूं आपको इतनी सी बात तो समझ में आई होगी कि इन्होंने दो जगत प्रणाली दी थी लीनियस ने। वनस्पति जगत सबसे पहले किसने प्रस्तुत किया था, याद रखना इन्होंने।
इन्होंने, याद रखना, प्लांटी, प्लांटी जगत प्रस्तुत किया था। प्लांटी जगत प्रस्तुत किया था सबसे पहले किसने? लीनियस ने, और बोले कि जिनके अंदर कोशिका भित्ति मिल रही है उन सभी को डाल दो वनस्पति जगत में। लेकिन फिर बाद में कुछ गड़बड़ियाँ हुई क्या कि इन्होंने क्या किया था, शैवाल, शैवाल भी वहाँ पर डाल दी थी, एकल कोशिकीय शैवाल भी डाल दी थी। कैसी? एकल कोशिकीय शैवाल भी वहाँ पर थी, बहुकोशिकीय शैवाल भी वहाँ पर थी, बैक्टीरिया भी वहाँ पर थे, जिनमें सभी में कोशिका भित्ति मिल रही है, सबको डाल दिया था। जैसे जरा सोचिए, कवक भी डाल दी, किसमें? प्लांटी जगत में, क्योंकि कवक के अंदर भी क्या मिलती है? कोशिका भित्ति। शैवालों में भी मिलती है क्या? कोशिका भित्ति। लेकिन शैवाल आपकी एकल कोशिकीय भी होती है और बहुकोशिकीय भी होती है। आपके जीवाणु भी डाल दिए, जीवाणु भी डाल दिए किसमें? वनस्पति जगत में। तो ये भारी गलती कर दी थी, यानी इन्होंने, लीनियस ने ये जो वर्गीकरण जो किया था ना प्रभु, ध्यान से सुनना, ये जो लीनियस ने ये जो वर्गीकरण किया था, ये केवल और केवल, ध्यान से सुनना, ये केवल और केवल कैसा था? कृत्रिम वर्गीकरण था। कैसा वर्गीकरण था? कृत्रिम वर्गीकरण था, आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन था, जिसमें हम क्या करते हैं, कुछ, कुछ बाह्य आकारिकीय लक्षणों को ध्यान में रखकर वर्गीकरण करते हैं, वो क्या कहलाता है? कृत्रिम वर्गीकरण। चैट मत करिएगा, बातें बिल्कुल मत करिएगा, फोकस करिएगा पढ़ाने पर सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ। क्या कि ये जो वर्गीकरण जो लीनियस ने किया था, कैसा था बच्चे? कृत्रिम वर्गीकरण था, आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन था, जिसमें कुछ बाहरी लक्षणों को देखकर, जैसे पत्तियाँ देख ली, जैसे, जैसे रंग देख लिया, जैसे आकृति देख ली, ये क्या है सर? ये बाहरी लक्षण है। कैसे लक्षण है? बाहरी लक्षण है। और बाहरी लक्षणों के आधार पर जब वर्गीकरण किया जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? कृत्रिम वर्गीकरण। तो याद रखना, लीनियस का ये जो वर्गीकरण जो था ये सरासर गलत सिद्ध हुआ, बिल्कुल गलत सिद्ध हुआ। क्यों? क्योंकि आप सिर्फ बाहरी लक्षणों के आधार पर क्या कर रहे हैं? वर्गीकरण कर रहे हैं, जो गलत है। ठीक है, अब आप मुझे बताइएगा, क्या सिर्फ बाहरी लक्षणों के आधार पर वर्गीकरण करना सही है कि सारे लक्षणों को देखना चाहिए, बाहर के साथ साथ आंतरिक लक्षणों की भी बात करनी चाहिए? सोचिए। हाँ जी, देवेंद्र कुमार, थंडर बॉय, आलोक यादव, दीक्षा सिंह, नेहा प्रजापति, लक्ष्मी यादव, जल्दी से मुझे बताइए। हाँ जी, यस सर, थियोफ्रेस्टस ने वनस्पति जगत का अध्ययन किया था। अरे बांगड़ू, थियोफ्रेस्टस को हम वनस्पति विज्ञान का जनक बोलते हैं, बॉटनी के फादर बोलते हैं। यस, उन्होंने सबसे पहले अध्ययन किया था। मैं यहां पर यह बात नहीं कह रहा हूं, मैं यहां पर बात कर रहा हूं प्लांट्स का क्लासिफिकेशन किसने किया था सबसे पहले। अध्ययन की बात नहीं कर रहा। यस, अध्ययन सबसे पहले किसने किया था? बॉटनी के फादर कौन है? थियोफ्रेस्टस है। उन्होंने ही सब सर्वप्रथम वनस्पति का अध्ययन करना स्टार्ट किया था। लेकिन बात आ रही है यहां पर पादपों का वर्गीकरण किसने किया था और बाह्य आकार के लक्षणों के आधार पर किसने किया था, कृत्रिम वर्गीकरण किसने किया था? लीनियस ने किया था। जाकर अपनी पुस्तक पढ़ा करें। इस चैप्टर में जब आप स्टार्ट करेंगे, इस चैप्टर को जब आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आपको शब्द दिख जाएगा लीनियस, जिन्होंने क्या किया था? कृत्रिम वर्गीकरण किया था। किसका? वनस्पति जगत का। ठीक है, समझ में आया? विटेकर ने किया था, लल्लू लाल विटेकर ने पांच जगत प्रणाली दी थी। पढ़ते नहीं है, बिल्कुल नहीं पढ़ते हैं। हम्म, चलो अब इधर ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनिए, सुनिए। सो यहां पर जिनको अब नहीं पता है, मैं फटाफट ध्यान से सुनिएगा, फटाफट देखिएगा। देखिए, सबसे पहले आया था टू किंगडम क्लासिफिकेशन। टू केसी का मतलब टू किंगडम क्लासिफिकेशन, दो जगत प्रणाली, जो किसने दी थी बेटा? लीनियस ने दी थी। और याद रखना, लीनियस ने दो जगत दिए थे, एक प्लांटी और एक एनिमेलिया। एनिमेलिया, इसमें कुछ गड़बड़ी थी, इसको सुधारने के लिए फिर आया था तीन जगत प्रणाली, जो किसने दी थी? अर्नस्ट हैकल ने। क्या गड़बड़ी थी कि प्लांटी जगत के अंदर कैसे एकल कोशिकीय जीवों को रख दिया था। तो इसके बाद तीन जगत प्रणाली आई थी, उन तीन जगत प्रणाली में दो तो ऑलरेडी हैं, कौन? प्लांटी तो है, एनिमेलिया भी है। एक तीसरा जगत प्रस्तुत किया था किसने? हैकल ने। और उस तीसरे जगत का नाम आपने याद रखना है क्या? प्रोटिस्टा, जिसके अंदर एकल कोशिकीय जीवों को रखा गया था। हालांकि इस चैप्टर की ये बात नहीं है, फिर भी बता रहा हूं। फिर आया था कौन सा? चार जगत प्रणाली, फोर किंगडम क्लासिफिकेशन। अब गड़बड़ी क्या कर दी थी हैकल ने कि यहां पर प्रोटिस्टा जगत के अंदर एकल कोशिकीय जीवों को तो रखा, लेकिन साथ साथ प्रोकैरियोट्स को भी रख दिया और यूकैरियोट्स को भी यहां पर रख दिया था, तो ये गड़बड़ी कर दी थी। फिर आए थे कौन? कोपलैंड। कोपलैंड, कोपलैंड ने क्या किया था भैया? चार जगत प्रणाली दी थी, तीन जगत तो ऑलरेडी है हमारे पास। कौन कौन सा है? प्लांटी है, एनिमेलिया है, प्लांटी है, एनिमेलिया है, प्रोटिस्टा है। एक तीसरा, एक चौथा जगत उन्होंने दिया, किसने? कोपलैंड ने, और उसका नाम क्या था? मोनेरा। मोनेरा, मोनेरा जगत दिया था, जिसके अंदर किसको रखा गया था? प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं को रखा गया था। लेकिन गड़बड़ी यहां पर कोपलैंड ने भी कर दी थी। क्या? प्लांटी जगत में किसको रख दिया था? कवक को रखे पड़ा था। उसके बाद आया था पांच जगत प्रणाली, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, जो विटेकर ने दी थी। और विटेकर ने टोटल पांच जगत दिए थे। अब आप अच्छे तरीके से जानते हैं कौन कौन से पांच जगत। मोनेरा तो है, प्रोटिस्टा है, उसके बाद प्लांटी है, उसके बाद एनिमेलिया है। हाँ, उन्होंने जो जगत प्रस्तुत किया था वो कौन सा प्रस्तुत किया था बेटा जी? कवक जगत या फंजाई जगत। सो कुल मिलाकर ये पांच जगत प्रणाली जो आप दसवीं कक्षा में पढ़ी थी, ग्यारहवीं कक्षा में आकर ये पढ़ते हैं, ये नहीं लिखा होता है हमारे अंदर, हमारी पुस्तकों में, टू किंगडम, थ्री किंगडम, फोर किंगडम। तो ये चीज याद रखिएगा। अब ये चीज क्यों बताई है, क्योंकि आप में से कई बच्चे हैं जो नहीं जानते थे, शायद अब जान जाएंगे कि पांच जगत प्रणाली दी थी विटेकर ने, दो जगत प्रणाली दी थी लीनियस ने। याद रखिएगा, भूल ना जाइएगा। अब वापस से पीछे चलते हैं भैया, इस लीनियस ने वर्गीकरण जब किया था, किसका वर्गीकरण किया बेटा इन्होंने? लीनियस ने जब वर्गीकरण किया किसका? पादपों का, तो कैसा किया था? कृत्रिम किया था। कृत्रिम, कृत्रिम का मतलब होता है केवल कुछ बाहरी लक्षणों के आधार पर वर्गीकरण करना क्या कहलाता है? कृत्रिम वर्गीकरण कहलाता है। अब जैसे मैं आपसे सिंपल सी बात बोलता हूं, आप मुझे बताइएगा, आपने तितली देखी है? यस सर देखी है। आपने मधुमक्खी देखी है? यस सर देखी है। आपने चमगादड़ देखा होगा रात को कभी ना कभी? यस सर देखा है। क्या तितली, क्या तितली देखी है? हाँ सर तितली देखी है। क्या आपने चिड़िया देखी है? हाँ देखी है। चमगादड़ देखा है? हाँ देखा है। तीनों उड़ते हैं? हाँ उड़ते हैं। तीनों में पंख हैं? हाँ है। तो क्या मैं तीनों को पक्षी बोल दूंगा क्या? नहीं, इसमें चिड़िया जो है वो पक्षी पक्षी वर्ग में आती है, जबकि आपकी तितली जो थी वो कीट में आती है, और चमगादड़ जो है ये स्तनधारी है। तो तीनों में, तीनों जो है अलग-अलग जीव हैं, लेकिन, लेकिन अगर मैं बाहरी लक्षण देखूं तो तीनों में क्या थे? समान थे, पंख थे, उड़ रहे थे, फ्लाइट ऑर्गेनिज्म थे। ये कैसे थे? उड़नशील थे। तो क्या सभी को एक साथ रख दूं, एक, एक वर्ग में रख दूं, एक ग्रुप में रख दूं? नहीं सर, ये तो गलत हो जाएगा। तो अगर ऐसा किया जाएगा तो ऐसा वर्गीकरण क्या कहलाता है? कृत्रिम वर्गीकरण, जिसमें केवल कुछ बाहरी लक्षणों के आधार पर, कुछ बाहरी लक्षणों के आधार पर अगर वर्गीकरण किया जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं? कृत्रिम वर्गीकरण, जो सरासर गलत था। अब इसको सही करना पड़ेगा, अब इसको सही करना पड़ेगा। सर आवाज नहीं आ रही है, आवाज नहीं आ रही है, आवाज नहीं आ रही है, आवाज नहीं आ रही है। हाँ भैया आवाज नहीं आ रही है। एक ही बालिका है जिसको आवाज नहीं आ रही है, बाकी सबको आवाज आ रही है। नेहा विश्वकर्मा अभी आ रही है भैया, सबको आ रही है, सबको आ रही है, ठीक है। आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन था। अब इसको सुधारने के लिए एक और सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन आएगा, एक दूसरा आएगा, एक और वर्गीकरण आएगा। अब कौन सा वर्गीकरण आया भैया? अब आया था कौन सा? प्राकृतिक वर्गीकरण। प्राकृतिक वर्गीकरण कौन सा वर्गीकरण आया? प्राकृतिक वर्गीकरण, natural classification, natural system of classification. Sir इसमें क्या किया? कुछ नहीं, जो उसमें गलतियां थी उसको सुधारा।
क्या सुधारा होगा जरा सोचिए, दिमाग लगाएं कि सर वहां पर ना केवल और केवल बाह्य बाह्य लक्षणों के आधार पर वर्गीकरण कर रहे थे, तो यहां पर किस आधार पर करेंगे जरा सोचिए। बाहरी लक्षण तो देखेंगे ही देखेंगे, आंतरिक लक्षण भी देखेंगे। आंतरिक लक्षण में कोशिका का भी अध्ययन करेंगे, रसायनों का भी अध्ययन करेंगे, अंगों का भी अध्ययन करेंगे, यानी सब कुछ जितने भी मापदंड हैं उन सारे मापदंडों के आधार पर सभी सभी मापदंड, सभी मापदंडों के आधार पर के आधार पर वर्गीकरण करेंगे। सभी मापदंडों के आधार पर जब वर्गीकरण करते हैं तो ऐसा वर्गीकरण क्या कहलाएगा? प्राकृतिक वर्गीकरण। सभी मापदंड का मतलब बताइए, सभी मापदंड का मतलब सिर्फ बाहरी लक्षण के आंतरिक लक्षण भी? बाहरी भी, बाहरी लक्षण भी देखेंगे और आंतरिक लक्षण भी देखेंगे। बाहरी लक्षण भी देखेंगे, आंतरिक लक्षण भी देखेंगे। बेटा इस प्रकार का वर्गीकरण क्या कहलाएगा? प्राकृतिक वर्गीकरण। अब प्रश्न जो पूछा जाएगा मेरे भाई ध्यान से सुन ले, एनसीईआरटी को घोट कर पी जाना है, एनसीईआरटी की एक एक लाइन को फील करना है, समझना है, उसको याद रखना है। एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ लीनियस ने कैसा दिया था, कृत्रिम वर्गीकरण दिया था, याद रख लेना। लीनियस ने कैसा वर्गीकरण दिया था? कृत्रिम वर्गीकरण दिया था, ठीक है। उसके बाद ये जो प्राकृतिक वर्गीकरण है इसको बड़े स्तर पर, इसको बहुत बड़े स्तर पर समझाया था इन दोनों वैज्ञानिकों ने, जिनका नाम आप अच्छे तरीके से जानते हैं, बेंथम और हुकर। याद रखिएगा नाम क्या, बेंथम, बेंथम और हुकर, ठीक है। सो ये दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने बड़े स्तर पर क्या दिया था, बहुत बड़े अव्वल दर्जे के स्तर पर क्या दिया था, प्राकृतिक वर्गीकरण दिया था, जीवों का वर्गीकरण किया था सारे मापदंडों के आधार पर। बाहरी लक्षणों को भी देखा था, आंतरिक लक्षणों को भी देखा था, उन सभी लक्षणों के आधार पर इन्होंने क्या दिया था, प्राकृतिक वर्गीकरण दिया था। पूछा जाएगा, याद रख लेना, नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, प्राकृतिक वर्गीकरण किसने दिया था, बेंथम और हुकर ने दिया था, याद रहेगा। हाँ जी याद रहेगा। Very good Sadhana Patel, very good Neha Yadav. हाँ जी सर नल्ली पट्टी को हटा, अच्छा नीली पट्टी को हटा दो बेटा, मैंने ऊपर लिख दिया है, मैंने ऊपर लिख दिया है, ऊपर लिख दिया है यहां पर बेंथम और यहां पर लिख दिया है हुकर, नाम नीचे वही लिखा हुआ है George Bentham, Joseph Dalton Hooker, ठीक है। सो ये दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने क्या दिया था, प्राकृतिक वर्गीकरण दिया था, ठीक है। आपसे इनकी पुस्तक नहीं पूछी जाएगी, इन्होंने जो पुस्तक छापी थी उस पुस्तक का नाम था जेनेरा प्लांटेरम, जी याद रखना, इन्होंने जो बुक छापी थी ना उसका नाम था जेनेरा प्लांटेरम, कोई नहीं पूछेगा। अभी सिर्फ इतना सा बिल्कुल एनसीईआरटी की एक एक लाइन को पढ़ते रहिएगा साथ साथ और ये सारी चीजें याद रखते जाइएगा। ठीक है सर, तो सबसे पहले कौन सा आया सर? कृत्रिम वर्गीकरण आया, कुछ गलतियां थी इसको सुधारा गया। फिर कौन सा आया? प्राकृतिक वर्गीकरण। सर इसमें तो कोई गलती नहीं थी सर, इसमें तो सारे सारे आधार मान लिए, बाहरी लक्षण भी देख लिए, आंतरिक लक्षण भी देख लिए, एक चीज रह गई थी, एक चीज अभी रह गई थी। इसके बाद एक और वर्गीकरण प्रणाली आई जिसको हम बोलते हैं तीसरा, जिसको हम आज तक फॉलो कर रहे हैं, जाति वृत्तीय, जाति वृत्तीय वर्गीकरण। सर अब ये क्या है? Phylogenetic system of classification, phylogenetic system of classification. ठीक है, जितना सफिशिएंट है, जितना जिससे जहां प्रश्न बनेगा वो सारी चीजें आपको बता रहा हूं। कृपया करके अपने साथ कॉपी और पेन जरूर रखें और चीजों को नोट डाउन करते जाएं। ठीक है, अंजलि यादव प्लीज, हाँ जी तंत्र लिख दो मेरे भाई, जाति वृत्तीय वर्गीकरण तंत्र लिख दो, इतना तो थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा दीजिए। हाँ जी, अब ध्यान से सुनिएगा, ये जाति वृत्तीय वर्गीकरण जो था एक अकेले वैज्ञानिक ने नहीं दिया था, कई वैज्ञानिकों की, कई वैज्ञानिकों ने प्रस्तुत किया था, जिसमें डेरबन भी थे और आपके हॉले, हॉली भी थे। ठीक है, कई कई वैज्ञानिक थे, डेरबन भी थे, हॉली भी थे, कई सारे प्रकार के वैज्ञानिक थे जिन्होंने ये जातिवृत्तीय वर्गीकरण दिया। तो कोई स्पेसिफिक आपने नाम याद नहीं रखना है किसी वैज्ञानिक का, इंपॉर्टेंट क्या है कि ये है क्या, ये जातिवृत्तीय वर्गीकरण है क्या। तो इसको समझने से पहले हमें यह पता होना चाहिए जातिवृत्तीय संबंध होते हैं, जातिवृत्तीय संबंध जो होते हैं उनका पता होना चाहिए। सर ये जातिवृत्तीय संबंध क्या होते हैं? मैं आपसे एक बहुत सिंपल सी बात पूछ रहा हूं, मुझे बस इतनी सी बात बताइएगा, आपके पूर्वज, हमारे मनुष्यों के पूर्वज, हमारे जो पूर्वज थे, क्या वो कपि के समान थे कि बंदरों के समान थे? एक सिंपल सी बात बोलिए, क्या हमारे पूर्वज, हमारे पूर्वज जो थे वो चिंपैंजी के पूर्वज के समान थे कि बंदरों के पूर्वज के समान थे? बोलिए। हम्म सर ब्लैक पेन यूज करिए, दिख नहीं रहा है। ले मेरे भाई ब्लैक पेन यूज कर लेते हैं। हाँ जी, कपी के, वेरी गुड, कपी के, कपी के पूर्वजों के समान थे, कपी के पूर्वजों के समान थे हमारे पूर्वज। हमें कैसे पता लगा यार? सोचो, आपको कैसे पता लगा, मुझे कैसे पता लगा, हम सबको कैसे पता लगा? सर हमने बुक पढ़ी थी, बुक में कहां से आया? कहीं ना कहीं किसी पब्लिशर ने छापा, कैसे छापा? कहीं ना कहीं अध्ययन किया होगा, कहां से पता कैसे लगा? अरे भैया वैज्ञानिकों ने अध्ययन किया होगा, किसका अध्ययन किया होगा? जीवाश्मों का।
किसका अध्ययन किया? जीवाश्मों का अध्ययन किया, फॉसिल्स की स्टडी करी, है ना। हमारे जो पूर्वज, हमारे जो पूर्वज जो थे उनके जो जीवाश्म मिले, और कपियों के जो पूर्वज है उनके जब जीवाश्म मिले तो जीवाश्मों की जब तुलना की गई, अरे पता लगा अरे उनके पूर्वज हमारे पूर्वज में कुछ समानता थी। और यही संबंध जो है, क्या पूर्वजता के आधार पर, पूर्वजता के आधार पर ये जो संबंध हम देख रहे हैं कि किसके पूर्वज ज्यादा निकट हैं, यही क्या कहलाता है? जातिवृत्तीय संबंध। तो अब आप मुझे बताइएगा, सोच समझकर मुझे बताइएगा, क्या कुत्तों के पूर्वज कपियों के पूर्वज से कुछ समानता रख रहे हैं? नहीं, थोड़े से अलग हैं। लेकिन कपियों के पूर्वज हमारे पूर्वज से समानता रख रहे हैं, तो हमारे साथ किसको रखा जाएगा? हमारे साथ प्राइमेट्स, प्राइमेट्स नाम सुना होगा आपने, प्राइमेट्स सुना है ना, उनमें किसको रखा जाता है? बंदरों को रखा जाता है, कपि को रखा जाता है और मनुष्यों को रखा जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे जो पूर्वज थे बाकी जीवों के पूर्वजों से इतना ज्यादा संबंध नहीं दिखा रहे थे, हमारे पूर्वज ज्यादा संबंध दिखा रहे थे। ऐसे संबंधों को हम क्या बोलते हैं? जातिवृत्तीय संबंध। तो जातिवृत्तीय संबंधों के आधार पर जब वर्गीकरण किया जाए, जातिवृत्तीय वर्गीकरण कहलाता है। अब बताइए, क्या ये चीज समझ में आई? सर कपी के बच्चे की खोपड़ी से पता लगा था। <laughs> हाँ ठीक है, कपी के बच्चे की खोपड़ी से पता लगा था। हाँ बेटा, वो ऑस्ट्रेलोपिथिकस था, जिसको हम टुआंग बेबी बोलते हैं, ठीक है। विकास चैप्टर में आप पढ़े होंगे, हमने पहले पढ़ा भी दिया है विकास चैप्टर, ठीक है। उसको टुआंग बेबी बोला जाता है, टुआंग बेबी। वो एक पांच से छह साल के बच्चे की खोपड़ी मिली थी, जिसको हमने ऑस्ट्रेलोपिथिकस बाद में नाम दिया था, ठीक है। सो कपि सिर्फ और सिर्फ ऑस्ट्रेलोपिथिकस नहीं थे, प्रोप्लियोपिथिकस भी थे, ड्रायोपिथिकस भी, प्रोकंसल भी थे, और आपके ऑस्ट्रेलोपिथिकस भी थे, होमो हैबिलिस थे, कई सारे थे आपके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा जी यहां पर। सो तीसरा जो वर्गीकरण प्रणाली है वो है जातिवृत्तीय वर्गीकरण। वापस से रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, मैंने सीधी सीधे शब्दों में बोला कि भैया चैप्टर जो है उसका नाम है वनस्पति जगत, जो अभी तक हमने स्टार्ट नहीं किया। हम सिर्फ इतनी सी बात बोल रहे हैं कि भैया वनस्पति की बात करने वाले हैं। इस चैप्टर में जब वनस्पति जगत का वर्गीकरण देखेंगे तो वनस्पतियों को बांटा गया है। सबसे पहले किस आधार पर बांटा? कृत्रिम वर्गीकरण किया जो अच्छा नहीं था। फिर आया कौन? प्राकृतिक वर्गीकरण, ठीक है, बहुत अच्छा था, एक कमी थी, क्या? जातिवृत्तीय संबंध नहीं थे उसमें। फिर कौन आया? जातिवृत्तीय वर्गीकरण, जिसमें हमने सारी चीजें डाल दी हैं, हमने सब कुछ डाल दिया। हम जातिवृत्तीय संबंध भी देख रहे हैं, हम बाह्य लक्षण भी देख रहे हैं, हम आंतरिक लक्षण भी देख रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं जिसको हम आज तक मानते हैं। ये थी बात, इतनी सी बात जो आपको समझानी थी। अब स्टार्ट करते हैं हमारा असली चैप्टर, क्या? वनस्पति जगत। ये तो हमने बात करी कि वनस्पति जगत का वर्गीकरण कैसे कैसे किया गया होगा, तो तीन चरणों में वर्गीकरण था। अब बात करते हैं वनस्पति जगत की। तो बेटा जी वनस्पति जगत पढ़ने से पहले आपको वनस्पति जगत के कुछ लक्षण पढ़ने पड़ेंगे। बहुत बहुत सिंपल से लक्षण। देखिए, सबसे पहला आप मुझे बताएं, क्या ये बहुकोशिकीय होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं? हाँ सर। नहीं सर, इसके कुछ अपवाद भी हैं, बहुकोशिकीय नहीं एकल कोशिकीय भी होते आएंगे। आपकी शैवाल जो होती है, जैसे हरी शैवाल क्लेमाइडोमोनास, नाम सुना होगा आप सभी ने, है कैसी होती है सर? एकल कोशिकीय होती है। मैंने कहा बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल होती है, मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम यहां पर सामूहिक रूप से लक्षण देख रहे हैं। कैसे होते हैं ये? बहुकोशिकीय होते हैं, यूकैरियोटिक। डन। नेक्स्ट, इनमें वृद्धि अनिश्चित होती है। जरा सोचिए, आपकी वृद्धि निश्चित है क्या अनिश्चित है? आपका हाथ बढ़ता जा रहा है क्या? सोचिए जरा, सोचिए, आपका हाथ बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, लेकिन इनकी शाखाएं बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, यानी इनमें वृद्धि जो है अनिश्चित है। हमें नहीं पता कितनी दूर तक बढ़ेगी, कब तक बढ़ेगी, है ना। उसके बाद इनमें निम्न स्तर की संवेदनशीलता पाई जाती है। संवेदनशीलता तो होती है, छुई मुई नाम आपने सभी ने सुना है, माइमोसा पुडिका सभी ने नाम सुना हुआ है। टच करोगे तो, जिसको हम टच मी not भी बोलते हैं, टच करोगे तो सिकुड़ जाता है, बिल्कुल होता है। संवेदनशीलता होती है, लेकिन इतनी भी नहीं होती है कि उसको थोड़ा सा गरम गरम दिया और वो भागकर उठ खड़ा दूर चला गया। तो इनमें संवेदनशीलता है, लेकिन कैसी होती है? निम्न स्तर की होती है। बेटा बाबू ये ध्यान से सुनना, ये सिंपल से लक्षण है, ठीक है। नेक्स्ट, इनमें कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनी होती है, ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है, ये आप अच्छे तरीके से जानते हैं। इनमें कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। वेट करिएगा, मैं आपसे बात भी करूंगा, आपसे पूछूंगा भी, ठीक है, टेंशन ना लीजिएगा। हाँ जी, इनमें कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है, याद रखना, इनकी कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। अब आप में से कोई मुझे बताएगा, जैव अणु वाले चैप्टर में मैंने आपको बताया था सेल्यूलोज क्या था, बताइए। हाँ जी, हाँ जी, क्या बात है, सैनी मौर्य खुशवा, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। आ, उड़ान टू में कितना सिलेबस हो गया है? ज्यादा नहीं हुआ अभी। हाँ जी सर, कीट भक्षी पादप यूकैरियोट में आता है? यस कोमल, बिल्कुल आता है। बोलिए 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 बोलिए, क्या था सेल्यूलोज, क्या था भाई? ग्लूकोज के अणु थे, पॉलीमर ऑफ ग्लूकोज था, कार्बोहाइड्रेट था, पॉलीसेकेराइड था। 6000 से लेकर 11000 ग्लूकोज की सीधी श्रृंखला थी। क्या? सेल्यूलोज, जो आयोडीन टेस्ट नहीं देता, पढ़ाया है, ठीक है। सो सेल्यूलोज की बनी होती है क्या? कोशिका भित्ति। नेक्स्ट, ये स्वयंपोषी होते हैं, प्रकाश संश्लेषी होते हैं। बिल्कुल, ये सारे के सारे कैसे होते हैं? स्वयंपोषी होते हैं, प्रकाश संश्लेषी होते हैं, लेकिन ये मांसाहारी भी होते हैं, कीटभक्षी भी होते हैं, जैसे वीनस फ्लाई ट्रैप आपने नाम सुना होगा, है ना, नाम सुना होगा, बिल्कुल नाम सुना होगा। घटपर्ण जिसको हम बोलते हैं, जिसके अंदर कीड़ा जाता है, ढक्कन बंद हो जाता है, कीड़ा अंदर मर जाता है, उससे पोषण ले लिया जाता है, तो वो एक अपवाद है। वैसे मैक्सिमम आपके कैसे हैं? स्वयंपोषी है, प्रकाश संश्लेषी है। नेक्स्ट, ये स्थलीय होते हैं और जलीय दोनों प्रकार के भी होते हैं जी, स्थल पर भी मिलते हैं, जल पर भी मिलते हैं, ये नॉर्मल सी बात है। इसके बाद इनमें खाद्य पदार्थ स्टार्च के रूप में संचित होता है। अब आप में से कितने बच्चों को याद है स्टार्च, मंड जिसको हम बोलते हैं, स्टार्च याद है? याद है स्टार्च? हम्म, स्टार्च याद है? Yes Priya Pandey, very good. Starch याद है बेटा? ऋतिक मौर्य, जल्दी से, बातें ना करो, बातें नहीं करिएगा, बिल्कुल भी बातें नहीं। हाँ जी, स्टार्च कितने बच्चों को याद है? बोलिए, स्टार्च याद है? हाँ जी, जल में ये, हाँ बिल्कुल, जल में ये स्वच्छ जलीय भी हो सकते हैं या आपके लवणीय जल में भी मिल सकते हैं, बिल्कुल ये समुद्री पानी में भी मिल सकते हैं। जैसे आपकी जो भूरी शैवाल जो होंगी वो समुद्री, जैसे कैल्प जो होता है वो समुद्र में मिलते हैं। सो बात जो आ रही थी, स्टार्च याद है? यस सर याद है। ये भी किससे बना हुआ था? ग्लूकोज से बना हुआ था, जो एक सीधी श्रृंखला थी जिसका नाम था अमाइलोज, और शाखित संरचना थी जिसका नाम था अमाइलोपेक्टिन, जिसमें आयोडीन डालेंगे अटक जाएगा और आयोडीन टेस्ट परफॉर्म करेगा। तो स्टार्च खाद्य पदार्थ के रूप में संचित होता है किसमें? पेड़ों में। नेक्स्ट, इनमें अलैंगिक और लैंगिक जनन दोनों मिलता है। भैया लैंगिक जनन में तो युग्मक बनेंगे ही बनेंगे, लेकिन अलैंगिक जनन याद करिएगा, आपने कायिक प्रवर्धन नाम सुना होगा, कायिक प्रवर्धन सुना है ना? कायिक प्रवर्धन सुना है ना? एक पेड़ की टहनी काट दो, एक पेड़ की पत्ती काट दो, है, और उसको लगा दो, उस पे कुछ कुछ कलिकाएं होती है, उन कलिकाओं के अंदर क्षमता होती है कि वो पूरा का पूरा नया पादप बना दे। तो ये क्या है? कायिक प्रवर्धन, एक प्रकार का अलैंगिक जनन ही तो होता है। तो भैया इनमें अलैंगिक जनन होता है, विखंडन से भी हो सकता है, बीजाणु भी बन सकते हैं, कायिक प्रवर्धन भी हो सकता है, और बाकी इनके अंदर लैंगिक जनन भी होता है। ये थे बिल्कुल बेबी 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 छोटे टाइप के, मतलब बहुत ही सिंपल से बिंदु। ये एक आराम से एक छोटा सा बच्चा भी समझ सकता है इन बिंदुओं को। मेन है ये, ये नहीं आता। इनमें पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है। कितने बच्चे जानते हैं पीढ़ी एकांतरण? हाँ जी बोलिए, पीढ़ी एकांतरण ये नाम सुना है? पीढ़ी एकांतरण। अब इसको थोड़ा सा समझना पड़ेगा, यही थोड़ा सा टिपिकल चीज है जो समझ में नहीं आती है। सर जी ये लाइव क्लास है। <laughs> हाँ जी मुकेश कनौजिया, ये लाइव क्लास है। हम्म, पीढ़ी एकांतरण, हाँ जी, क्या ये वर्ड सुना हुआ है? सर मैं जानता हूं, डेमन, डेमन बहुत ही बढ़िया, यस सर जानते हैं। मुन्ना गेमिंग बहुत ही बढ़िया। हम्म, मेटाजेनेसिस नहीं बेटा, मेटाजेनेसिस is different, metagenesis अलग चीज होती है। हाँ जी, पीढ़ी एकांतरण, हाँ जी चले पढ़े पढ़े, आइए पीढ़ी एकांतरण समझते हैं क्या होता है। मैं ना आपसे एक सिंपल तरीके से आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, बहुत सिंपल तरीके से। ये पीढ़ी एकांतरण क्या होता है इसके बारे में अभी पढ़ेंगे। मैं आपसे ना एक सिंपल सी बात पूछता हूं, भैया आप मान लो आप में से कोई एक बालक है ये, ठीक है, ठीक है सर, मुझे बताना इसके बाद जो अगली पीढ़ी आएगी मनुष्य की, वो भी ऐसी ही होएगी ना? मतलब इमेजिन करना, वही दो हाथ दो पैर एक खोपड़ी, यही सारी चीजें जो हमारे अंदर मिल रही है, अगली पीढ़ी भी मेरी मेरे जैसी होएगी ना? चूहा तो पैदा नहीं हो जाएगा ना मेरे से, ठीक है। फिर अगली पीढ़ी यही है ना। तो क्या एकांतरण हो रहा है? अलग चीज हो रही है, कुछ अलग हो रहा है? नहीं सर। और, और सिंपल तरीके से मान लो कोई जीव है ऐसा, फिर उसके बाद अगली पीढ़ी आई ऐसी, फिर उसके बाद अगली पीढ़ी आई ऐसी, फिर उसके बाद अगली पीढ़ी आई ऐसी। क्या इसमें कुछ एकांतरण, एकांतरण का मतलब कुछ बदलाव आता हुआ दिखाई दे रहा है? नहीं सर, सेम टू सेम ही तो हो रही है। लेकिन अब जरा ध्यान से सुन, एक जीव है ऐसा, सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूं, ऐसा है नहीं, सिर्फ समझाने के लिए। एक जीव है ऐसा, उसने जब जनन किया तो अगली पीढ़ी आई ऐसी, फिर इस, इस पीढ़ी के ये जो जीव है इसने जनन किया, फिर अगली पीढ़ी आई ऐसी, फिर इसने जब जनन किया अगली पीढ़ी आई ऐसी। तो एक के बाद एक बदलाव आता हुआ दिखाई दे रहा है, एकांतरित रूप से ऑल्टरनेशन दिख रहा है, बदलाव दिख रहा है आपको। हाँ जी बोलिए, इसको हिंदी इंग्लिश में बोलते हैं alternation of generation, alternation of generation, कि एक के बाद एक पीढ़ी, एक के बाद एक जनरेशन जो है ऑल्टर हो रही है, बदलाव आ रहा है, दिख रहा है? हाँ सर यहां पर दिख रहा है, यहां पर तो नहीं दिख रहा ना। तो बेटा जी इस तरह की कहानी होती है किसमें, आपके पादपों में। क्या एक के बाद एक पीढ़ी अलग होती है, फिर इसके बाद अलग, फिर इसके बाद अलग, मतलब ये दोनों सेम होंगी, ये दोनों सेम होंगी। अब आप बोलेंगे सर समझ नहीं आया, ध्यान से सुन, जिनको समझ में नहीं आया ध्यान से सुन, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। क्या पादपों में, वनस्पतियों में दो प्रकार के शरीर होते हैं, दो प्रकार के शरीर होते हैं, शरीर। एक का नाम होता है युग्मकोद्भिद, एक को हम बोलते हैं युग्मकोद्भिद, जिसको हम क्या बोलते हैं हिंदी में युग्मकोद्भिद बोला है, अंग्रेजी में बोलते हैं गैमीटोफाइट, ठीक है। एक और शरीर बनता है जिसका नाम होता है बीजाणुद्भिद, बीजाणुद्भिद, जिसको हम बोलते हैं स्पोरोफाइट। दो प्रकार के शरीर, एक है युग्मकोद्भिद, एक है बीजाणुद्भिद, ठीक है। मान लो मैंने युग्मकोद्भिद को इस तरीके से दर्शाया और बीजाणुद्भिद को मैंने इस तरीके से दर्शाया। मैंने बोला कोई पादप है, ध्यान से सुन, मैंने बोला कोई पादप है जिसका मुख्य शरीर ऐसा है। क्या बोला मैंने? बोला कोई प्लांट है, कोई पेड़ है जिसका मुख्य शरीर ऐसा है, ऐसा, उससे अगली पीढ़ी आई ऐसी, फिर इसने जनन किया, इससे अगली पीढ़ी आई ऐसी, वापस से कौन आया? बीजाणुद्भिद, फिर कौन आया? युग्मकोद्भिद, फिर कौन आया? बीजाणुद्भिद, फिर कौन आ रहा है? युग्मकोद्भिद। तो जरा सोचिए, एक के बाद एक पीढ़ी, पीढ़ी के बाद पीढ़ी, बदलाव आता हुआ दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा? स्पोरोफाइट से गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट से गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट से स्पोरोफाइट, एक के बाद एक, एक के बाद एक पीढ़ी जो है वो बदल रही है।
और जिसको अभी भी समझ में नहीं आया, जीन्स खरीदी आपने? जीन्स, हाँ सर जीन्स खरीदी। कई बार आपकी हाइट जो होती है ना उससे लंबी होती है जीन्स, होती है। एक सिंपल सी बात बता रहा हूं, भविष्य में ध्यान से सुनिएगा, काम आएगी। आप सभी ने जीन्स खरीदी होगी, यस सर जीन्स खरीदी है। कई बार आपकी लंबाई जो है वो छोटी होती है लेकिन जीन्स जो है लंबी होती है, लेकिन आपको जीन्स बड़ी अच्छी लगती है तो आप ले लेते हैं और उसके बाद किसके पास जाते हैं, टेलर के पास जाते हैं और बोलते हैं इसको नीचे से काट दे, इसको नीचे से काट दे, कटवा लेते हैं ना? हाँ सर कटवा लेते हैं। और आजकल तो वैसे भी, वैसे भी आजकल तो नए प्रकार के प्राणी मार्केट में दिखते हैं जिनकी जीन्स जो है बिल्कुल घुटने तक होती है, है ना, हाँ चिपकी चिपकी सी है। सो कहने वाली बात जो थी, जो जीन्स है बहुत लंबी लंबी थी, आपने उसको कटवा दिया। जानते हैं इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? ऑल्टरनेशन ऑफ ऑल्टर। क्या बोला हमने? जीन्स का क्या कराया? ऑल्टर कराया है। जीन्स को क्या कराया है? ऑल्टर कराया है, है? अब ऑल्टर का मतलब क्या था? सर बदलाव लाए हैं, उसको कटवा दिया, उसको जीन्स को छोटा कर दिया है ताकि ढंग से फिट हो जाए। तो जरा सोचिए, ऑल्टर का मतलब क्या था? बदलाव लाना। तो एक के बाद एक पीढ़ी में क्या आ रहा है? बदलाव आ रहा है। क्या बदलाव आ रहा है? युग्मकोद्भिद के बाद बीजाणुद्भिद बन रहा है, बीजाणुद्भिद के बाद युग्मकोद्भिद बन रहा है। इस तरीके से एक के बाद एक के बाद पीढ़ी में क्या आ रहा है? बदलाव आ रहा है। तो यह परिस्थिति मिलती है किसमें? आपके पादपों में। ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन मिलता है किसमें? वनस्पति में। पीढ़ी एकांतरण मिलता है किसमें? आपके पादपों में। अब आप मुझे बताएं, क्या यहां तक के ये नौ बिंदु समझ में आए? किसी को कोई प्रॉब्लम, किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई परेशानी? बोलिए। हम्म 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 अरे सैनी मौर्य खुशवा पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं बाबू, पढ़ रहे हैं। हाँ जी, स्टडी बेबी खुशवा, बोलो भैया। सर दादा के लक्षण पोते में आना पीढ़ी एकांतरण कहलाता है। बस मेरे भाई, हम नहीं झेल पाएंगे ऐसी बात को। दादा के लक्षण पोते में आना, पोते के लक्षण दादा में जाना। हम्म शरीर तो बदला नहीं था ना, जैसा दादा का शरीर है वैसा ही पोते का शरीर होएगा ना, वही दो आंखें दो कान। ऐसा तो नहीं है ना कि पोते में पंख आ जाएंगे, नहीं ना, शरीर तो वैसा ही रहेगा ना बेटा। हाँ, अगर शरीर बदल जाए तो मैं बोलूंगा पीढ़ी बदल गई है, ठीक है। अरे हाँ, आज तो एमपी बोर्ड वालों का रिजल्ट है भैया, आज तो एमपी बोर्ड वालों का रिजल्ट है, बहुत ही बढ़िया। हमें जरूर शेयर करिएगा। आप में से कोई ट्वेल्थ बोर्ड का है, मतलब ट्वेल्थ, ट्वेल्थ के बोर्ड के एग्जाम दिए थे आप, एमपी बोर्ड से अगर होंगे तो प्लीज प्लीज हमें बताइएगा, जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए सर, ये पीढ़ी एकांतरण समझ में आ गए, ये सिंपल से नौ लक्षण हमें क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट, अब हम बात करने वाले हैं, चैप्टर की शुरुआत करते हैं मेरे भाई। देखिए चैप्टर की जब हम बात करते हैं तो हमें पता लगता है कि भैया ये जो चैप्टर है इसका नाम है वनस्पति जगत, और वनस्पति जगत का हमें क्या करना है, वर्गीकरण करना है। तो आप सभी ने एक टॉफी खाई होगी, खाई है, एक टॉफी है जिसका नाम है एक्लेयर, एक टॉफी है जिसका नाम है एक्लेयर। ये एक्लेयर नहीं है, ये आइकलर है। एक वैज्ञानिक जिसका नाम टॉफी पर आधारित है, एक्लेयर से आइकलर, आइकलर से एक्लेयर, इस तरीके से याद रख लेना। इस वैज्ञानिक ने संपूर्ण वनस्पति जगत को दो भागों में बांटा, एक था क्रिप्टोगेम्स और एक थे फिनेरोगेम्स। एक को हमने बोला क्रिप्टोगेम्स और एक को हमने बोला फिनेरोगेम्स। क्रिप्टोगेम्स क्या थे? बीज रहित, बीज रहित ऐसे पादप जिनमें बीज नहीं मिलेंगे। और फिनेरोगेम्स क्या थे? ऐसे पादप जिनमें बीज मिलेंगे, बीज युक्त। थोड़ा सा फास्ट फास्ट पढ़ेंगे बेटा जी, यहां पर ध्यान से सुनिएगा, आपको पकड़ना तो पड़ेगा, ठीक है, अब बातें करेंगे तो कुछ नहीं होएगा, ध्यान से सुनिएगा। आइकलर एक वैज्ञानिक है जिन्होंने वनस्पति जगत को कितने भागों में बांटा? दो भागों में बांटा। वन is called cryptogams, दूसरा क्या कहला रहा? फिनेरोगेम्स। क्रिप्टोगेम्स वो थे जिनमें बीज नहीं मिलेंगे, यानी ऐसे पादप जो आप बाहर देखते हैं जिनमें बीज नहीं मिलते हैं वो क्या कहलाते हैं? क्रिप्टोगेम्स। ऐसे पादप जिनमें बीज मिलेंगे उनको हम क्या बोलते हैं? फिनेरोगेम्स। अब क्रिप्टोगेम्स के अंतर्गत तीन समूह रखे गए थे, कौन कौन से? थैलोफाइट, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट। याद रखना, थैलोफाइट, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट। और फिनेरोगेम्स के अंतर्गत दो आए थे, कौन से? जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। कौन से? जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म को हम बोलते हैं अनावृत बीजी, एंजियोस्पर्म को हम बोलते हैं आवृत बीजी। अब ये क्या होते हैं जब पढ़ेंगे तब समझ में आएगा, अभी के लिए सिर्फ इतना सा। कुल मिलाकर इस चैप्टर में वनस्पति जगत में आप पढ़ते हैं इन पांचों के बारे में, इन पांचों के बारे में, इन पांचों के बारे में पढ़ते हैं, लेकिन इसके बारे में ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ते हैं। क्यों नहीं पढ़ते? क्योंकि इसके बारे में आप ऑलरेडी, ऑलरेडी इसके बारे में आप तीन चैप्टर में डिटेल में पढ़ते हैं। कौन सा? ग्यारहवीं कक्षा का अध्याय पुष्पीय पादपों की आकार की, ग्यारहवीं कक्षा का अध्याय पुष्पीय पादपों का शारीर, बारहवीं कक्षा का अध्याय है पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन, और कुल मिलाकर एंजियोस्पर्म क्या होते हैं? पुष्पी पादप होते हैं। क्या होते हैं? पुष्पी पादप होते हैं। तो इस अध्याय में एंजियोस्पर्म के बारे में, इस अध्याय में एंजियोस्पर्म के बारे में ज्यादा से ज्यादा जो समानता जो हमें दिख रही है, जो ज्यादा से ज्यादा जो चीजें लिखी हुई हैं इस चैप्टर में, वो बारहवीं कक्षा का जो अध्याय है ना, कौन सा? पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन, वहां की चीजें यहां पर डाली गई हैं इस चैप्टर में। तो हम मेजरली इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे थैलोफाइट, हम पढ़ेंगे ब्रायोफाइट, हम पढ़ेंगे टेरिडोफाइट, और जब हम जिम्नोस्पर्म पढ़ेंगे तो उस टाइम तुलना करेंगे किससे? एंजियोस्पर्म से, तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला थैलोफाइट्स को। सबसे पहली चीज जो हम पढ़ने वाले हैं वो क्या पढ़ने वाले हैं? थैलोफाइट्स। ये है थैलोफाइट्स। किसकी बात कर रहे हैं बच्चों? थैलोफाइट्स की बात कर रहे हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं? सर जी शैवाल बोलते हैं।
थैलोफाइट जिनको हम क्या बोल रहे हैं, शैवाल बोल रहे हैं। अब पता है आपसे प्रश्न क्या पूछा जाएगा, ध्यान से सुन, बात को समझ, सुन। शैवाल जो होती हैं ये कौन-कौन से जगत में आती हैं? सर शैवाल क्या है? ये है। अरे नहीं मेरे भाई, ये तो पानी की बूंद है, ये देख नीचे नीचे हरी हरी सी जो है ये है शैवाल, ये हरी शैवाल है। कैसी है? ग्रीन एल्गी है, ठीक है। शैवाल जो है ये कौन-कौन से जगत में आती है? शैवाल एकल कोशिकीय होती है, बहुकोशिकीय होती है, कैसी होती है सर ये शैवाल होती क्या है? आइए प्लीज अपने साथ कॉपी और पेन लिख कर, अ, मतलब, अ, अपने पास रखिएगा और साथ-साथ लिखते जाइएगा। सबसे पहले शैवालों के जो लक्षण देखने वाले हैं उसमें सबसे पहला बिंदु बेटा, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? शैवालों का, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो याद रखना, शैवालों के अध्ययन को हम बोलते हैं फाइकोलॉजी। भूल ना जाइएगा, क्या बोलते हैं? फाइकोलॉजी। किसका अध्ययन होता है? शैवाल का, या एल्गोलॉजी, या क्या बोलते हैं? एल्गोलॉजी। क्यों? क्योंकि एल्गी का अध्ययन कर रहे हैं, शैवाल मींस एल्गी। तो याद रखना, शैवालों का अध्ययन या तो फाइकोलॉजी या एल्गोलॉजी, ठीक है। और ये जिस समूह में रखे गए हैं, किसमें? थैलोफाइट्स में, उसका अध्ययन क्या कहला रहा है? थैलोलॉजी कहला रहा है। चल दूसरा, शैवाल होते, मतलब शैवाल जो है ये कौन-कौन से जगत में आते हैं? तो ध्यान से सुनना बेटा, शैवाल जो होते हैं, शैवाल जो होते हैं जिनको हम एल्गी बोल रहे हैं, शैवाल जिनको हम एल्गी बोल रहे हैं, कौन-कौन से जगत में आते हैं बेटा? ये मोनेरा जगत में भी आते हैं, मोनेरा जगत में भी आते हैं जिसमें, और प्रोटिस्टा जगत में भी आते हैं, और ये प्लांटी जगत में भी आते हैं। कौन-कौन से जगत में आ रहे हैं? मोनेरा में भी आ रहे हैं, प्रोटिस्टा में भी आ रहे हैं, प्लांटी जगत में भी आ रहे हैं। जैसे आप सभी ने नाम सुना होगा नील हरित शैवाल, सुना है ना? नील हरित शैवाल सुना है ना? ब्लू ग्रीन एल्गी। ये क्या है सर? ये एकल कोशिकीय है, एकल कोशिकीय है। एकल कोशिकीय के साथ साथ ये प्रोकैरियोटिक है। अब आप खुद सोचिए, एकल कोशिकीय प्रोकैरियोट्स को हम किसमें रखते हैं सर? मोनेरा जगत में रखते हैं। तो ऐसी शैवाल जो सबसे पहली शैवाल थी इस पृथ्वी पर, जरा कान खोलकर ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहली शैवाल जिसने इस पृथ्वी पर प्रकाश संश्लेषण करके ऑक्सीजन मुक्त करी थी वो कौन थी? आपकी नील हरित शैवाल थी, ब्लू ग्रीन एल्गी थी, जिसके कारण आप जिंदा हैं आज की डेट में। क्यों? क्योंकि हम कैसा श्वसन करते हैं? वायवीय श्वसन करते हैं, और वायवीय श्वसन करने के लिए हमें क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए। और ऑक्सीजन कौन सी प्रक्रिया से निकलती है? प्रकाश संश्लेषण से। और सबसे पहला प्रकाश संश्लेषण जो था जिसमें ऑक्सीजन मुक्त की गई थी वो किसने करी थी? नील हरित शैवाल ने, याद रखिएगा। दूसरा, प्रोटिस्टा जगत का, प्रोटिस्टा जगत के अंतर, अंतर्गत भी आते हैं क्या आपकी शैवाल, जैसे डायटम, जैसे डायटम, जैसे डाइनोफ्लैजिलेट, डायटम, डायनोफ्लैजिलेट, ये भी क्या है बेटा? एक प्रकार की शैवाल है, लेकिन ये कैसी होती हैं सर? ये भी एकल कोशिकीय है सर, ये भी एकल कोशिकीय हैं, ये भी एकल कोशिकीय हैं, लेकिन ये यूकैरियोटिक है। ये कैसी है? यूकैरियोटिक है। एकल कोशिकीय हैं, यूकैरियोटिक है। कौन बेटा जी? आपकी डायटम्स, डायनोफ्लैजिलेट जो प्रोटिस्टा जगत में आती हैं, ये भी शैवाल है, लेकिन ये कैसी हैं? यूकैरियोटिक हैं, एकल कोशिकीय। अब दोनों में सिमिलैरिटी क्या थी सर? ये भी एकल कोशिकीय, ये भी एकल कोशिकीय, लेकिन ये कैसी थी? प्रोकैरियोटिक थी, ये कैसी थी? यूकैरियोटिक थी। अब जो हम पढ़ रहे हैं वनस्पति जगत में, यानी Plant Kingdom में जो हम पढ़ रहे हैं, कौन? लाल शैवाल पढ़ेंगे, भूरी शैवाल पढ़ेंगे, हरी शैवाल, ये सारी की सारी कैसी हैं? ये सारी की सारी, इनमें अपवाद अलग होंगे, ये मैक्सिमम कैसी हैं? बहुकोशिकीय। कैसी हैं? बहुकोशिकीय हैं और यूकैरियोटिक हैं। बहुकोशिकीय हैं और यूकैरियोटिक हैं। अपवाद अलग होंगे, अपवाद अलग होंगे। वॉलवॉक्स हो गया, स्पायरोगायरा हो गया, यूलोथ्रिक्स हो गया, ये मतलब यूलोथ्रिक्स स्पायरोगायरा is different. कौन सा आपका क्लेमाइडोमोनास हो गया, कैसी है? एकल कोशिकीय शैवाल है। एसिटाबुलेरिया कैसी है? एकल कोशिकीय शैवाल है। तो वो अपवाद होंगे, उन अपवादों को साइड में रखकर अगर हम देखें तो लाल, भूरी, हरी शैवाल ये कैसी होती हैं? बहुकोशिकीय होती हैं और कैसी होती है? यूकैरियोटिक होती हैं। तो तीन वर्ग, तीन जगतों में रखा गया किसको? शैवालों को, और तीन अलग-अलग प्रकार की क्या मिलती है? शैवाल। एकल कोशिकीय प्रोकैरियोटिक भी होती है, एकल कोशिकीय यूकैरियोटिक भी होती है, बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक भी होती है, याद रखिएगा। हाँ जी सर, शैवाल और कवक में अंतर क्या होता है बेटा? शैवाल प्रकाश संश्लेषण करती हैं, स्वपोषी होती है, अपना खाना खुद बनाती हैं, जबकि कवक जो होती हैं वो परपोषी होती है, वो मृतोपजीवी होती है, वो मृत गले सड़े पदार्थों से अपना पोषण लेती हैं। डन, क्लियर। चलें, ये सिंपल से हमने दो बिंदु देखे हैं। शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है, शैवाल कौन-कौन से समूह में रखी गई है, हमने सिर्फ इतनी सी बात देखी है। अब आगे बढ़ते हैं, तीसरा बिंदु ध्यान से सुनिएगा। तीसरा बिंदु, इनके इनके शरीर की जब मैं बात करता हूं, इनके शरीर की जब मैं बात करता हूं, इनके काय की जब मैं बात करता हूं, इनकी बॉडी की जब मैं बात करता हूं, तो बेटा इनका शरीर जो होता है उसे हम बोलते हैं थैलस। इनके शरीर को हम क्या बोलते हैं? थैलस बोलते हैं। सर थैलस का मतलब, थैलस का मतलब बहुत सिंपल तरीके से मैं आपसे पूछता हूं, आप मुझे बताएं, आपने पेड़ देखा है? हाँ सर। उस पेड़ में तना होता है? हाँ सर। मूल होती है? हाँ सर। शाखा होती है? हाँ सर। उस पे पत्ती है? हाँ सर। शाखा पे प-, फ-, आ, पुष्प है? हाँ सर। तो जरा सोचिए, क्या ये पेड़ विभेदित है? हाँ सर। किसमें? तने में, मूल में, शाखा में, पर्ण में, पुष्प में, फल में, है? भागों में विभेदित है ना, डिवाइडेड है ना, विभाजित है ना, विभेदित है ना, डिफरेंशिएटेड है ना। तो अगर कोई शरीर, पादप शरीर इस तरीके से विभेदित होता है तो वो विभेदित संरचना कहलाती है पादप की। लेकिन अगर कोई पादप का शरीर, पादप का शरीर विभेदित नहीं होता, क्या नहीं होता है? विभेदित नहीं होता है। किसमें? मूल में, किसमें? तने में, किसमें? पर्ण में। इन सारी संरचनाओं में अगर विभेदित नहीं होता, ऐसी संरचना, ये देख, ये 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 संरचना, क्या पता लग रहा है कि तना है कि मूल है, क्या है, पर्ण है, क्या है? नहीं पता लग रहा ना। ऐसी संरचना क्या कहला रही है मेरे भाई? ऐसी संरचना को हम क्या बोलते हैं? थैलस बोलते हैं। तो याद रखना, शैवालों का शरीर क्या कहलाता है? थैलस। It means वो शरीर जो है वो मूल में, तने में, पर्ण में विभेदित नहीं होता है। बताइए, इतनी सी बात समझ में आ गई? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? नेक्स्ट, चौथा बिंदु, ये जलीय होते हैं। कैसे होते हैं? ये जलीय होते हैं, दोनों प्रकार के जल में मिलते हैं। ये समुद्र में भी मिलते हैं और ये स्वच्छ जल में भी मिलते हैं। बहुत सिंपल सा बिंदु था। कैसे होते हैं बेटा? ये जलीय होते हैं, ये समुद्र में भी मिल सकते हैं, जैसे आपकी भूरी शैवाल होती हैं, लाल शैवाल होती हैं, हरी शैवाल जो आपके तालाब में भी मिल जाती हैं, तालाब में भी मिल जाती है, यानी ये कहीं ना कहीं जलीय होते हैं। याद रखना, भूलना ना, स्थलीय नहीं होते हैं। कैसे होते हैं ये? जलीय होते हैं। मुख्य रूप से कहां पर मिल रहे हैं? जल में मिल रहे हैं। हाँ जी सर, नो कंफ्यूजन, समझ में आ रहा है? हाँ जी, किसी को कोई प्रॉब्लम, किसी को कोई दिक्कत, कोई तकलीफ, जल्दी से मुझे बताइएगा। हाँ जी, एशिटा गुलेरिया। <laughs> अरे दिल वाले, एशिटा गुलेरिया नहीं, एशिटा बुलेरिया है। अरे गुलेरिया। हाँ जी, चलिए नेक्स्ट, पांचवा बिंदु, इनके आकार और माप की अगर मैं बात करूं, या माप आकार बोल दीजिए, इनका माप और आकार की मैं बात करूं तो ये अलग-अलग प्रकार के होते हैं। सर ये एकल कोशिकीय हो सकते हैं? मैंने कहा हाँ। कैसे हो सकते हैं? एकल कोशिकीय हो सकते हैं। सर ये कॉलोनी में भी मिलते हैं, कॉलोनी के रूप में मिलते हैं? हाँ, कॉलोनी के रूप में भी मिलते हैं। सर ये तंतुमय हो सकते हैं? मैंने कहा हाँ, ये तंतुमय भी हो सकते हैं। एक एक लाइन आपको एनसीईआरटी की बता रहा हूं, फोकस करिएगा, कुछ छोड़िएगा मत। अगर आपके पास एनसीईआरटी है तो साथ साथ अपनी एनसीईआरटी में हाईलाइट भी करते जाइएगा और भूलिएगा मत। चलिए, तो हमने क्या बोला कि भैया इनके आकार और माप की अगर बात करें तो क्या ये एकल कोशिकीय होते हैं? यस, जैसे सर क्लेमाइडोमोनास।
क्लेमाइडोमोनास। कैसे होते हैं बेटा जी ये? एकल कोशिकीय होते हैं। सर कॉलोनी में भी मिलते हैं क्या ये? अब आप बोलेंगे सर कॉलोनी का मतलब, आप मुझे बताओ आप कहां पर रह रहे हो? सर मैं एक गांव में रह रहा हूं या एक शहर में रह रहा हूं, है ना। आपके घर के आसपास और भी घर हैं, हाँ, क्या बना रहे हैं? एक साथ मिलकर क्या कहला रही है? वो एक कॉलोनी कहला रही है, नहीं कहला रही है? यानी साथ साथ मिलकर रहना कॉलोनी बनती है कि नहीं बनती है? बनती है ना। तो हमने बोला कई कई एकल कोशिकीय शैवाल जो साथ साथ मिलकर रह रही हैं, क्या बनाएंगी? कॉलोनी बनाएंगी। याद रखना एग्जाम्पल जो NEET 2020 में भी था, 2019 में भी प्रश्न पूछा गया था, वॉल्वॉक्स। वॉल्वॉक्स याद रखिएगा, वॉल्वॉक्स क्या होता है? कॉलोनी बनाता है। क्लेमाइडोमोनास, अभी दिखाऊंगा कॉलोनी कैसी दिखती है, आप अपनी एनसीईआरटी के अंदर डायग्राम भी देख सकते हैं किसका, वॉल्वॉक्स का कॉलोनी बनाते हुए। और तंतुमय के दो उदाहरण हैं, एक है स्पायरोगायरा, स्पायरोगायरा यूलोथ्रिक्स, ठीक है। तो स्पायरोगायरा यूलोथ्रिक्स याद रखना, ये कैसी शैवाल होती हैं बेटा? ये तंतुओं के रूप में होती है। देख ये है एक शैवाल जो एकल कोशिकीय थी, मैंने बोला ये कई सारी एकल कोशिकीय शैवाल थी और ये आपस में एक दूसरे के साथ जुड़कर रह रही थी, कॉलोनी बना रही थी। ओके, डन डना डन डन, क्या बन गई है? कॉलोनी सी बन गई है, ठीक है। मैंने बोला ये है बहुकोशिकीय और ये एक तंतु के रूप में मिल रही है। किस रूप में मिल रही है? तंतु के रूप में मिल रही है। कौन? Spirogyra Ulothrix. Done. तो हमने बहुत सिंपल तरीके से बात करी, अभी तो जटिलता पर आए नहीं है, बहुत सिंपल तरीके से बात कर रहे हैं, एक एक लाइन एनसीईआरटी की समझ रहे हैं। क्या क्या लक्षण हमने देख लिए, वापस से रिपीट कर रहा हूं। शैवालों का अध्ययन फाइकोलॉजी, एल्गोलॉजी। शैवाल कौन कौन से जगत में रखी गई है? इन जगत में रखी गई है। शैवाल आपकी एकल कोशिकीय प्रोकैरियोट भी हो सकती है, एकल कोशिकीय यूकैरियोट भी हो सकती है, बहुकोशिकीय यूकैरियोट भी हो सकती है। शैवालों का शरीर जो होता है वो थैलस कहलाता है, जो विभेदित नहीं होता, तने में, मूल में, पर्ण में, जिसको हम थैलस बोलते हैं। ये जलीय होते हैं, दोनों प्रकार के जल में मिलते हैं, समुद्र में भी, स्वच्छ जल में भी। इनके आकार और माप की बात करें तो ये एकल कोशिकीय हो सकती है जैसे क्लेमाइडोमोनास, कॉलोनी के रूप में मिल सकती है जैसे वॉलवॉक्स, तंतु में होती है जैसे स्पायरोगायरा यूलोथ्रिक्स। डन, सिंपल। चलें आगे, कितने लक्षण हो गए हैं? पांच। छठा लक्षण, बालक बोल रहा है सर काले से लिखो, हमें ना काले से दिखाई देता है। चलो काले से लिख रहे हैं। छठा लक्षण। अब बात करते हैं इनमें जनन की।
अब बात करते हैं इनमें किसकी बेटा? जनन की। तो ध्यान से सुनना, इनमें जनन दोनों प्रकार का होता है। इनमें अलैंगिक जनन भी होता है, इनमें अलैंगिक जनन भी होता है और इनमें लैंगिक जनन भी होता है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला, कौन सा? लैंगिक जनन। कैसे अभी बता रहा हूं, पहले एक बार इसको फिनिश कर देते हैं। अलैंगिक जनन जब होता है इनमें, ध्यान से सुनना, इनमें जब अलैंगिक जनन होता है तो कौन सी विधि से हो सकता है? तो बेटा जी याद रखना, इनमें बीजाणु जनन हो सकता है, बीजाणु जनन हो सकता है, बीजाणु का निर्माण हो सकता है। अब ये आपने पढ़ा हुआ है जीवों में जनन चैप्टर, कई बार पढ़ा दिया है जीवों में जनन। बीजाणु जनन होता है किसमें? इनमें। अब बीजाणु जो होती हैं ये संरचनाएं होती है, या तो ये चल होती हैं या ये अचल होती हैं, या तो ये अचल होती हैं या ये चल होती हैं, या तो चल बीजाणु होते हैं या अचल बीजाणु होते हैं। कैसे होते हैं? या तो चल बीजाणु होते हैं या अचल बीजाणु होते हैं। याद रखना इनमें अलैंगिक जनन में ज्यादातर कैसे बीजाणु मिलते हैं? चल बीजाणु मिलते हैं। याद रखिएगा, ज्यादातर कैसे मिलते हैं? चल बीजाणु मिलते हैं। और कौन सी विधि से होता है? विखंडन विधि से होता है। और कौन सी विधि होती है? विखंडन विधि होती है, जिससे कहीं ना कहीं शरीर इनका क्या हो जाता है? खंडित हो जाता है, भागों में बट जाता है, और जिसकी वजह से वो जो खंड जो होते हैं वो वापस से ग्रो करके, वापस से वृद्धि करके एक नया शरीर बना देते हैं। ये थी बिल्कुल बाबू सिंपल सिंपल और ले, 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 छोटे बच्चों वाली बात कि अलैंगिक जनन या तो विखंडन विधि से होएगा या बीजाणु जनन विधि से होएगा। विखंडन का मतलब एक शरीर था, एक शरीर था, ये थैलस था, इस थैलस का ये भाग कट गया और कटने के बाद में ये थैलस का ये विखंडित भाग जो है वापस से नया थैलस बना दिया। ये प्रक्रिया क्या कहलाएगी आपकी? विखंडन। या हमने बोला कि कहीं ना कहीं अंदर कुछ एकल कोशिकीय संरचना बनेंगी बीजाणु, जिनके अंदर क्षमता होगी कि वापस से शरीर बना दे, इसको हम क्या बोलेंगे? बीजाणु जनन। अब ये बीजाणु या तो अचल हो सकते हैं या चल हो सकते हैं, या तो अचल या चल। मेन है क्या? लैंगिक जनन। आप मुझे बताएं, लैंगिक जनन में युग्मक बनते हैं? यस सर, लैंगिक जनन में क्या बनते हैं? युग्मक बनते हैं। बनते हैं ना, है ना? हाँ जी। आ, राणा शिव पढ़ाते हैं भाई, किसने कहा नहीं पढ़ाते हैं? आऊंगा आज शाम को भी आऊंगा, साढ़े पांच बजे भी आऊंगा, और साढ़े पांच में कौन सी क्लास लेकर आऊंगा? ग्यारहवीं कक्षा का पहला अध्याय पढ़ाऊंगा, जीव जगत। हम्म, बोल भाई। सर एक्सप्लांट है क्या गुरुजी? एक्सप्लांट मतलब, एक्सप्लांट का मतलब समझ रहे हैं क्या? एक पादप का एक ऐसा भाग जिसके अंदर सामर्थ्य है, शक्ति है कि वो पूरा का पूरा नया पादप बना दे, उसको हम क्या बोल रहे हैं? एक्सप्लांट बोल रहे हैं। जिसके अंदर विभज्योतक ऊतक होते हैं, जिसके अंदर टोटीपोटेंसी मिलती है। ठीक है, चलें आइए अब बात कर रहे हैं यहां पर लैंगिक जनन की। भैया लैंगिक जनन में क्या मिलने वाले हैं सर जी? युग्मक बनते हैं। लैंगिक जनन में क्या बनते हैं? युग्मक बनते हैं। अब ध्यान से सुनना, यहां पर लैंगिक जनन जब हम देखते हैं, लैंगिक जनन जब हम देखते हैं, किसकी बात करते हैं? लैंगिक जनन की बात करते हैं, तो यहां पर तीन प्रकार के हमें युग्मक दिखाई देते हैं। तीन प्रकार के युग्मक दिखाई देते हैं। एक होते हैं समयुग्मक, एक होते हैं असमयुग्मक और एक होते हैं विषम युग्मक। एक होते हैं समयुग्मक, एक होते हैं असमयुग्मक, एक होते हैं विषम युग्मक। अंग्रेजी में बोलते हैं इनको आइसोगैमेट, आइसोगैमेट, इनको बोलते हैं एनाइसोगैमेट और इनको बोलते हैं ऊगैमेट्स। और इनका फ्यूजन ऊगैमी, इनका एनाइसोगैमी, इनका आइसोगैमी। हाँ जी, अब क्या होते हैं जरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। आप मुझे बताइएगा, ये युग्मक आकार में और आकृति में समान दिखाई दे रहे हैं? सर आकार भी कैसा है इनका? गोलाकार है। सॉरी, आकृति कैसी है इनकी? गोलाकार है, और दम, लगभग इनका आकार जो है वो बराबर है। ठीक है, ठीक है, क्या कहलाएंगे? समयुग्मक। मैंने बोला ये देख, ये गोलाकार है और ये भी गोलाकार है, ये भी गोलाकार है, ये भी गोलाकार है। थोड़ा सा इधर बना देता हूं, ये भी गोलाकार है और ये भी गोलाकार है, ये भी गोलाकार और ये भी गोलाकार। हाँ जी, दोनों की आकृति समान है, ये भी गोलाकार है, ये भी गोलाकार है, लेकिन आकार अलग है। एक छोटे आकार का, एक बड़े आकार का, एक छोटा एक बड़ा है, है? यानी यहां पर आकृति तो समान है, आकृति समान है, लेकिन आकार अलग अलग है, आकार सेम नहीं है। यहां पर आकृति और आकार, आकृति और आकार क्या है? बराबर है। यहां पर आकृति जो थी, देखिए ये आकृति कैसी दिख रही है सर? गोला। ये कैसी दिख रही है? ये भी गोला, यानी आकृति दोनों की कैसी है? समान है, दोनों गोलाकार है, लेकिन आकार एक छोटा एक बड़ा है। यहां पर आकृति भी गोला है, गोला है, और आकार भी बराबर है, दोनों आकार जो है समान है। इनको हम बोलेंगे असमयुग्मक, इनको हम बोलेंगे समयुग्मक। अब आखिरी जो है कौन सा? विषम युग्मक। इसमें हमने बोला कि भैया यहां पर आकार भी अलग है, आकृति भी अलग है, आकार भी अलग, आकृति भी अलग, दोनों चीजें अलग। और जो छोटे वाला है वो नर युग्मक है, मेल गैमेट है, और बड़े वाला फीमेल गैमेट है, मादा युग्मक है। डन, सिंपल सी बात है, आप ये अच्छे तरीके से जानते हैं। इतनी सी बात समझ में आ गई, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं था, पक्का? डंडना डंडन, कोई तकलीफ तो नहीं है। चलें आगे चलें। अब इंपॉर्टेंट क्या है बेटा, यहां से एग्जाम्पल जो पूछा जाएगा ना वो इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। ये जो समयुग्मक है ये दो प्रकार के हैं, ध्यान से देखें, आपको समयुग्मक दो प्रकार के दिखेंगे। समयुग्मक जो है वो दो प्रकार के दिख रही है, दो परिस्थितियां आपको समयुग्मक की दिख रही हैं यहां पर, ठीक है। एक ऐसे समयुग्मक जहां पर आपको, जहां पर आपको इमेजिन करिए कशाभिका दिख रही है, कुछ धागे रूपी संरचना आपको दिख रही है। Very good Priya Pandey, well done बेटा जी, बहुत ही बढ़िया, वेल डन, वेरी गुड, है ना। ये दिख रही है, ये है कौन? स्पायरोगायरा। इसका उदाहरण स्पायरोगायरा, ठीक है, क्लेमाइडोमोनास। क्लेमाइडोमोनास, स्पायरोगायरा, इनमें जो समयुग्मक हैं उनमें कशाभिका मिलती है, फ्लैजिला मिलती है। ये चीज आपने याद रखनी है, भूलना नहीं है। जबकि यूलोथ्रिक्स जो होता है, यूलोथ्रिक्स जो होता है, यूलोथ्रिक्स याद रखना है, कौन मेरे भाई? यूलोथ्रिक्स याद रखिएगा। यूलोथ्रिक्स में है तो समयुग्मक, है तो समयुग्मक, लेकिन कशाभिका यहां पर नहीं है, कशाभिका यहां पर नहीं है। हाँ जी भैया, बातें हो गई हैं तो पढ़ाई पर फोकस कर लो थोड़ा सा। स्वाति, स्वाति यहां पर फोकस कर लो बेटा, साइड में रख दो थोड़े से हाथ, हाथों को थोड़ा सा साइड में रखकर यहां पर फोकस कर लो। हम्म सर इंग्लिश में भी एक्सप्लेन करे, इतना टाइम नहीं है मेरे पास, जितना कर रहा हूं उतना ध्यान से सुन ले। हाँ जी, सो यूलोथ्रिक्स कौन है बेटा जी? ये एक शैवाल है जिसके युग्मक का आकार और आकृति कैसी है? समान है। स्पायरोगायरा, क्लेमाइडोमोनास, यहां पर भी आकार आकृति क्या है? समान है। शेप और साइज, शेप गोल है, साइज बराबर है, ठीक है, तो इनको हम क्या बोलेंगे? समयुग्मक। लेकिन ये कैसे हैं? इनमें कशाभिका मिल रही है, इनमें फ्लैजिला मिल रही है, जिसकी वजह से ये गति कर सकते हैं। इसके उदाहरण याद रखना स्पायरोगायरा, क्लेमाइडोमोनास, इसका उदाहरण याद रखना यूलोथ्रिक्स, ठीक है सर। अब इसकी बारी सर, असमयुग्मक का उदाहरण, सर असमयुग्मक का उदाहरण बेटा, असमयुग्मक का उदाहरण याद रखना यूडोराइना, याद रखना यूडोराइना, भूलना जाइएगा यूडोराइना, आपकी एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है यूडोराइना क्या है, जिसमें असमयुग्मक मिलते हैं। और विषम युग्मक का उदाहरण आपने भूलना नहीं है, फ्यूकस और वॉल्वॉक्स, वॉल्वॉक्स और फ्यूकस।
ये हैं वो उदाहरण जो आपने याद रखने हैं, भूलना नहीं है। ये सारी की सारी शैवालें हैं, सारी की सारी ये वो शैवाल हैं जिनके उदाहरण एग्जाम्पल आपने भूलने नहीं है। फिर बोल रहा हूं, स्टार बना दिया है, प्रश्न अगर आ गया ना इस साल तो कहिएगा मत कि सर नहीं बताया था, बता दिया आपको, याद रख लीजिएगा। क्या? समयुग्मक, आकार आकृति समान, या तो कशाभिका युक्त होंगे या कशाभिकाहीन होंगे, या तो चलायमान होंगे या अचल होंगे, है? चल सकते हैं, कशाभिका मिल रही है। उदाहरण स्पायरोगायरा, क्लेमाइडोमोनास और यूलोथ्रिक्स जिसमें कशाभिका नहीं है। असमयुग्मक का उदाहरण यूडोराइना, विषम युग्मक का उदाहरण वॉल्वॉक्स और फ्यूकस। ये याद रखना है प्रभु, आपने ये सारी चीजें याद रखनी है, भूलनी नहीं है, ठीक है। ये थे बेटा हमारे टोटल छह लक्षण जो आपने याद रखने हैं। अब, अब आगे बढ़ते हैं। ये छह के छह लक्षण आपने क्या कॉपी में लिखे हैं, कोई मुझे बताएगा? हाँ जी, क्या छह के छह लक्षण आपने लिखे हैं? बोलिए। हाँ, क्लेमाइडोमोनास होता है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था। क्लेमाइडोमोनास, क्लेमाइडोमोनास की अलग-अलग जातियां होती हैं। क्लेमाइडोमोनास डेब्रियनम होता है, क्लेमाइडोमोनास ब्रॉनी होता है, क्लेमाइडोमोनास कॉकीफेरा होता है, बिल्कुल होता है। क्लेमाइडोमोनास जो होता है ये लैंगिक जनन के किसको दिखाता है? विकास को दिखाता है, ठीक है। सो ये चीज याद रखनी है बेटा जी, भूलना नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। लिख चुके हैं, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड जी, बहुत ही बढ़िया। हाँ जी सर, अगला चैप्टर कौन सा कराएंगे? आ, अगला चैप्टर कौन सा कराएंगे इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। मैं सोच रहा हूं एक टेस्ट ले आऊं नेक्स्ट टाइम पर, एक टेस्ट, एक महा टेस्ट, मेगा क्विज है जी, एक मेगा क्विज महा टेस्ट जिसमें हम जैव अणु के भी प्रश्न कर लें, हम इस चैप्टर के भी प्रश्न कर लें और भी। अच्छा, आप लोगों ने प्लेलिस्ट देख ली है भाई? हाँ जी भैया, प्लेलिस्ट पता है? प्लेलिस्ट पता है आपको? प्लेलिस्ट मिल गई है, बायो की प्लेलिस्ट बनाकर रख दी है। जिनको नहीं पता है जाकर चेकआउट कर लीजिए, चेकआउट कर लीजिए। प्लेलिस्ट बनी हुई है और बिल्कुल क्रम से बनी हुई है, क्रम से, चैप्टर वाइज। देखिए, देखी नहीं देखी है ले बुद्धू, क्यों नहीं देखी अभी तक? हैं? क्यों नहीं देखी है? क्यों नहीं देखी भाई? सर आपने ये बैच कब से स्टार्ट किया है? ऑलमोस्ट हो गए हैं, दो हफ्ते हो गए हैं बेटे। हम्म, अरे किसने कहा नेहा शर्मा बुक पढ़ा करें बेटा, पढ़ो एक बार जरा, बुक को ध्यान से पढ़ो। चलो अब ध्यान से सुनिएगा। सो ये थे छह लक्षण। अब इसके आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब हम बात करने वाले हैं इसके बाद ये जो शैवाल, ये जो आपका, ये जो शैवाल जो है थैलोफाइट जो है, अब हम इनका क्या करने वाले हैं, वर्गीकरण करने वाले हैं, इनका हम क्लासिफिकेशन करने वाले हैं। तो बेटा जी हम शैवालों का जब वर्गीकरण करते हैं तो तीन समूह में बांटते हैं, आप अच्छे तरीके से जानते हैं कौन कौन से आपके है। क्लोरोफाइसी आपके है, फियोफाइसी आपके है, रोडोफाइसी। एक है आपकी हरी शैवाल क्लोरोफाइसी, भूरी शैवाल फियोफाइसी, लाल शैवाल रोडोफाइसी। ये तीन प्रकार की हम क्या पढ़ने वाले हैं, शैवाल पढ़ने वाले हैं। आइएगा इनके बारे में ये जो सारी चीजें लिखी हुई हैं, ये चार्ट आज की आज में आपकी एनसीईआरटी में आज की आज में ये याद हो जाना चाहिए, ये पूरा का पूरा चार्ट आज की आज में याद हो जाना चाहिए, पूरा का पूरा चार्ट जो है याद हो जाना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीजें आपको आराम से याद हो जाएंगी। आइए पढ़ते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कौन सी शैवाल, हरी शैवाल। सबसे पहले कौन सी शैवाल की बात करेंगे बेटा जी, यहां पर हरी शैवाल की बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैंने आपको बोला तीन प्रकार की शैवाल है, कौन कौन सी है सर? लाल शैवाल है, ठीक है, भूरी शैवाल है और हरी शैवाल है, ठीक है। सिंपल, लाल शैवाल है, भूरी शैवाल है, हरी शैवाल है। ओके सर, शैवाल जो है वो तीन प्रकार की हैं, कौन कौन सी? लाल, भूरी, हरी। अब ऑब्वियस सी बात है, इनमें अंतर किस चीज का आ रहा होगा सर? कलर का आ रहा है। कलर किस कौन उत्पन्न करता है सर? वर्णक उत्पन्न करते हैं, पिगमेंट्स उत्पन्न करते हैं। तो इन तीनों में पिगमेंट कहीं ना कहीं अलग अलग मिलेंगे, इनमें वर्णक जो है अलग अलग मिलेंगे। मैंने कहा हाँ भाई बिल्कुल अलग अलग मिलेंगे, लेकिन मेरी बात को गौर से सुनिएगा, ध्यान से सुनना। इनके अंदर जो वर्णक मिल रहे हैं, इधर देख, ध्यान से देख, ध्यान से देखना, इनमें जो वर्णक मिल रहा है देखना, chlorophyll A, chlorophyll A, chlorophyll A, याद रखना आपने। क्लोरोफिल ए एक ऐसा वर्णक है जो प्रकाश संश्लेषण के लिए अनिवार्य है, जो फोटोसिंथेसिस के लिए जरूरी है, बिना इसके प्रकाश संश्लेषण हो ही नहीं सकता। Chlorophyll A, chlorophyll A, chlorophyll A तीनों में मिल रहा है, यानी एक ऐसा वर्णक जो तीनों में मिलेगा, याद रखना, ठीक है। एक और वर्णक होता है जिसका नाम होता है बीटा कैरोटीनॉइड, वो यहां पर भी मिलता है, यहां पर भी मिलता है और यहां पर भी मिलता है, जो हमारी एनसीईआरटी में नहीं दे रखा है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, याद रखना। क्लोरोफिल ए और बीटा कैरोटीनॉइड ये कहलाते हैं शैवालों के सर्वव्यापी वर्णक, यूनिवर्सल पिगमेंट कहलाते हैं किसमें? शैवालों में। क्यों? क्योंकि हर शैवाल में, हर लाल, भूरी और हरी शैवाल में क्लोरोफिल ए भी मिलेगा और बीटा कैरोटीनॉइड भी मिलेगा।
ठीक है, याद रखना, भूल मत जाना। अब आप बोलेंगे सर अगर इन तीनों में समान मिल रहे हैं वर्णक तो फिर अंतर कैसे आएगा सर? कलर का, कलर का अंतर कैसे आएगा? अब देख कलर का अंतर कैसे आएगा, ध्यान से देखना। यहां पर मिलता है क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल डी, यहां पर मिलता है क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी, यहां सॉरी क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल सी, यहां पर मिलता है क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी। ठीक है, अब आप मुझे बताइएगा हम यहां से पढ़ना किससे स्टार्ट करेंगे? हरी शैवाल से। काहे, क्यों? एक क्रम देखना, क्रम A B A C A D याद हो जाएगा। ए तो कॉमन है, बी सी डी याद रखना है आपने, बी सी डी। लेकिन क्रम कैसे याद रखना है? पहले हरी याद रखना है, कहीं बी सी डी याद कर लिया और बोले लाल भूरी और हरी, यहां पर बी सी डी कर दे, बी सी डी, सी तो चलो ठीक है कॉमन आ गया, लेकिन इन दोनों में गलती हो जाएगी। तो क्रम क्या याद रखना, पहले हरी शैवाल ए बी, भूरी शैवाल ए सी, लाल शैवाल ए डी, याद रखना क्योंकि प्रश्न पूछा जाता है क्लोरोफिल कौन सा मिलता है हरी शैवाल और भूरी शैवाल और लाल शैवाल में, याद रखना A B A C A D, याद रहिएगा, भूल ना जाइएगा। चलिए नेक्स्ट, अब इधर देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। हरी शैवाल का हरा रंग किसके कारण होता है? इनके कारण। ये है वो वर्णक, ये वो वर्णक है क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी, जो और वर्णकों से, देखिए बीटा कैरोटीनॉइड तो लाल रंग देता है, बीटा कैरोटीनॉइड लाल रंग देता है, ये बीटा कैरोटीनॉइड लाल रंग देता है, बीटा कैरोटीनॉइड लाल रंग देता है। क्लोरोफिल ए और बी क्लोरोफिल जो होते हैं ये हरा रंग देते हैं। ये जो क्लोरोफिल ए और बी है इसकी मात्रा इतनी ज्यादा है, इतनी ज्यादा है कि यही हरा रंग देंगे। रंग दे तू मोहे हरा, कौन? क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी, ये हरा रंग दे रहे हैं। ठीक है सर। सर अब ये भूरा रंग कौन दे रहा है? क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी? नहीं, ये नहीं दे रहे। सर बीटा कैरोटीनॉइड? नहीं, ये नहीं दे रहा। फिर कौन दे रहा है सर? ये भूरा रंग कौन दे रहा है? तो यहां पर एक और वर्णक होता है जिसका नाम होता है जेंथोफिल, याद रखना, जिसका नाम है जेंथोफिल। उसका एक प्रकार है जिसको हम बोलते हैं फ्यूकोजेंथिन। याद रखिएगा, फ्यूकोजेंथिन एक प्रकार का जेंथोफिल होता है। वैसे तो जेंथोफिल पीला रंग देते हैं, लेकिन जेंथोफिल का भी एक अपवाद होता है जिसका नाम होता है फ्यूकोजेंथिन, और ये देता है क्या? भूरा रंग। रंग दे तुम मोहे भूरा। ठीक है, तो भूरा रंग भूरी शैवाल को कौन देता है? एक प्रकार का जेंथोफिल जिसका नाम है फ्यूकोजेंथिन, याद रखिएगा। अब बात आ रही है, आप बोलेंगे सर लाल शैवाल में ये दोनों दे नहीं रहेंगे, इनकी मात्रा इतनी ज्यादा नहीं होगी। मैंने कहा हाँ। तो सर ये दे रहा होगा बीटा कैरोटीनॉइड, आपने बोला लाल रंग यही देता है, मैंने कहा नहीं ये भी नहीं दे रहा। फिर कौन देता है? तो एक और वर्णक होता है जिसका नाम होता है फाइको एरिथ्रिन।
फाइकोएरिथ्रिन को जरा गौर से देखिए, क्या इसमें एरिथ्रिन वर्ड दिख रहा है? एरिथ्रिन, हाँ सर एरिथ्रिन दिख रहा है। ये एरिथ्रिन वर्ड कहां से आया है? एरिथ्रोसाइट से। एरिथ्रोसाइट किसका नाम होता है? आरबीसी का। आरबीसी का रंग कैसा होता है? लाल होता है। तो याद रखना ये फाइकोएरिथ्रिन कैसा रंग देगा? रंग दे तू मोहे लाल। तो लाल रंग किसके कारण? फाइकोएरिथ्रिन के कारण। मैं आपको हाईलाइट कर रहा हूं, ये याद रखना है, भूलना नहीं है। फाइकोएरिथ्रिन लाल रंग देता है। हालांकि अगर डिटेल में जाएंगे हमारी एनसीईआरटी में नहीं लिखा हुआ है, यहां पर फाइकोसाइनिन भी होता है। ये जो लाल शैवालें जो होती है, इनमें से कुछ लाल शैवाल आपकी नीली रंग की भी होती है, जिसमें नीला रंग होता है, जो किसके कारण होता है? फाइकोसाइनिन के कारण होता है, जैसे बेट्रेकोस्पर्मम। ये हम बाद में देख लेंगे, वैसे इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, प्रॉपर एनसीईआरटी बेस्ड देखेंगे। फ्यूकोजेंथिन, फ्यूकोजेंथिन ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना, भूरा रंग देता है कौन? फ्यूकोजेंथिन। और यहां पर हरा रंग मुख्य रूप से क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी के कारण हो रहा था। तो ये जो हाईलाइट मैंने किया है ये वो वर्णक हैं जिनके कारण रंग आ रहा है। हरी शैवाल का हरा रंग ए बी के कारण, भूरी शैवाल का भूरा रंग फ्यूकोजेंथिन के कारण जो एक प्रकार का जेंथोफिल है, लाल शैवाल का लाल रंग किसके कारण? फाइकोएरिथ्रिन के कारण। ये चीज याद रखनी है। ये तीन प्रकार की आपकी क्या है? शैवाल है प्रभु। यही चीज यहां पर आप देख सकते हैं, क्लोरोफिल ए बी, फ्यूकोजेंथिन, फाइकोएरिथ्रिन। बाकी आपके क्लोरोफिल कौन सा है? A B A C A D. ये लो जी, यही चीज मैंने आपको बताई है, A B A C A D, यही चीज यहां पर लिखी हुई है। सो ये हमारा ये वाला जो भाग जो था, कौन सा वर्णक, ये मैंने आपको बता दिया है। मुख्य रूप से शैवालों को तीन भागों में वर्गीकृत किया है, किस आधार पर? वर्णकों के आधार पर, रंगों के आधार पर। I hope इतनी सी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं किसकी बेटा जी, यहां पर सबसे पहले हम बात करने वाले हैं किसकी? हरी शैवाल की। बोलिए, कोई तकलीफ किसी को? कोई कंफ्यूजन? हाँ जी, किसी को कोई तकलीफ? चंदन टंडन बोल मेरे भाई, क्या पूछना चाहता है? हम्म, नेहा शर्मा, नई एनसीईआरटी पढ़ो। <clears throat> ठीक है, हाँ जी बताएं। हाँ जी बिल्कुल, सैनी कुमार मौर्य बिल्कुल, हाँ मेरे भाई क्लियर है, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? भाग गए हैं बच्चे, चलिए भागने दीजिए, जिसको जाना है वो जाए, अब रोकेंगे थोड़ा ना भाई, जिसको पढ़ना है वो पढ़े, है जिसको भटकना है इधर से उधर भटके, चलो कोई दिक्कत नहीं, आइएगा। या किसी को कोई जरूरी काम हो गया तो चला जाएगा, वापस आकर देख लेगा। ओके ओके चलते हैं।
चलिए अब पढ़े, पढ़े हरी शैवाल पढ़े। आइए बेटा हरी शैवाल पढ़ते हैं। किसकी बात करेंगे हम? हरी शैवाल की। आइए, ये है बेटा हमारी हरी शैवाल। इनके कुछ गुण आपने देखने, कुछ लक्षण आपने पढ़ने हैं। सबसे पहला लक्षण मुझे बताने की जरूरत है, जरा जल्दी से मुझे बताइएगा। देखते हैं कितने बच्चे सीरियसली सुन रहे हैं यहाँ पर। हाँ जी, जरा जल्दी से मुझे बताइएगा, यहाँ पर हरी शैवाल का हरा रंग किसके कारण होएगा? बताइए। हरी शैवाल में वर्णक कौन से मिलेंगे? सर जी कैसी बात कर रहे हैं, अभी अभी तो पता था आपने, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी मुख्य रूप से यही थे जो हरा रंग दे रहे थे। मैंने कहा अब आप मुझे ये बताइएगा, ये वर्णक जो है ये प्रकाश संश्लेषण भी करेंगे। आप मुझे बताइए ये वर्णक कहां पर मिलेंगे? एक कोशिका में, एक पादप कोशिका में वर्णक कहां पर मिलते हैं, प्रकाश संश्लेषण कहां पर होता है? जरा जल्दी से मुझे बताइएगा, फटाफट फटाफट मुझे बताइएगा, फटाफट मुझे बताइएगा। अरे भैया क्लास रुक गई है, क्लास रुक गई है, क्लास रुक गई है। बेटा एक काम करें, ये जो यूट्यूब पर जो बालक है कृपया करके ये ऐप पर जाकर इनको बता दीजिए कि यहां पर यूट्यूब पर देख ले, नहीं तो फिर अब पता नहीं कैसे रुक गई है, हमको नहीं पता, क्लास रुक गई होएगी। ठीक है, हाँ जी चल गई है, चल गई है, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। हाँ जी, सो हम यहां पर बात कर रहे थे कि जो वर्णक हैं, वर्णक जो है कौन से मिल रहा है? क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी मिल रहा है। ये वर्णक किसमें मिल रहे हैं? क्लोरोफाइसिन। ये वर्णक किसके अंदर मिलते हैं मेरे भाई? ये किसमें मिलते हैं? वेल डन। ये कौन सा बालक था? Pankaj, very good. Muskan, very good, बहुत ही बढ़िया। मुस्कान, पंकज, क्लोरोफिल में मिलते हैं। जरा पिट्टी लगाऊंगा मैं, क्लोरोफिल में मिलते हैं। अबे वर्णक क्लोरोफिल है, किसमें मिलेगा? क्लोरोफिल में मिलेगा, क्लोरोप्लास्ट में मिलते हैं, हरित लवक में मिलते हैं। ये क्या पढ़कर आया है तू, है? कुछ पढ़कर भी आ जाया करो कभी कभी। क्लोरोप्लास्ट क्या बोलते हैं इसको? क्लोरोप्लास्ट, हरित लवक। नहीं पढ़ा क्या? अरे दसवीं कक्षा में आ गया था यार ये। इस तरीके से दोहरा आवरण होता है, अंदर इस तरीके से थाइलेकॉइड्स होते हैं जो मिलकर ग्रेनम कहलाते हैं, और कई सारे ग्रेनम आपस में जुड़े होते हैं और मिलकर ग्रेना कहलाते हैं। ठीक है, ये होता है थाइलेकॉइड। ऐसे थाइलेकॉइड का समूह क्या कहलाता है? ग्रेनम। ये ग्रेनम, ये ग्रेनम आपस में जुड़ जाएंगे स्ट्रोमा लेमिला से और बन जाता है क्या? ग्रेना बन जाता है। और अंदर जो तरल होता है उसको हम बोलते हैं स्ट्रोमा। क्या बोलते हैं? स्ट्रोमा बोलते हैं। ये हमारा क्लोरोप्लास्ट होता है, हरित लवक होता है। और यहां पर ये जो पर्टिकुलरली हरित लवक में वर्णक जो होते हैं इन थाइलेकॉइड की झिल्लियों में मिलते हैं। याद रखना, ये जो थाइलेकॉइड होता है ना, थाइलेकॉइड, इन थाइलेकॉइड की झिल्लियों के अंदर, इन थाइलेकॉइड की झिल्लियों के अंदर क्या मिलते हैं? वर्णक मिलते हैं। याद रखिएगा, भूल ना जाइएगा। सो कहने वाली बात जो थी, समझाने वाली बात जो थी, समझने वाली बात जो थी क्या, कि ये जो वर्णक जो है क्लोरोफिल ए क्लोरोफिल बी कहां पर मिलेंगे? हरित लवक में मिलेंगे। कहां मिलेंगे प्रभु?
हरित लवक में मिलेंगे। किधर मिलेंगे? हरित लवक में मिलेंगे। याद रखिएगा, कहां पर मिलेंगे? हरित लवक में मिलते हैं। कहां मिलते हैं? हरित लवक में मिलते हैं। अब इधर ध्यान से सुनना, मुझे इतनी सी बात बताना, प्रकाश संश्लेषण जब हो जाएगा, कहा है ना कि ये बॉटनी है, क्या है ना कि ये बॉटनी है, और बॉटनी में ना पता है क्या इंटरेस्ट नहीं लगता, बहुत बोरिंग सी लगती है सर जी, बोरिंग लगती है। अगर कल ही ना तुमको पता है कौन सा चैप्टर पढ़ा दे, परिसंचरण तंत्र, तंत्रिका तंत्र, ओए होए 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 सर मजा आ जाएगा, पाचन तंत्र है, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, तुमको बहुत मजा आएगा। लेकिन मुझे एक बात बताओ, NEET के पेपर मजा तो नहीं दिलाएगा ना आपको, सिलेक्शन चाहिए ना, तो पढ़ना तो बेटा सब कुछ पड़ेगा, है ना। अब चाहे तुझे बोरिंग लगे, चाहे एक्साइटिंग लगे, चाहे कैसा भी लगे, आएंगे तो सही प्रश्न यहां से, NEET में डेफिनेटली प्रश्न आएंगे। और इस चैप्टर से, इस चैप्टर से प्रभु आपके चार प्रश्न आए थे 2021 में, चार प्रश्न, समझ रहा है? चार प्रश्न का आना, चार क्वेश्चंस का आना एक चैप्टर से कितनी बड़ी बात है, सोच सकता है ना। अब तेरे को चाहे बोरिंग लगे चाहे एक्साइटिंग लगे, नाचूंगा नहीं मैं बेटा यहां पर, ऑब्वियस सी बात है, पढ़ाऊंगा ना। हम्म, बोलिए अस्मिता, क्लास रुक गई है, क्लास रुक गई है, क्लास रुक गई है, क्लास चल रही है बेटा, हाँ चले, हाँ मानव जनन तंत्र पढ़ाओ सर, बहुत मजा आता है सर, है ना सर। नर जनन तंत्र पढ़ाओ, बहुत मजा आ जाता है सर। मादा जनन तंत्र पढ़ाओगे तो और भी ज्यादा मजा आ जाता है सर हमको, पता है हमको बेटा, जिस उम्र से तुम गुजर रहे हो ना, उस उम्र से मैं गुजर चुका हूं, और मुझे भी वही फीलिंग है जो आपको फीलिंग है, ठीक है। तो टेंशन ना लीजिए, सब जानते हैं हम तुम्हारे बारे में, ठीक है बेटा, पढ़ ले, नहीं तो बस जनन तंत्र ही करता रह जाएगा फिर। चल अब ध्यान से सुन। <laughs> हाँ जी, सो ये जो हरित लवक जो होते हैं ये किससे संबंधित होते हैं? प्रकाश संश्लेषण से संबंधित होते हैं। मेरा सीधा सा प्रश्न था आप सभी से, प्रकाश संश्लेषण में उत्पाद क्या बनता है? मुझे इतनी सी बात बता दो, प्रकाश संश्लेषण में उत्पाद क्या बनता है? बोलिए, प्रकाश संश्लेषण में उत्पाद क्या बनता है? अरे ग्लाइडी बाबू आवाज आ रही है, क्लास चल रही है, और जिनकी क्लास नहीं चल रही है ऐप पर तो इधर आ जाओ, यहां ना चले तो उधर चले जाओ, दोनों मोड हैं आपके पास में। यूट्यूब पर पढ़ लो, वहां नहीं पढ़ रहे हो तो ऐप पर पढ़ लो, ऐप पर नहीं चल रही तो यहां पढ़ लो, जहां मन करे वहां पढ़ लो, जिधर मन करे उधर पढ़ लो, बस चैटिंग मत करो, है ना। और बार बार ये ठोक देना क्लास रुक गई, क्लास रुक गई, क्लास रुक गई, चल नहीं रही है, चल नहीं रही है, चल रही है, आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही। अरे भाई इधर आ जाना भाई, हाँ जी, ग्लूकोज बनता है। वेरी गुड, ग्लूकोज बनता है, है ना, बनता है ना, बनता है ना, बनता है ना। अब ये ग्लूकोज बनने के बाद में बहुत सारा ग्लूकोज बना। अब एक पेड़ चाहता है कि जो बच गया है ग्लूकोज, कुछ ग्लूकोज यूज में नहीं आ रहा, उसको वो स्टोर करना चाहता है। एक पेड़ कैसे करेगा? उसकी कोशिकाएं स्टोर करेंगी कैसे? उस ग्लूकोज की, उस ग्लूकोज की श्रृंखलाएं बनाएंगी, उसको बदल देंगी किसमें? स्टार्च में। तो बेटा इस हरित लवक के अंदर, इस हरित लवक के अंदर स्टार्च जो होता है ना, स्टार्च जो होता है वो संचित हो जाता है एक संरचना में, और इस संरचना को बोला जाता है पायरेनॉइड। तो पायरेनॉइड वो संरचना थी जिसमें स्टार्च संचित है। पायरेनॉइड वो संरचना है जिसमें स्टार्च क्या है? संचित है। सिंपल। क्या बोला? क्लोरोफाइसी, वर्णक कौन से? ए बी। हरित लवक कौन सा? सॉरी, ये वर्णक किसमें मिल रहे हैं? हरित लवक में। हरित लवक में क्या हो गया? प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण होने के बाद क्या बना? ग्लूकोज। ग्लूकोज स्टोर हो रहा है किस रूप में? स्टार्च के रूप में। स्टार्च के रूप में जहां पर संचित हो रहा है उस संरचना को हमने क्या बोला है? पायरेनॉइड। डन डना डन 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 डना डन डन। इतनी सी बात समझ में आई कि नहीं आई? हाँ जी, नंदनी साहू, सलोनी, ग्लाइडी, आपकी क्लास चल रही है क्या? सर इलेवेंथ का क्लास कब चलेगा? शिवांगी, ये इलेवेंथ का ही है और इलेवेंथ का क्लास आज से चलेगा, शाम को साढ़े पांच बजे से आना। मेरी साढ़े पांच वाली क्लास में जलूल जलूल आना। हम्म, समझ आ गया? कोई तकलीफ नहीं? चलिए आइए, दो बिंदु हो गए। नेक्स्ट तीसरा बिंदु, इनके अंदर भोजन जो है संचित किस रूप में हो रहा था? सर भोजन जो है ना वो संचित हो रहा था किस रूप में? स्टार्च के रूप में। मैंने कहा यार अभी अभी तो बताया ये, यार अभी अभी तो बताया कि इनके अंदर भोजन किस रूप में संचित हो रहा है? स्टार्च के रूप में। सर सिर्फ स्टार्च के रूप में संचित होता है क्या? मैंने बोला तेल के रूप में भी होता है, ऑयल के रूप में भी होता है। ऑयल की बूंदें होती हैं, तेल की बूंदें होती है जिनको हम तेल बुंदक कहते हैं, ऑयल ड्रॉपलेट्स होते हैं, तेल बुंदक। यानी कुल मिलाकर इनके अंदर भोजन दो रूप से संचित होता है, मैक्सिमम स्टार्च के रूप में जो एक कार्बोहाइड्रेट है, या लिपिड्स के रूप में जैसे तेल की बूंदों के रूप में भी इनमें भोजन स्टोर होता है। बताइए, ये तीन बिंदु थे, इसमें कोई कंफ्यूजन, इसमें कोई तकलीफ? चलें आगे, चौथा बिंदु ध्यान से देख। ये मान ले एक हरी शैवाल है, ये मान लो क्या है, एक हरी शैवाल है, ठीक है, और इस हरी शैवाल में कोशिका भित्ति है। क्या मिल रही है? कोशिका भित्ति। अब ये कोशिका भित्ति ध्यान से देखिएगा, ये कोशिका भित्ति कैसी है? द्विस्तरीय है। क्या बोला? बहुत सिंपल तरीके से, ये कोशिका भित्ति की बाहरी स्तर है, बाह्य स्तर, कोशिका भित्ति की बाह्य स्तर है, और ये कोशिका भित्ति की अंत स्तर है। बस सीधे सीधे शब्दों में बोल रहा हूं, कुछ तिगड़मबाजी है ही नहीं। बताइए, कोई, कोई ऐसी कोई कैलकुलेशन तो है ही नहीं। सीधी सी बात है कि भाई कोशिका भित्ति है, हाँ सर कोशिका भित्ति है। कोशिका भित्ति जो है वो दो स्तरों में बट गई है, एक बाहरी स्तर में, एक अंदरूनी स्तर में। एक बाह्य स्तर है और एक अंदरूनी स्तर है, है ना? हाँ जी, एक बाह्य स्तर है और एक अंदरूनी स्तर है। जो बाहर वाली स्तर है वो बनी हुई है किससे? पैक्टिन से, या जिसको आप पैक्टोज बोलते हैं। और अंदरूनी स्तर जो है वो बनी हुई है सेलुलोज से। प्रश्न पूछा जाएगा, याद रखिएगा, भूल ना जाइएगा, याद रखिएगा। क्या? जो बाहर वाली स्तर जो थी ना बच्चे, बाहर वाली स्तर ये, ये बनी हुई है किससे? पैक्टोज से। अब कई बच्चे पूछेंगे सर जी ये पैक्टोज क्या होता है, सर ये पैक्टोज क्या होता है? पैक्टिन जानते हैं? पैक्टिन नहीं सर वो भी नहीं जानते। कार्बोहाइड्रेट जानते, पॉलीसेकेराइड जानते हैं, पढ़ाया है जैवाणु में। तो पैक्टिन एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड होता है। और अंदर वाली जो स्तर है वो बनी हुई है किससे? सेलुलोज से। ये भी एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड है। सो कुल मिलाकर जो चीज समझानी थी बस वो इतनी सी कि सेल वॉल जो है, कोशिका भित्ति जो है, याद रखना है आपने, कौन? कोशिका भित्ति जो होती है बेटा, वो कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति जो होती है वो कोशिका भित्ति भैया दो स्तरों में बटी होती है, याद रखना। चौथा बिंदु यही था क्या कि कोशिका भित्ति दो स्तरों में बटी होती है, एक बाह्य स्तर होती है, एक अंतः स्तर होती है। बाह्य स्तर किससे बनी होती है? पैक्टोज से। अंतः स्तर किससे बनी होती है? सेल्यूलोज से। इतनी सी बात अगर आपको समझ में आ गई है तो जल्दी से मुझे बताइए, यहां तक कोई कंफ्यूजन है, कुछ पूछना है तो जल्दी से मुझे बताइए। यस, सेल्यूलोज याद रखना, अंदरूनी स्तर जो होती है वो किससे बनी होती है? सेल्यूलोज से। और बाहरी स्तर किससे बनी होती है? पैक्टोज से। याद रखिएगा, भूल ना जाइएगा। बोलिए, यहां तक कोई तकलीफ? चले अब इसी चीज को आप यहां पर देख लीजिए, देख लीजिए संचित भोज्य पदार्थ क्या था? स्टार्च। मैंने क्या बोला था? मुख्य रूप से स्टार्च, उसके अलावा तेल, तेल की बूंदें भी होती हैं। कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? सेल्यूलोज प्लस पेक्टोज याद रखना, यहां पर नहीं लिखा हुआ है, लेकिन आप जब पढ़ेंगे क्लोरोफाइसी, आप पढ़ेंगे जब अपनी एनसीईआरटी में तो वहां पर मिल जाएगा। सेल्यूलोज और स्टार्च से बनी होती है, ठीक है। ये अलवणीय जल में, लवणीय जल में, खारे जल में, इन सब में मिलते हैं। ऑब्वियस सी बात है, ये सब जगह मिलेंगे, दोनों प्रकार के जल में मिलेंगे, ये सिंपल सी बात है। अब इसके बाद बात आ रही है फ्लैजिला की संख्या तथा उनके निवेशन की स्थिति। दो से आठ होते हैं, समान होते हैं और शीर्ष होते हैं। सर ये समझ में नहीं आया, क्योंकि अब अगला बिंदु समझना है कौन सा, चार के बाद पांचवा बिंदु, ध्यान से सुनना, समझिएगा। देख मेरे भाई, इनके अंदर अलैंगिक जनन होएगा, इनके अंदर अलैंगिक जनन होएगा, मैंने कहा। और अलैंगिक जनन जब यहां पर होता है तो कैसा होता है, बीजाणु जनन होता है। कैसा होता है, बीजाणु जनन होता है। और उस बीजाणु जनन में क्या बनते हैं, बीजाणु बनते हैं। मैंने कहा ओके। स्पोर्स बनते हैं, ओके। और ये बीजाणु कैसे होते हैं, चल बीजाणु होते हैं। कैसे होते हैं, जू स्पोर बोलते हैं। ऐसे स्पोर्स को हम क्या बोलते हैं, जू स्पोर बोलते हैं। चल बीजाणु को हम अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, जू स्पोर बोलते हैं चल बीजाणु को, ठीक है। अब चल बीजाणु का मतलब क्या आएगा कि भैया वो चलेंगे, यानी उनके पास गति करने के लिए कोई संरचना होगी। यस सर, संरचना होगी। जैसे ये देखिएगा, ये मान लेते हैं क्या है, हमारा एक बीजाणु है जिस पर शीर्ष पर, शीर्ष, ये शीर्ष भाग है जहां पर एक दो, मिनिमम दो, तीन चार पांच छह सात आठ, आठ, यानी दो से लेकर आठ तक क्या मिल रहे हैं सर, कशाभिका मिल रहे हैं। क्या मिल रहे हैं, कशाभिका मिल रहे हैं। कितने मिल रहे हैं, दो से आठ। और सबकी लंबाई जो है वो समान है, आकार जो है, लंबाई जो है वो कैसी है, समान है। और कहां पर है ये, शीर्ष से निकल रहे हैं। कहां से निकल रहे हैं, पार्श्व से निकल रहे हैं कि शीर्ष से निकल रहे हैं, शीर्ष से निकल रहे हैं। ये वो बिंदु है जहां से प्रश्न उठने की संभावना होती है, क्योंकि ये लिखा हुआ है आपके इस चार्ट में, इस चार्ट को भूलना नहीं है। दो से आठ होते, समान होते हैं, और कहां पर होते हैं, शीर्ष में होते हैं। कहां पर होते हैं, शीर्ष भाग में होते हैं। ये थी बात। बोल, किसको समझ नहीं आएगी, आराम से समझ में आएगी, आराम से समझ में आएगी। बहुत सीधी सी बात थी। क्या, अलैंगिक जनन जब होएगा तो बीजाणु जनन होएगा। अलैंगिक जनन में क्या हो रहा है, बीजाणु जनन हो रहा है, बीजाणु बन रहे हैं। बीजाणु कैसे हैं, चल बीजाणु है। चल बीजाणु का मतलब कहीं ना कहीं कशाभिका मिल रही है। कशाभिका दो से आठ हो सकती है, जैसे क्लेमाइडोमोनास में दो होती है, तो ये कशाभिका जो होती है दो से आठ हो सकती है, समान होती है और शीर्ष से निकलती है। खत्म कल्लास। ये थे पांच बिंदु। छठा बिंदु है एग्जाम्पल। सिक्स्थ बिंदु जो है वो क्या है भैया हमारे, एग्जाम्पल। छठा बिंदु जो है वो है एग्जाम्पल। हम्म हम्म सर परसान कैसे आता है? कौन सा परसान कैसे आता है पूजा कुमारी, कौन सा परसान? <laughs> हाँ जी सर, वृद्धि और परिवर्धन वाले चैप्टर का वन शॉट वीडियो देखते हैं मेरे भाई, देखते हैं कौन सा लेकर आएंगे। मैं पहले सोच रहा हूं कि एक बार है ना क्वेश्चंस की प्रैक्टिस थोड़ी सी करवा दूं, ज्यादा बेटर होएगा। है, है? अच्छा एक और चीज, रुक जाइए, एक काम करते हैं, रुको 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 रुको, एक काम करते हैं यार, मैं सोच रहा हूं अगली बार कुछ धमाकेदार चीज करने की सोच रहा हूं मैं आप लोगों के साथ। क्या धमाकेदार करूं? एक काम करते हैं भैया, जरा एक सेकंड मुझे दिखाइएगा ये। हम्म, एक काम करते हैं, यूट्यूब खोलिएगा एक बार, यूट्यूब खोलिएगा, इसको सेव कर दीजिए, यूट्यूब खोलिए। ए, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, पहले इसके एग्जाम्पल कंप्लीट करा दूं <laughs> फिर उसके बाद बताता हूं। चलो बस लास्ट ही तो बिंदु है ये वाला, मतलब आज कक्षा का लास्ट नहीं है, अभी तो कक्षा बहुत लंबी चलने वाली है। क्लेमाइडोमोनास, क्लेमाइडोमोनास, वॉल वॉक्स, क्या बताइए, क्या ये दोनों उदाहरण बताए थे कि नहीं बताए थे? यस सर, बिल्कुल बताए थे। क्लेमाइडोमोनास, वॉलवॉक्स, यूलोथ्रिक्स, यूलोथ्रिक्स, स्पाइरोगायरा, और एक और उदाहरण है, चारा नहीं है कारा बोला जाता है। ये सिंपल से आपके पांच उदाहरण हैं। अब बेटा देख, पढ़ाने के लिए मैं आपको बहुत सारी चीजें डिटेल में पढ़ा दूं, मैं तुमको बता दूं कि इनके कारा के लैंगिक अंग जो होते हैं, नर लैंगिक अंग का नाम क्या होता है, ग्लोब्यूल, मादा का क्या होता है, न्यूक्यूल होता है, जैकेट मिलती है कि नहीं मिलती है, जैकेट लेस होते हैं कि नहीं होते हैं, वो पढ़ाने को मैं बहुत सारी चीज बता दूं। यूलोथ्रिक्स जो होते हैं इसको पॉन्ड वूल बोलते हैं, यूलो स्पायरोगायरा को पॉन्ड सिल्क बोलते हैं, ये वॉलवॉक्स, इनके बारे में बहुत सारी बताने को मैं बहुत सारी चीज बता दूं, लेकिन फायदा क्या है? आएगा नहीं आएगा, जितना आएगा यहीं से आएगा अगर ध्यान से पढ़ेगा तो, क्योंकि एनसीईआरटी बेस्ड चीजें पढ़ा रहा हूं मैं, ज्यादा एक्स्ट्रा बताने की कोशिश कर ही नहीं रहा। काहे, क्यों? दो तरीके के टीचर मिल जाएंगे इस टाइम पे, बहुत सारी चीजें पढ़ाने की कोशिश करेंगे, बहुत सारी चीजें पढ़ाएंगे, इसी में ही, इसी हरीश शैवाल में बहुत सारी चीजें पढ़ा देंगे। क्यों? एक टीचर अपनी इंटेलिजेंस ही शो कर रहा है वहां पर। यस, मेरे को नहीं करनी है, नहीं करनी, नहीं हूं मैं इंटेलिजेंट, है नहीं, मैं बुड़बक हूं, नहीं आता मेरे को कुछ भी, जितना आता है मेरे को एनसीईआरटी बेस्ड आता है वो मैंने बता दिया, बस खत्म बात। ये लो जी, सो ये है क्लोरोफाइसी। अब इनके डायग्राम आपकी एनसीईआरटी में यहां पर दे रखे हैं, ये देख, ये है वॉलवॉक्स, क्या है वॉलवॉक्स, ये क्लेमाइडोमोनास, ये कारा। ये डायग्राम याद रख लीजिएगा, ये जानबूझकर लेकर आया हूं, ये जानबूझकर लेकर आया हूं, ये डायग्राम याद रखना है। ये किसका है? वॉलवॉक्स का है, जिसकी कॉलोनियां बन रही हैं। वॉलवॉक्स, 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 ठीक है, इसकी कॉलोनी बन गई है क्लेमाइडोमोनास, और ये है कारा, कारा याद रखना है, भूलना नहीं है इसको, ठीक है। सो ये था आपका क्लोरोफाइसी। अब मैं जो चीज सोच रहा हूं करने की वो मैं आपको बताता हूं क्या करने की सोच रहा हूं। लाइए एक बार यूट्यूब दिखाइएगा जरा मुझे। हाँ जी दीपिका यादव, रुक जाओ अभी बता रहा हूं। हम्म, खोलिएगा एक बार, हमारी क्लास चल रही है क्या अभी? कहाँ चल रही है? हाँ यही, यही तो चल रही है, बिल्कुल चल रही है। चलिए अब हमारी चल रही है क्लास, और क्लास चलते चलते हम चलते हैं Doubtnut NEET के इस चैनल पर। आइए, सो Doubtnut NEET के जब आप इस चैनल पर आते हैं, ध्यान से सुन लीजिएगा मेरी बात को, क्योंकि मैं जो तिगड़मबाजी, मेरा दिमाग बड़ा वैसा है, तिगड़मबाज टाइप का है, तो मैं क्या सोच रहा हूं अब कुछ अलग करने की, और क्या अलग करने की मैं आपको बताता हूं, ध्यान से देखिएगा। आप बेटा जब यहां पर जाएंगे तो यहां पर आप प्लेलिस्ट पर जाएंगे, यहां पर गए, जब आप यहां पर प्लेलिस्ट पर जाएंगे तो यहां पर आप देखेंगे NEET 2022 की एक प्लेलिस्ट मिलेगी आपको बायो की। NEET 2022 की एक प्लेलिस्ट मिलेगी, कहां है? बायोलॉजी की। NEET 2022 फिजिक्स, फिजिक्स ये रही, ये रही, ए, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर जब आप क्लिक करते हैं, चलो भैया, हाँ, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसमें आपको ऑर्डरली मैनर में, बिल्कुल ऑर्डर में आपको क्या मिल जाएंगे, लेक्चर्स मिल जाएंगे। बिल्कुल ऑर्डर में क्या मिलेंगे, लेक्चर्स मिलेंगे, ऑर्डर में, ऑर्डर में, ऑर्डर में, ऑर्डर में क्या मिलेंगे, लेक्चर्स मिलेंगे। ऑर्डर में क्या मिलेंगे, लेक्चर्स मिलेंगे। NEET 2022, हाँ इसी में मिल जाएगी भैया, मेरे को दिख नहीं रही है। हम्म, ये रही, ये रही, ये रही, माफ करना, ये रही NEET 2022, और हाँ ये रही, ये रही, ये रही, मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया। ये देख, जिनको नहीं पता था सर प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है, प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है सर, प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है, सौम्या तिवारी रुक जाओ अभी, ठीक है। हाँ जी, तो इस तरीके से ये आपकी प्लेलिस्ट है जिसमें ये चैप्टर है कौन सा, रिप्रोडक्टिव हेल्थ, जनन स्वास्थ्य। ऑर्डर में लेक्चर 1 2 3 4, 4 लेक्चर में खत्म। मानव जनन, इसके कई सारे लेक्चर हैं, खत्म। उसके बाद पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन, आपको थंबनेल भी दिख जाएगा सारे के सारे एक जैसे।
बारहवीं कक्षा का अध्याय खत्म, उसके बाद जीवों में जनन खत्म, ठीक है। इसी तरीके से ये सारे लेक्चर्स आपको क्रम में दिख जाएंगे। सो कहने वाली बात जो थी, समझने वाली बात जो थी, समझाने वाली बात जो थी प्रभु, कि आपने करना क्या है। अब ध्यान से सुनिएगा, आपने करना क्या है। अगली बार जब मैं आऊंगा तो मैं सोच रहा हूं, मैं क्योंकि टाइम तो आ ही गया बेटा, अब तो प्रैक्टिस जबरदस्त करनी है, है ना। आप पांच चैप्टर का टेस्ट देंगे, पांच चैप्टर का आप देंगे टेस्ट। सर खत्म हो गया? अरे नहीं अनुप्रिया, भी खत्म नहीं हुआ। आप पांच चैप्टर का देंगे टेस्ट। अब कौन कौन से पांच चैप्टर का आप टेस्ट देने वाले, ध्यान से सुनना। एक तो आपका कौन सा, बायोमोलिक्यूल्स, जैव अणु, ये हमने आपको पढ़ा दिया, ठीक है, जैव अणु, ओके। दूसरा, इसके बाद आप वनस्पति जगत, plant kingdom, plant kingdom अभी रहने देते हैं, जैव अणु का देंगे। आप जीवों में जनन, या मैं बोलूंगा पूरा का पूरा वो जनन इकाई जो है, प्रजनन इकाई जो है, प्रजनन इकाई, बारहवीं कक्षा की प्रजनन इकाई, प्रजनन इकाई जो है, टोटल हो गए आपके पांच चैप्टर। भाई प्रजनन इकाई में सबसे पहला जीवों में जनन, फिर पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन, फिर मानव जनन, फिर जनन स्वास्थ्य। चार चैप्टर की प्रॉपर आपको बता दी गई है प्लेलिस्ट, आप जाकर फास्ट फॉरवर्ड करके देख सकते हैं और पूरी एक एक चीज बताई गई है, एक एक चीज डिटेल में बताई गई है, ठीक है। तो चार चैप्टर वो और एक चैप्टर जैव अणु, इन पांच चैप्टर का होगा टेस्ट। कब? अगली बार जब मैं आऊंगा। हम्म, बोलिए दीपिका, यही तो है दीपिका, और कोई अलग से टेस्ट सीरीज क्या होएगी? ये टेस्ट के, टेस्ट सीरीज क्या होती है? टेस्ट होता है ना, टेस्ट ही तो ले रहा हूं। सर टेस्ट सीरीज लॉन्च करिए, टेस्ट सीरीज ऑलरेडी चल रही है डाउटनट पे ऐप पर टेस्ट सीरीज चल रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कई बच्चे जाकर अटेंड भी कर सकते हैं जिनको पता नहीं है। लो भैया ये टेस्ट मैं भी यहीं पर ले रहा हूं आपसे, टेस्ट ले लिया, लो पांच चैप्टर का टेस्ट ले लिया। एक चैप्टर का लेते हैं ना तो मजा नहीं आता, पांच चैप्टर का एक साथ लेंगे तो बहुत मजा आएगा, ठीक है। अब कब होएगा?
अरे वाह श्रेया तिवारी सर मेरे हैं 87.4% आई है एमपी बोर्ड में। वेल डन बेटा, God bless you, God bless you बच्चे, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, मजा ही आ गया। आज का दिन बहुत ही बढ़िया निकल रहा है, आशा करता हूं आगे भी <laughs> आज का दिन बढ़िया ही निकले। सो ये 5 चैप्टर का टेस्ट होएगा, कब होएगा? नेक्स्ट टाइम, अगले हफ्ते जब मेरी क्लास होएगी उस दिन होएगा 5 चैप्टर का टेस्ट। लगभग लगभग दो ढाई घंटे ये टेस्ट चलेगा, जिसमें जितने जितने क्वेश्चंस हो सकते हैं इन पांचों चैप्टर से सारे लाकर पटक दूंगा आपके सामने। हार्ड भी होएंगे, टफ भी होएंगे, एनसीईआरटी बेस्ड होएंगे, होएंगे एनसीईआरटी बेस्ड, होएंगे एनसीईआरटी बेस्ड, हार्ड भी होएंगे, टफ भी होएंगे, मध्यम मध्यम मतलब मीडियम टाइप के भी होएंगे, सब होएगा। लेकिन होएगा कब? नेक्स्ट टाइम जब आऊंगा फिर सुन लीजिए, और, और बच्चों को जरूर बता दीजिएगा, बता दीजिएगा अगली बार जब मैं आऊंगा टेस्ट लूंगा, टेस्ट लूंगा। तो कई बच्चों ने मेरे से पूछा सर जैव अणु के क्वेश्चन नहीं कराया आपने, ले बेटा आप जैव अणु के भी क्वेश्चन लेकर आऊंगा, ठीक है। सर कब होएगा टेस्ट? मेरे भाई तुमको ऑर्डर नहीं पता है, तुमको बिल्कुल ऑर्डर नहीं पता। Physics bio chemistry, physics bio chemistry, ये ऑर्डर होता है ना, यही ऑर्डर होता है ना, है ना, ऐसा ही ऑर्डर होता है ना आपका क्लास का, है पता तो है यार आपको। अगली बार जब मैं आऊंगा तो ऑब्वियस सी बात है ट्यूसडे को आऊंगा। कब आऊंगा? ट्यूसडे को आऊंगा, मंगलवार को आऊंगा। हम्म, ठीक है। सो अपने दोस्तों को जरूर बता दीजिएगा, जरूर बता दीजिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सर ये हमारा हो गया था क्लोरोफाइसी। अब इसके बाद क्लोरोफाइसी के बाद अगली जो शैवाल आती है वो है बेटा हमारी फियोफाइसी यानी भूरी शैवाल। अब हम किसकी बात कर रहे हैं? भूरी शैवाल की बात कर रहे हैं, ब्राउन एल्गी की बात कर रहे हैं, भूरी शैवाल की बात कर रहे हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, भूरी शैवाल है, ये देखिए ये क्या है भैया, हमारी भूरी शैवाल है। और ये भूरी शैवाल जो होती है ये ज्यादातर कहां पर मिलती है? समुद्र में मिलती है। ज्यादातर ये कहां पर मिलती है? समुद्री जल में मिलती है। आइए पहला बिंदु, ज्यादातर किसमें मिलती है? समुद्र में मिलती है। ऐसा नहीं कि स्वच्छ जल में नहीं मिलेंगी, मिलेंगी, लेकिन ज्यादातर कहां पर मिल रही है? समुद्री जल में मिल रही है। पहला बिंदु। दूसरा बिंदु ध्यान से सुनना, इनके अंदर भूरा रंग किसके कारण मिल रहा था ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। इनके अंदर वर्णक कौन से मिल रहे थे हम ऑलरेडी देख चुके हैं। इनके अंदर वर्णक मिल रहे थे क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल सी या बी। हाँ जी, ए बी हो चुका था, A C, A B A C, A B हो चुका है हरी शैवाल में, भूरी शैवाल में ए सी। और ये जो भूरा रंग था, ये भूरा रंग किसके कारण था बेटा जी? याद करिएगा, फ्यूकोजेंथिन के कारण। फ्यूकोजेंथिन, जेंथिन, फ्यूकोजेंथिन के कारण कैसा रंग था? भूरा रंग था। किसका? आपकी भूरी शैवाल का। ठीक है सर, ये दो बिंदु हो गए हैं। यही भूरा रंग प्रदान कर रहा है, लिख देता हूं, भूरा रंग प्रदान कर रहा है, भूरा रंग प्रदान करता है कौन बेटा जी? ये आपका वर्णक जिसका नाम है फ्यूकोजेंथिन। नेक्स्ट तीसरा बिंदु, तीसरा जो बिंदु है बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनेगा। आपसे पूछा जाए कि सर अगर इनके आकार और माप की बात करें, इनके आकार और माप की बात करें तो ये कैसी होती हैं? क्या ये एकल कोशिकीय होती हैं? क्या ये एकल कोशिकीय होती है? नहीं, ना के बराबर, बहुत कम होती हैं। नहीं, कैसी होती है सर? ये ज्यादातर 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 कैसी होती हैं? ये तंतुमय होती है। कैसी होती है? ज्यादातर कैसी होती है बेटा? ये तंतुमय होती है, फिलामेंटस होती है, तंतुमय होती है। अब ये जो तंतुमय संरचना जो होती है ये भी दो प्रकार से होती है, या तो ये सरल होती है या ये बहुत ज्यादा सघन होती है। क्या सर समझ में नहीं आया? देख ये तंतु दिख रहा है? हाँ सर दिख रहा है। एक और, एक और, एक और, ओके सर। अब इधर देख, ये तंतु में संरचना दिख रही है? हाँ सर दिख रही है। बहुत सारे तंतु हैं? हाँ सर बहुत सारे तंतु हैं। और ये बहुत सारे तंतु मिलकर एक बहुत ही ज्यादा सघन, बहुत ही ज्यादा सघन संरचना बना रहे हैं कि सरल संरचना बना रहे हैं। सर ये है सघन और ये कैसी है? सरल। तो याद रखना इनकी संरचना कैसी होती है, इनका आकार कैसा होता है, आकृति कैसी होती है, ये कैसी होती है बेटा जी? तंतुमय होती है। जैसे वहां पर यूलोथ्रिक्स स्पायरोगायरा थे, हाँ सर कैसे थे? तंतुमय। ऐसे ये भी कैसी है? तंतुमय है, याद रखना। लेकिन कैसी हो सकती है? सरल हो सकती है, सघन हो सकती है। अब प्रश्न कहां से आएगा NEET में, ध्यान से सुन। प्रश्न आएगा कि उपरोक्त में से कौन सी, उपरोक्त में से कौन सी भूरी शैवाल सघन शाखित होती है, सघन होती है, सघन तंतुमय होती है। तो सरल का उदाहरण याद रखना एक्टोकार्पस। एक्टोकार्पस भूरी शैवाल है, अभी के अभी नोट डाउन कर ले। एक्टोकार्पस क्या है? आपकी भूरी शैवाल है जो कैसी होती है? सरल तंतुमय होती है। कैसी होती है एक्टोकार्पस? सरल तंतुमय होती है, भूल ना जाइएगा, भूल ना जाइएगा। जबकि सघन का उदाहरण क्या होता है? कैल्प। अब आप बोलेंगे सर जी कैल्प का है, है? क्योंकि हर चीज के आगे तो क्वेश्चन मार्क होता है। सर जी कैल्प का है, क्या पढ़ रहे हैं? भूरी शैवाल। कैल्प क्या है? भूरी शैवाल। कैल्प एक ऐसी भूरी शैवाल है जो बहुत ही ज्यादा सघन होती है, तंतुमय होती है और बहुत लंबी लंबी होती है, समुद्रों में 100-100 मीटर तक होती है, 100 मीटर तक होती है। आप बोलेंगे सर हमें विश्वास नहीं आपकी बात पर, दिखाओ। ये देख, ये है कैल्प।
ये कैल्प है, ये पानी के अंदर है और पानी के अंदर समुद्र के नीचे से बिल्कुल ऊपर तक जा रही है, ऊपर तक जा रही है। कौन? ये भूरी शैवाल, ये कैल्प है, ये भूरी शैवाल है, ऊपर तक जा रही है। तुलना कर सकता है इस संरचना को देखकर और इन संरचनाओं को देखकर कितनी लंबी लंबी होंगी ये, पानी के बिल्कुल समुद्र के नीचे से ऊपर तक 100 मीटर इमेजिन करना मेरे भाई, ये एक मीटर है, 100 मीटर कितना लंबा हो जाएगा। सो याद रखना, भूल ना जाइएगा, प्रश्न पूछा जाता है कैल्प जो होती है क्या होती है? भूरी शैवाल होती है, लंबाई 100-100 मीटर तक होती है इनकी। और कैसा शरीर होता है बेटा इनका? सघन होता है, तंतुमय होता है। एक्टोकार्पस जो होती है कैसी होती है? सरल होती है, तंतुमय होती है, याद रखिएगा। डंडना डंडन, ये थे सिंपल से तीन बिंदु। I hope यहां तक की बात समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट चौथा बिंदु। चौथा बिंदु है इनके अंदर भोजन जो होता है वो किस रूप में संचित होता है? इनके अंदर भोजन जो होता है वो किस रूप में संचित होता है? तो याद रखना इनके अंदर भोजन जिस रूप में संचित होता है वो एक प्रकार के कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, वो एक प्रकार के कार्बोहाइड्रेट होते हैं। क्या होते हैं? कार्बोहाइड्रेट होते हैं। कौन? आपके फियोफाइसी भूरी शैवाल में। और उन कार्बोहाइड्रेट का नाम क्या होता है? <clears throat> ध्यान से सुनना। आपने सेल्यूलोज नाम सुना? हाँ सर। आपने स्टार्च नाम सुना? हाँ सर। आपने ग्लाइकोजन नाम सुना? हाँ सर। आपने पेक्टिन नाम सुना? हाँ सर। आपने लिग्निन नाम सुना? ये सारे क्या हैं सर? ये पॉलीसेकेराइड है, कार्बोहाइड्रेट्स हैं। क्या आपने ये नाम सुना है पहले कभी? लेमिनेरिन? नहीं सर, ये तो नहीं सुना। मैनिटॉल? नहीं सर, ये नहीं सुना। तो जब आपने पहली बार नाम सुना होगा सेल्यूलोज, आपने पूछा होगा अपने टीचर से, सर सेल्यूलोज क्या होता है? टीचर ने बताया होगा भैया कार्बोहाइड्रेट होता है, पॉलीसेकेराइड होता है। आपने लिग्निन पूछा होगा, आपने स्टार्च पूछा होगा, आपने ग्लाइकोजन पूछा होगा, तो आप यही पूछेंगे सर लेमिनेरिन मैनिटॉल क्या है? मैं यही बोलूंगा भाई एक प्रकार की पॉलीसेकेराइड है, एक प्रकार की कार्बोहाइड्रेट है जो इनमें, किनमें, भूरी शैवाल में भोजन के रूप में संचित हो रही है। कौन? लेमिनेरिन मैनिटॉल। भूल ना जाइएगा, प्रश्न आया था, याद रखना, NEET में प्रश्न आया हुआ है। हाँ जी, सुना नहीं सर, देखा है बुक में, बहुत ही बढ़िया। चलिए अभी मेरे को सुन रहे हैं तो मेरे को सुन लीजिए और बुक में देख लीजिए, अच्छी बात है, है? चलिए सर यहां तक की बात समझ में आ गई। अब आगे बढ़ते हैं, पांचवा बिंदु। अब देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। अभी अभी मैंने आपको जब लाल, अभी अभी जब मैंने आपको हरी शैवाल बताई थी तो मैंने आपको बोला था हरी शैवाल में कहीं ना कहीं कोशिका भित्ति थी। हाँ सर, कोशिका भित्ति थी, और वो कोशिका भित्ति दो स्तरों में बटी हुई थी, बाहर वाली पेक्टोज, अंदर वाली सेल्यूलोज, बताई थी ना सर। यहां पर भी ऐसा है क्या? नहीं, यहां पर ऐसा नहीं है। यहां पर कोशिका भित्ति जो है वो दो स्तरों में बटी हुई नहीं है।
यहां पर कोशिका भित्ति दो स्तरों में बटी हुई नहीं है। फिर क्या है सर जी? यहां पर कोशिका भित्ति आपको एक स्तर वाली दिख रही है। हां सर, एक स्तर वाली दिख रही है, एक स्तर वाली दिख रही है। लेकिन सर एक और स्तर भी तो बना रहे हो आप, रुको बता रहा हूं। यहां पर कोशिका भित्ति जो होती है वो बनी होती है सेल्यूलोज से। कोशिका भित्ति किससे बनी होती है बेटा, याद रखना, किससे? सेल्यूलोज से। कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? सेल्यूलोज से। हाँ जी, हाँ जी, कोशिका भित्ति किससे बनी हुई है भैया? सेल्यूलोज से बनी हुई है। लेकिन एक स्तर है, वहां पर कितनी थी? दो स्तर थी। अंदर वाली कौन थी? सेल्यूलोज। बाहर वाली क्या थी? पेक्टोज। यहां पर कोशिका भित्ति सिंगल लेयर्ड है, सेल्यूलोज से बनी हुई है, लेकिन इसके बाहर ना कुछ पदार्थ मिल रहा है, ये एक पदार्थ है और इस पदार्थ का नाम है एल्जिन। इस पदार्थ का नाम है एल्जिन। अब सर ये एल्जिन क्या होता है? एक बच्चे ने अभी थोड़ी देर पहले पूछा सर अगार क्या होता है, अगार अगार क्या होता है, अगार अगार क्या होता है, सर ये एल्जिन क्या होता है? अब मैं आपको बताता हूं। मुझे बताइएगा, केमिस्ट्री में आपने कहीं ना कहीं कोलोइडल पदार्थ पढ़े हैं, कोलोइडल पदार्थ क्या होते हैं? मैं आपसे पूछता हूं। हाँ जी सनम सर, कौन सी एनसीईआरटी बुक लूं? बेटा एक ही आती है, अलग अलग नहीं आती है। हाँ आपके बोर्ड के हिसाब से अलग अलग होंगी, एमपी बोर्ड में अलग एनसीईआरटी है, यूपी बोर्ड में अलग एनसीईआरटी है, तो आप अपने बोर्ड के हिसाब से एनसीईआरटी लीजिएगा। हाँ जी बताइए, फटाफट मुझे बताइएगा जल्दी से, सोच समझकर। मैंने आपसे पूछा क्या आपने केमिस्ट्री में कोलोइडल पदार्थ नाम सुना है? कोलोइडल पदार्थ बोलिए सर। टेलीग्राम पर स्लाइड मिल जाएंगी? नहीं मिलेंगी। हाँ जी बोलिए, सुना है? सुना है? बोलिए, कोलोइडल पदार्थ नाम सुना है? हाँ सर सुना है। क्या होता है कोलोइडल पदार्थ? मैंने सीधा बोला एक पानी है और एक तरल है, और सॉरी एक, एक, एक पानी है और एक ठोस पदार्थ है, है? ठोस पदार्थ को पानी में मिला दिया, कुछ जेली जैसा बन गया है, जेली जैसा बन गया नहीं, एक ठोस पदार्थ के अंदर पानी मिलाएंगे तो कुछ जेल जैसा बन जाएगा। ये क्या है? कोलोइडल पदार्थ है। हमने कहीं ना कहीं वायु के अंदर ठोस कणों को डाल दिया, ये एरोसोल्स कहलाते हैं। हमने एक तरल और दूसरा गाढ़ा तरल दोनों को मिला दिया, क्या बन गया? इमल्शन बन गया। ये क्या होते हैं आपके? सॉल होता है, जेल होता है, इमल्शन होता है, एरोसोल्स होते हैं। ये क्या कहलाते हैं आपके? कोलोइडल पदार्थ कहलाते हैं। ठीक है, सो कहने वाली बात थी क्या कि ये जो एल्जिन जो है ये एक कोलोइडल पदार्थ है, और ऐसा कोलोइडल पदार्थ जो, जो शैवाल के बाहर मिलेगा उसे हम बोलते हैं फाइको कोलोइडल पदार्थ। सर फाइको क्यों यूज में लिया? जरा सोच, शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी। जहां जहां वर्ड मिल जाए phyco, phyceae, phyco phyceae, phyco phyceae means शैवाल, रोडोफाइसी, फाइकोलॉजी, फाई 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 जहां पर वर्ड मिल जाए, फाइको कोलोइडल पदार्थ का मतलब शैवाल के बाहर मिलने वाला कोलोइडल पदार्थ। तो याद रखना, भूरी शैवाल में, भूरी शैवाल में, भूरी शैवाल में, भूरी शैवाल में कोशिका भित्ति के बाहर एक फाइकोकोलोइडल पदार्थ मिलता है जिसका नाम होता है एल्जिन। अब आप बोलेंगे सर इसका यूज क्या है, किस चीज के लिए यूज में आता है? तो बेटा जी इसको हम यूज में लेते हैं पेंट बनाने के लिए, पॉलिश बनाने के लिए, पेंट्स पॉलिश बनाने के लिए यूज में लेते हैं किसको? एल्जिन को। याद रखना, भूलना जाइएगा। यह था हमारा कौन सा बिंदु? चौथा था, पांचवा। ये था हमारा पांचवा बिंदु क्या कि इनकी कोशिका भित्ति सेल्यूलोज से बनी होती है और इस कोशिका भित्ति के बाहर एक फाइकोकोलोइडल पदार्थ मिलता है जिसका नाम होता है एल्जिन। बोलिए यहां तक की बात, कोई कंफ्यूजन, किसी भी प्रकार की दिक्कत, कुछ भी पूछना है जल्दी से पूछिए। हम्म, जल्दी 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 फटाफट जल्दी से। समझ में आ गया? Very good. Nail polish, <laughs> nail polish, हाँ जी सर 72% अच्छी होती है क्या? क्या बेटा? अच्छा 72% ट्वेल्थ क्लास में बहुत अच्छी है बेटा। किसने कहा, किसने कहा अच्छी नहीं है? बहुत अच्छी है। बस इतनी सी बात याद रखना कि ये परसेंटेज आपकी जिंदगी में ना, आगे आने वाली जिंदगी में कोई मायने नहीं रखेगी। आपने जितनी पढ़ाई करी थी उस हिसाब से आपको परसेंटेज मिल गई है। अब हो सकता है आप आगे भविष्य में जितनी आपने पढ़ाई करी है उससे अच्छी पढ़ाई अगर आप करेंगे, ऑब्वियस सी बात है आपकी परसेंटेज बढ़ेगी, ऑब्वियस सी बात है आप कहीं ना कहीं तरक्की करेंगे। ये परसेंटेज आई है आपकी ट्वेल्थ की मेहनत के आधार पर। ये परसेंटेज भविष्य में आपके अं-, आपके साथ क्या होने वाला है वो तय करने वाली नहीं है। आपने जो ट्वेल्थ में मेहनत करी है ये उसका परिणाम है, आप भविष्य में क्या बनेंगे ये उसका परिणाम नहीं है। याद रखना इतनी सी बात को, ठीक है। सर हाईलाइट कर दीजिए प्लीज। क्या हाईलाइट करना है बेटा? ये हाईलाइट कर दिया, फाइकोकोलोइडल पदार्थ है कौन? ये आपका एल्जिन। और एल्जिन जो फाइकोकोलोइडल पदार्थ है इसका यूज होता है किसमें? पॉलिश बनाने में, पेंट बनाने में। बाकी कोशिका भित्ति जो होती है वो किससे बनी होती है? सेल्यूलोज से बनी होती है। और भोजन जो संचित होता है वो दो प्रकार के कार्बोहाइड्रेट्स के रूप में स्टोर होता है, एक लैमिनेरिन, एक मैनिटॉल। आगे बढ़ते हैं बेटा जी, यहां पर नेक्स्ट बिंदु, अगला बिंदु पांचवा, अरे यहां पर पांचवा, पांचवा नहीं है, छठा, छठा बिंदु, छठा बिंदु जो हम यहां पर समझने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, इनमें जब अलैंगिक जनन होता है, अलैंगिक जनन जब होता है तो बनते हैं बीजाणु। अलैंगिक जनन होता है तो क्या बनते हैं? बीजाणु बनते हैं। और ये बीजाणु नाशपति आकार के होते हैं। कैसे आकार के होते हैं? नाशपति आकार के होते हैं, ठीक है। और इनसे पार्श्व में क्या निकलते हैं? कशाभिका निकलते हैं। क्या बोले सर, समझ नहीं आया, थोड़ा सा पीछे ले चलता हूं। देख यहां पर ध्यान से देख, यहां पर मैंने बोला चार्ट याद रखना है, ये चार्ट याद रखना है। भूरी शैवाल वर्णक बता दिए, लेमिनेरिन मैनिटॉल बता दिया, सेल्यूलोज और एल्जिन बता दिया। ये अलवणीय जल बहुत कम होते हैं, खारे पानी में ज्यादातर होते हैं, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, यानी ये सारे बिंदु बता दिए। ये लास्ट रह गया था क्या, इनमें फ्लैजिला की संख्या कितनी है, कशाभिका की संख्या कितनी है, दो। वहां कितनी थी, दो से आठ, यहां पर कितनी है, दो। और ये दो कैसे हैं, असमान है, और कहां से निकल रहे हैं, पार्श्व से निकल रहे हैं। देख मैंने यही बनाया कि नहीं बनाया, देख क्या मैंने यहां पर यही बनाया है? हाँ सर। नाशपाती आकार के बीजाणु हैं, हाँ सर, नाशपाती आकार का बीजाणु है, ठीक है सर। क्या निकाले हैं आपने सर? पार्श्व से निकाले हैं, पार्श्व से, ये पार्श्व से निकाले हैं। क्या? कशाभिका निकाल दिए, और कितने निकाले हैं? दो, यानी कशाभिका कितने हैं प्रभु? ये है कशाभिका की संख्या कितनी है? दो है। कहां से निकल रहे हैं? पार्श्व से निकल रहे हैं। और समान है क्या असमान है? सर जी असमान है, एक बड्डा है और एक छोटा है। अब जरा सोचिए, हरी शैवाल में आपने क्या देखा था सर? दो से आठ थे, कैसे थे? समान थे। कहां से निकल रहे थे? शीर्ष से निकल रहे थे। यहां पर कैसे हैं? दो हैं, दो से आठ नहीं है, दो हैं। कहां से निकल रहे हैं? पार्श्व से निकल रहे हैं। कैसे हैं? असमान है। और जिससे निकल रहे हैं बीजाणु वो कैसे आकार का है? नाशपाती आकार का है। बताइए समझ में आएगा कि नहीं आएगा? बोलिए समझ में आएगा कि नहीं आएगा? आएगा ना। नेक्स्ट, लैंगिक जनन। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं किसकी? लैंगिक जनन की। जब हम लैंगिक जनन की बात करते हैं तो बेटा लैंगिक जनन में क्या बनते हैं? युग्मक बनते हैं। प्रभु याद रखना, यहां पर जो युग्मक बनते हैं ये भी नाशपाती आकार के होते हैं, ये याद रखना है आपने, भूलना नहीं है। लैंगिक जनन में जो युग्मक बनेंगे वो भी नाशपाती आकार के, वो भी नाशपाती आकार के, और अलैंगिक जनन में जो बीजाणु बनेंगे वो भी नाशपाती आकार के। याद रखना है, भूल मत जाइएगा यार, बिल्कुल मत भूल जाइएगा। ये एक समानता थी क्या कि लैंगिक जनन में और अलैंगिक जनन में जो बन रही है संरचना, लैंगिक जनन में युग्मक नाशपाती आकार के, अलैंगिक जनन में नाशपाती आकार के। ये जो नाशपाती आकार के जो बीजाणु हैं इनमें क्या मिल रहे हैं? कशाभिका मिल रहे हैं। ये सारी चीजें आपने याद रखनी है, भूलना नहीं है। आखिरी बिंदु जो है वो है सातवां बिंदु, और वो है इसके एग्जाम्पल। एग्जाम्पल आपने सारे के सारे याद रखने हैं, भूलेगा मत। डिक्टियोटा, डिक्टियोटा याद रखिएगा, एक्टोकार्पस, सार्गेसम, और इस पर तो स्टार बना लीजिएगा सार्गेसम। इससे एक प्रश्न पूछा जाएगा मेरे भाई, भूलिएगा नहीं, बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, ठीक है। सार्गेसम, लेमिनेरिया, और एक इस पर भी स्टार बनाइएगा फ्यूकस, ठीक है। इतनी सी बातें जब आपने देख ली है यहां पर, अब मैंने यहां पर दो पर स्टार बनाया है, बाकी ये तो सिंपल है, डिक्टियोटा, एक्टोकार्पस, लेमिनेरिया, ये याद रखना है। इन दो पर लगाया है, क्यों? क्योंकि सार्गेसम से प्रश्न पूछा जाता है, इसको भोजन के रूप में यूज में लिया जाता है, भोजन के रूप में यूज लिया जाता है। ये एक, ये एक भोजनीय शैवाल है, एक भोजन की तरह यूज में आती है। कौन? सार्गेसम, ठीक है। नेक्स्ट फ्यूकस, इस पर मैंने स्टार क्यों बनाया है, ध्यान से सुनना। ये जो हम शैवाल पढ़ रहे हैं ना बेटा, ये जितनी भी शैवाल हमने पढ़ रही हैं, ये जो थैलोफाइट्स के अंदर ये जो हमने लक्षण देखे थे, एक लक्षण मैं बताना यहां पर भूल गया था, सातवां लक्षण मैं बता देता हूं। ये जो होते हैं ये कैसे होते हैं? अगुणित होते हैं। इनका शरीर जो होता है कैसा होता है? अगुणित होता है, याद रखना। इनका थैलस जो होता है, इनका थैलस जो होता है, इनका थैलस जो होता है, थैलस जो होता है, थैलस कैसा होता है, शरीर कैसा होता है? अगुणित होता है। यानी ये अगर थैलस है तो इसकी कोशिकाएं कैसी होती हैं? अगुणित होती हैं, याद रखना। ये चीज समझानी थी। अब इंपॉर्टेंट जो चीज थी वो ये कि भैया ये जो भूरी शैवाल थी ना, ये बोली, ये जितनी भी हरी शैवाल है, जितनी भी भूरी शैवाल है, जितनी भी लाल शैवाल है, सारी की सारी कैसी होती है? अगुणित होती है, सिवाय इस फ्यूकस के। ये एक द्विगुणित संरचना होती है। इनका शरीर जो होता है कैसा होता है? द्विगुणित होता है। बोल भाई, बोलिए सना राजपूत, क्या पूछना है बोलिए। ओके ऋतिक सिंह राजपूत, ओके बेटा, नो प्रॉब्लम। अब बेटा इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूं रवि कुमार सैनी, ये आपको सोचना पड़ेगा। जब हम बार बार चिल्ला चिल्ला कर बोल रहे थे, चिल्ला चिल्ला कर बोल रहे थे, पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, नहीं सर हम नहीं आ रहे। अब परेशान हो रहे हो सर, हम बोर्ड एग्जाम की वजह से हम लाइव क्लास नहीं ले पाए, अब हम क्या करें, हमको नहीं पता बेटा अब, अब आप क्या करना है। हाँ बोलिए। सो डिक्टियोटा, एक्टोकार्पस, लेमिनेरिया, ये आपकी भूरी शैवाल थी। सार्गेसम भोजन की तरह यूज में आता है। जितनी भी शैवाल हैं अगुणित है, याद रखना, जितनी भी शैवाल है अगुणित है, सिवाय किसको छोड़कर? फ्यूकस को छोड़कर। एक ऐसी भूरी शैवाल जो कैसी होती है? द्विगुणित होती है। वेल डन निकिता कंवर, समझ में आ गया, सिंपल सा था। आइए आगे बढ़ते हैं बेटा। आखिरी शैवाल जो है हमारी, इसके बाद ये एक बार यहां पर एग्जाम्पल और देख लेते हैं। ये है डिक्टियोटा, ये है फ्यूकस और ये है आपका लेमिनेरिया। याद रखने ये डायग्राम सारे के सारे याद रखने हैं, भूलना जाइएगा। ये है लेमिनेरिया, ये है फ्यूकस, ये है डिक्टियोटा, याद रखने हैं ये, ये सारे के सारे डायग्राम्स। डायग्राम से प्रश्न आ जाता है मेरे भाई, भूल ना जाइएगा। ये किसका है? प्रपर्ण मिल रही है, पर्ण के समान संरचना मिल रही है, वास्तविक पर्ण नहीं होती है। एक डंठल सा मिल रहा है जिसको हम वृंत बोल रहे हैं, और एक चिपकने के लिए संरचना मिल रही है जिसका नाम है स्थापांग, होल्ड फास्ट बोलते हैं अंग्रेजी में। ये है लेमिनेरिया। ये संरचनाएं याद रखनी है, भूलना नहीं है इन सारी संरचनाओं को। ये थे हमारी भूरी शैवाल। अब बात करते हैं किसकी? लाल शैवाल की। किसकी? रोडोफाइसी की। ये है बेटा हमारी लाल शैवाल। कहां पर मिलती है? समुद्रों में मिलती है। और समुद्रों में भी बेसिकली कहां पर मिलती है? समुद्रों के आधार पर मिलती है, तल पर मिलती है। बिल्कुल गरम गरम भाग जो होता है पानी का, बिल्कुल समुद्रों का नीचे वाला, वहां पर मिलती है। ठीक है, लाल शैवाल से सबसे पहला प्रश्न बहुत सीधा सीधा भैया, इनका रंग हरा, इनका रंग लाल है किसके कारण? इनमें जो वर्णक मिल रहा है जिसके कारण लाल रंग हो रहा है, जिसका नाम है फाइको एरिथ्रिन। फाइकोएरिथ्रिन वो वर्णक है जिसके कारण इनका लाल रंग हो रहा है। दूसरा, ये मिल कहां रही है? ज्यादातर, ज्यादातर कहां पर मिल रही हैं सर? ये समुद्र में मिल रही हैं। समुद्र में भी कहां पर मिल रही हैं? ये उसके आधार पर मिल रही हैं, जहां गर्म भाग होता है, बिल्कुल गर्माहट होती है, बिल्कुल समुद्र का नीचे वाला भाग जो होता है वहां पर गर्म गर्म पानी होता है, वहां पर मिलती हैं कौन बेटा जी? आपकी ये लाल शैवाल। क्या ये सतह पर नहीं मिल सकती? मिलती हैं, ये सतह पर भी मिलती हैं, ये सरफेस पर भी मिलती हैं, ये सतह पर भी मिलती है, सरफेस पर भी मिलती है, लेकिन <clears throat> ज्यादातर जो है ये कहां पर मिलती हैं? आधार पर मिलती है। और जो ज्यादातर जो आधार पर मिलती है उन्हीं का ही रंग कैसा होता है? लाल होता है। हम्म, हाँ जी, हम्म सर एल्गी को छू भी सकते हैं? हाँ जी, छू सकते हैं, बिल्कुल बेटा छू सकते हैं, आराम से छू सकते हैं। जाइएगा तालाब में, जाइएगा तालाब को जब आप देखेंगे तो कुछ हरा हरा सा आपको तालाब दिखाई देगा। वो जो हरी हरी, जो जिसको आप काई बोल देते हो, कई बार काई भी, काई भी बोला होगा, है ना, वो बेटा वो आपकी शैवाल ही है, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट, तीसरा बिंदु, इनके अंदर भोजन जो होता है, 2021 का सवाल है NEET का, इनके अंदर भोजन जो होता है वो स्टोर होता है, संचित होता है। किस रूप में, ये मैंने आपको बताया था, ये मैंने आपको जैव अणु चैप्टर में बताया था। फ्लोरिडियन, फ्लोरिडियन, फ्लोरिडियन मंड के रूप में होता है, फ्लोरिडियन स्टार्च के रूप में होता है, फ्लोरिडियन मंड के रूप में, फ्लोरिडियन स्टार्च के रूप में होता है। अब कोई मुझे यह बताएगा ये फ्लोरिडियन मंड, ये फ्लोरिडियन स्टार्च किसके समान संरचना थी? कोई भी बालक मुझे बताएगा? जैव अणु में पढ़ाया था। कोई भी बच्चा, कोई भी बच्चा मुझे यह बता दीजिए, कोई भी बच्चा मुझे यह बता दीजिए ये फ्लोरिडियन मंड किसके समान संरचना थी? कोई बताना चाहेगा? हाँ जी, कोई भी बालक बताना चाहेगा मुझे ये फ्लोरिडियन मंड किसके समान संरचना थी, किसके समान संरचना थी? कोई भी, कोई भी। Well done Ritika Singh Rajput, very good, बहुत ही बढ़िया। वेरी गुड नेहा शर्मा, बहुत ही बढ़िया, मजा आ गया। चंदन टंडन, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। फिजिक्स किंग, बहुत ही बढ़िया, मजा ही आ गया। तो ये फ्लोरिडियन मंड किसके समान संरचना थी सर? ये थी ग्लाइकोजन, ये थी ग्लाइकोजन और अमाइलो। आपको याद है आपकी एनसीईआरटी में मिस्टेक है, हिंदी मीडियम वाली एनसीईआरटी में क्या थी? अमाइलो प्रोटीन कर रखा है, वो क्या है? अमाइलो पेक्टिन, ठीक है। और ये हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं, जिनको नहीं पता जाकर चेकआउट करिए भैया, जैव अणु वाला चैप्टर देखिएगा, वहां पर बता चुके हैं आपको। ये थे बेटा जी तीन बिंदु किसके? लाल शैवाल के। यहां तक किसी भी बच्चे को कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, एक एक चीज सिंपल सी थी। आइए आगे बढ़ते हैं, चौथे बिंदु की बात करते हैं। चौथा बिंदु जो है वो ये कि इनमें जब अलैंगिक जनन होएगा तो क्या बनेंगे सर? अलैंगिक जनन में बनते हैं क्या? बीजाणु। और कैसे बीजाणु होते हैं प्रभु? याद रखना अचल होते हैं। और यहां पर जब लैंगिक जनन होएगा, याद रखना लैंगिक जनन जब होएगा तो बनेंगे युग्मक। और याद रखना यहां पर युग्मक भी अचल होते हैं। ओ हो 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 हो, सेम टू सेम चीज दिख रही है। अब आप बोलेंगे सर लैंगिक जनन अलैंगिक जनन में दोनों चीज में तो समानता है। मैंने कहा हाँ बिल्कुल समानता है, फिर फर्क क्या आएगा? भाई लैंगिक जनन कब होता है? जब अनुकूल परिस्थितियां होती है। अलैंगिक जनन ज्यादातर कब होता है? जब प्रतिकूल परिस्थितियां थी। एक लाल शैवाल अलैंगिक जनन कब कर रही थी? जब उसके आसपास प्रतिकूल परिस्थितियां थी, उससे बचने के लिए, अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए उसने क्या किया? अलैंगिक जनन किया, बीजाणु बनाया। और वो बीजाणु कैसे थे? अचल थे।
लैंगिक जनन कब किया होगा? जब अनुकूल परिस्थितियां आई होंगी। युग्मक कैसे थे उसके, यहां पर युग्मक भी कैसे थे? अचल थे। सो ये चीज याद रखनी है, भूलना नहीं है। ये इनमें दोनों में कॉमन फीचर था क्या कि अलैंगिक और लैंगिक जनन में जो युग्मक और बीजाणु बनेंगे दोनों कैसे होंगे? अचल होते हैं। याद रखना, भूल ना जाना, कैसे होते हैं? अचल होते हैं। डन, कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब बढ़ते हैं द मोस्ट इंपॉर्टेंट बिंदु इस लाल शैवाल का, जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं, वो है उदाहरण, एग्जाम्पल। सर एग्जाम्पल से क्या प्रश्न पूछे जाएंगे, ध्यान से सुनना। जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया, जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया, ये दो हैं लाल शैवाल। भूल के भी भूल मत जाना। क्या बोला? भूल के भी भूल मत जाना। क्या? जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया ये हैं दो लाल शैवाल, और इनसे एक पदार्थ हमें मिलता है जिसका नाम है एगार एगार, या सिंपल एगार। एक बार और ले लो एगार, ठीक है, जिसको हम पाउडर में जब बदल देते हैं तो उसको हम एगरोज बोलते हैं, ठीक है। सर ये मिल गया, क्या है सर ये? अभी मुझे बताया, अभी अभी आपने कहीं एल्जिन नाम सुना था? एल्जिन बताया था, अभी बोला था, सोचिए एल्जिन, एल्जिन, हाँ सर एल्जिन बताया था। क्या था एल्जिन? सर वो एक फाइकोकोलोइडल पदार्थ था, लेकिन वो किसका था? भूरी शैवाल का। ये भी फाइकोकोलोइडल पदार्थ है, ये भी फाइकोकोलोइडल पदार्थ है। ये भी क्या है बेटा? एक फाइकोकोलोइडल पदार्थ है, लेकिन ये फाइकोकोलोइडल पदार्थ जो है ये एक लाल शैवाल का है, वो ह-, वो भूरी शैवाल का था, ये किसका है? लाल शैवाल का है। कौन है? एगार एगार। सर इसका यूज क्या है? हमारी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है इसका यूज। हाँ इसका यूज लिखा हुआ है बेटा। जब आप 12वीं कक्षा में जाते हैं, जो ड्रॉपर है इस क्लास में जो अभी बैठे हैं उनको याद होगा, ट्वेल्थ क्लास में जब आप एक चैप्टर पढ़ते हैं खाद्य उत्पादन में वृद्धि की कार्यनीति, वो चैप्टर जब आप पढ़ते हैं तो उसमें आपको पता लगता है एक टॉपिक आता है क्या? ऊतक संवर्धन। क्या आता है? टिश्यू कल्चर, ऊतक संवर्धन, जिसमें हम क्या करते हैं, एक पादप का एक छोटा सा ऊतक लेते हैं और उसको एक माध्यम में डालते हैं, एक मीडियम में डालते हैं। एक पादप लिया, उसका छोटा सा एक भाग लिया, काटा और काटकर एक माध्यम में डाल दिया। एक फ्लास्क है, उस फ्लास्क के अंदर माध्यम है, उसमें डाल दिया। वो माध्यम क्या था? एक पोषणीय माध्यम है, जिसमें क्या है? पोषण है। क्या? ये देखिए एक फ्लास्क है, इस फ्लास्क के अंदर ये माध्यम है, जिसको मैंने बोला पोषणीय माध्यम, जिसमें मैंने एक पेड़ का छोटा सा टुकड़ा डाल दिया है। अब ये जो माध्यम होता है ना, ये माध्यम बनाने के लिए उपयोग किया जाता है किसका? अगार अगार का। तो इसका यूज क्या है याद रखना, ये पोषणीय माध्यम जो किसमें बनाया जाता है? ऊतक संवर्धन में। ऊतक संवर्धन जो प्रक्रिया होती है, उस ऊतक संवर्धन प्रक्रिया में जो पोषणीय माध्यम होता है वो बनाने के लिए अगार अगार का इस्तेमाल किया जाता है। ये अगार अगार को पाउडर फॉर्म में बदला जाता है, जिसको हम एगरोज बोलते हैं। फिर इस एगरोज में पानी मिलाकर इसको गर्म करके ऑटोक्लेव करके फिर बहुत सारी डिटेल प्रोसेस होती है। अभी सिर्फ इतना सा, अगार अगार एक फाइकोकोलोइडल पदार्थ है जो लाल शैवाल से मिलती है, जिसका नाम है जेलिडियम ग्रेसिलेरिया। भूल ना जाइएगा, यहां से प्रश्न पूछा गया है, पूछा जाता है, याद रखिएगा। चलिए सर, और, और कोई यूज? जी हाँ, आप मुझे बताएं, आप सभी ने आइसक्रीम खाई है? यस सर, आइसक्रीम खाई है। किससे बनती है? दूध से बनती है। दूध पतला क्या आइसक्रीम पतली? आप सीधे बोलेंगे सर दूध पतला होता है, आइसक्रीम गाढ़ी होती है। तो दूध को जब आइसक्रीम में बदला जाएगा, दूध से जब आइसक्रीम बनाई जाएगी तो दूध को गाढ़ा किया जाएगा, तो दूध को गाढ़ा कर कर आइसक्रीम बनाने के लिए अगार अगार का इस्तेमाल किया जाता है। यानी आइसक्रीम का जो गाढ़ापन जो लाया जा रहा है वो लाने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? अगार अगार का इस्तेमाल किया जाता है, जो दो लाल शैवाल से मिल रही है। इतनी सी बात आपने याद रखनी है, ठीक है। फालतू के प्रश्न आपके दिमाग में आने नहीं चाहिए, जितना है उतना याद रखिए, ठीक है। नेक्स्ट, अगली लाल शैवाल कॉन्ड्रस क्रिस्पस। कॉन्ड्रस क्रिस्पस, ये कौन है बेटा? ये भी लाल शैवाल है। ये हमारी एनसीईआरटी में नहीं लिखी हुई है, फिर सर क्यों बता दी? क्योंकि इससे भी एक फाइकोकोलोइडल पदार्थ मिलता है जिसका नाम है कैरागीन, और ये कैरागीन हमारी, जिसको हम कैरागीन या कैरागेनिन भी बोलते हैं, ये हमारी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। फिर से सुनना, हमारी एनसीईआरटी में ये शब्द लिखा हुआ है, जाकर चेकआउट कर लीजिए, पढ़ लीजिए। कैरागीन लिखा हुआ है, ये मिलता किससे है? एक लाल शैवाल से, जिसका नाम है कॉन्ड्रस क्रिस्पस। सर इससे ये जो कैरागीन है ये क्या है? सर ये भी एक फाइकोकोलोइडल पदार्थ है। मैंने कहा सर इसका यूज क्या है? इसका यूज तो समझ में आ गया कि भैया ऊतक संवर्धन के लिए, पोषणीय माध्यम बनाने के लिए अगार अगार का इस्तेमाल हो रहा था, आइसक्रीम को थिक करने के लिए अगार अगार का इस्तेमाल हो रहा था। ये कैरागीन का इस्तेमाल कहां पर हो रहा है? तो याद रखना, जो आप कैप्सूल खाते हैं ना, मेडिसिनल कैप्सूल खाते हैं, <clears throat> medicinal capsule खाते हैं, यस सर हम खाते हैं, कैप्सूल खाते हैं, है ना, खाए होंगे, जरूर खाए होंगे, है ना, यस सर खाए हैं। कभी ना कभी बीमार पड़े होंगे तो बी, बी वो बी, हाँ जी, पेट खराब हुआ होगा, छाले हो गए होंगे तो बी कैप्सूल खाया होगा, हाँ जी खाया है। कैप्सूल देखा है कि नहीं देखा? देखा है। तो वो जो कैप्सूल का जो आवरण जो होता है, वो जो कैप्सूल का आवरण जो होता है ना, वो बनवाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है कैरागीन का, जो एक जेली के समान होता है, जो एक जेल के समान होता है, ये कैरागीन का उपयोग किया जाता है मेडिसिनल कैप्सूल का निर्माण करने के लिए। प्रभु ये थे आपके। अच्छा <clears throat> कितने उदाहरण हो गए जरा जल्दी से मुझे बताइएगा, <clears throat> कितने <clears throat> दो उदाहरण और बच गए, वो और मैं लिख देता हूं। पॉलीसिफोनिया, पॉलीसिफोनिया और पोरफायरा, पॉलीसिफोनिया, पोरफायरा, ये दो उदाहरण और याद रख लेना। टोटल कितने उदाहरण हो गए जरा सोचिए। Gelidium, Gracilaria, Chondrus crispus, Polysiphonia, Porphyra, total हो गए हैं आपके पांच उदाहरण लाल शैवाल के, जिसमें से ये दो और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। बाकी ये भी याद रखना, पॉलीसिफोनिया, पोरफायरा, ये टोटल कुल मिलाकर हुआ है आपका क्या, लाल शैवाल। और इसी के साथ हमने समाप्त किया है क्या, थैलोफाइट्स। हाँ जी, अब बताइए यहां तक कोई तकलीफ, कोई कंफ्यूजन, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम, कुछ पूछना है पूछ सकते हैं बिंदास, पूछिए बिंदास। सर भूख लग गया है सर छोड़ दो, नहीं छोड़ेंगे तुमको, आज पकड़ कर रखेंगे तुमको। जी सब क्लियर है सर? ब्रेक, हाँ ब्रेक हम तुमको दे देंगे, ब्रेक दे देंगे, लेकिन उससे पहले हम तुमको दिखा दें कि हम पढ़ने क्या वाले हैं। इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं रोडोफाइसी के बाद में अब बज्जी आ रही है, पहले एक बार रोडोफाइसी के वो तो देख लो, क्या पॉलीसाइफोनिया और पोरफायरा, ये दो इमेज दे रखी है हमारी एनसीईआरटी में, याद रखना। पॉलीसाइफोनिया, पोरफायरा याद रखनी है, भूलनी नहीं है, मत भूल, बिल्कुल मत भूल, याद रखना, एग्जाम्पल सारे याद रखने। इसके बाद हम पढ़ेंगे क्या, ये सर ब्रायोफाइट्स। सर झरना है, प्यारा प्यारा झरना है सर, बैठकर मूंगफली खाते हैं यहां पर बैठकर, आइए सर। चलिए झरना देखते रहिए और पांच या छह या सात, मैक्सिमम सात मिनट का हम ब्रेक लेते हैं। हाँ ठीक है जी, सात मिनट का ब्रेक, सेवन मिनट का ब्रेक है, स्टार्ट हो गया। सात मिनट बाद आऊंगा और स्टार्ट करेंगे क्या, ब्रायोफाइट। कहीं जाना नहीं है, जिसको पानी वानी पीना है, कुछ खाना वाना खाना है, जल्दी से खा लीजिए। मैं भी जल्दी से एक दो समोसे खाकर फिर स्टार्ट करते हैं क्या बेटा जी आपका ब्रायोफाइट।
हाँ जी, आवाज आ रही है? चलो जी बंद करते हैं इसको। आ गए हैं? कहाँ चले गए हैं? हम्म, सर आ गए हैं? सर टाइम हो गया, आ जाओ। <laughs> कोमल बारस्कर, ठीक है, ओके। सो आ गए हैं? मैंने तो खा लिया बेटा, एक समोसा खा लिया है, पेट भर गया मेरा। हाँ जी चलें आगे बढ़े। ओके सर आ गए, आ गए, आ गए, आ गए, आ गए, ठीक है। सो अब हम पढ़ने वाले हैं, किसकी बात करने वाले हैं? ब्रायोफाइट्स की बात करने वाले हैं। इतना सा इस एनिमेशन को देखकर आपको ये आइडिया लग गया होगा, ब्रायोफाइट्स ये नहीं है, पानी नहीं है, ये चट्टानों के ऊपर आपको दिख रहे हैं ना, ये चट्टानों के ऊपर जो आपको दिख रहे हैं ये हैं कौन? आपके ब्रायोफाइट्स। अब इससे आपको एक आइडिया लग रहा होगा, सर चट्टान तो भूमि है, है ना, यानी ये पादप भूमि पर होते हैं। मैंने कहा हाँ, लेकिन सर ये पानी के आसपास भी मिल रहे हैं। मैंने कहा हाँ, यानी ऐसे पादप जो भूमि पर भी हैं, भूमि पर तो हैं लेकिन पानी पर निर्भर होते हैं। अब ऐसे जरा सोचिए, ऐसे जंतुओं को हम क्या बोलते हैं? सर एम्फीबियंस बोलते हैं, उभयचर बोलते हैं, जल स्थलचर बोलते हैं, बोलते हैं नहीं बोलते हैं? तो याद रखना ब्रायोफाइट्स को भी हम पादप जगत का उभयचर बोलते हैं, पादप जगत का जल स्थलचर बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये भूमि पर तो हैं लेकिन पानी पर निर्भर है। भूमि पर तो जिंदा रह सकते हैं लेकिन पानी पर ये निर्भर होते हैं। ये चीज याद रखनी है आपने। आइए सबसे पहला बिंदु बेटा ब्रायोफाइट्स का, ये नम छायादार नम छायादार, और जहां पर पानी होएगा वहां पर मिलेंगे, ऐसे स्थान पर मिलेंगे, ठीक है, नम छायादार स्थान पर मिलते हैं। अब ऐसे जीव जो नम छायादार स्थान पर मिलते हैं, जहां पर छाया भी है, नमी भी है, पानी भी है, ऐसी जगह पर जब मिलते हैं तो ऐसे पादपों को बोला जाता है स्कियोफाइट्स। क्या नाम देते हैं इनको हम? स्कियोफाइट्स। डन, सिंपल सी बात, कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए दूसरा बिंदु ध्यान से सुनिएगा। दूसरे बिंदु की अगर मैं बात करूं तो इनको हमने क्या बोला है सर? इनको हम उभयचर बोल रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं? मेरे ख्याल से समझ में आ गया। इन्हें पादप जगत का जल स्थलचर या उभयचर कहा जाता है। क्यों कहा जाता है उभयचर? क्योंकि ये भूमि पर तो जिंदा है, भूमि पर जिंदा है और ये जल पर निर्भर होते हैं। जल पर, भूमि पर तो ये मिल रहे हैं, स्थल पर ये मिल रहे हैं, लेकिन ये जल पर निर्भर है, जल पर निर्भर है। क्या करने के लिए? जनन करने के लिए, लैंगिक जनन करने के लिए। लैंगिक जनन में निषेचन जो प्रक्रिया जो होती है वो जल में होती है, जल के द्वारा होती है। तो ऐसी प्रक्रिया को अंग्रेजी में बोला जाता है जूडियोगैमी। वो बताने की मेरे को कोई जरूरत नहीं है क्योंकि वो प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। अभी सिर्फ इतना सा कि ये पादप जगत के उभयचर कहला रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं इनको हम पादप जगत का उभयचर? क्योंकि ये भूमि पर तो हैं, ये स्थल पर तो हैं, ये स्थल पर हैं, ये देखिए भूमि पर तो हैं, स्थल पर तो हैं, लेकिन ये पानी पर भी निर्भर है। क्या करने के लिए? निषेचन करने के लिए, जनन करने के लिए। बोलिए यहां तक की बात, कोई तकलीफ, कोई कंफ्यूजन? चले आगे, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बेटा। यहां पर नेक्स्ट, अरे भैया ये जो चीज मैंने लिखी है ये चीज यहां पर भी लिखी हुई है। चलिए जो चीज मैंने यहां पर लिखी थी वो चीज यहां पर लिखी हुई है। ये पहाड़ियों पर, सीलन वाले स्थानों पर, नम छायादार क्षेत्रों में पाए जाते हैं और इन्हें हम पादप जगत का उभयचर बोलते हैं। ये चीज मैंने यहां पर लिख भी दी थी, बस इतनी सी बात यहां पर लिख देता हूं। ऐसे पादपों को हम क्या बोलते हैं? स्कियोफाइट्स बोलते हैं। ऐसे पादपों को हम क्या बोलते हैं? स्कियोफाइट्स बोलते हैं, जो नम छायादार, नमी वाले, सीलन वाले इलाकों में मिलते हैं। ये पादप जगत के उभयचर हैं। क्यों उभयचर है ये मैंने आपको बता दिया। जल पर निर्भर होते हैं, क्या करने के लिए? जनन करने के लिए, निषेचन करने के लिए। नेक्स्ट यहां पर लिख भी दिया है, चलो ये लिख भी दिया है, क्योंकि ये भूमि पर जिंदा रह सकते हैं किंतु लैंगिक जनन करने के लिए जल पर निर्भर होते हैं। चलो जी ये सारी चीजें हमने आपको यहां पर लिखी लिखाई बता दी हैं। डन डना डन डन। हाँ जी <clears throat> क्लियर है। नेक्स्ट चलें आगे। हाँ भैया बालक आ गए हैं कि चले गए हैं? क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, चले गए हैं सर, सारे के सारे चले भी गए हैं, बहुत ही बढ़िया, चले गए हैं। दिखाइएगा एक बार जरा, दिखाइएगा।
हाँ जी, चले गए हैं क्या? आ रहे हैं, आ रहे हैं, धीरे धीरे हौले हौले आ रहे हैं, पता लग रहा है पानी वानी पीकर आ रहे हैं, ठीक है, आ गए हैं। सो ये हमने सिंपल से दो बिंदु पढ़े हैं यहां तक और कुछ भी नहीं पढ़ा है यहां पर, इतनी सी बात हमने पढ़ी है, ठीक है। चलिए अब तीसरा बिंदु जो है वो हम पढ़ते हैं यहां पर, जरा ध्यान से देखना। इनके शरीर की जब हम बात करते हैं बेटा, इनके शरीर की जब हम बात करते हैं किसके, ब्रायोफाइट के। ब्रायोफाइट का जब हम शरीर देखते हैं तो इनका शरीर जो होता है वो थैलस है। क्या है? एक प्रकार का थैलस है। क्या है मेरे भाई? हाँ मेरे भैया डॉक्टर ज्योति बिल्कुल होता है, एल्जिन का भी होता है, अगार एगार का भी होता है, हमारी एनसीईआरटी बोल रही है अगार एगार का, नहीं तो एल्जिन का भी होता है, ठीक है। लेमिनेरिन नहीं, एल्जिन का होता है, एल्जिन का होता है। किसका? एल्जिन का यूज होता है, आइसक्रीम में भी होता है, ठीक है। चलें आगे अब प्लीज। इनका शरीर कैसा होता है? इनका शरीर कैसा होता है? थैलस होता है। ध्यान से सुनना, ये थैलस है, ठीक है। और इस थैलस में ध्यान से सुनना, इस थैलस में कुछ मूल के जैसी संरचना मिल रही है। आपको नहीं लग रहा कि सर मूल के जैसी संरचना यहां पर मिल रही है? मिल रही है। इसको बोला जाता है मूलाभ। इनको हम क्या नाम देते हैं? मूलाभ नाम देते हैं। ये वास्तविक मूल नहीं है, मूल के जैसी संरचनाएं हैं, मूल के जैसी संरचनाएं हैं। ये जो थैलस जो है, ये थैलस अगुणित होता है। थैलस कैसा है बेटा? अगुणित है। कैसा है ये? पूरा का पूरा अगुणित है। इसकी सारी की सारी कोशिकाएं जो है कैसी होती है? अगुणित होती हैं। और इस थैलस को, इस मुख्य शरीर को, इस शरीर ना बोलकर मैं बोलूंगा मेन बॉडी को, इस मुख्य शरीर को, ये मुख्य पादप शरीर को, मुख्य पादप शरीर को, ये जो मुख्य पादप शरीर होता है प्रभु, इसको बोला जाता है, याद रखना, युग्मकोद्भिद। याद रखिएगा कौन होता है बेटा ये? युग्मकोद्भिद होता है, गैमेटोफाइट होता है। हमेशा याद रखना, युग्मकोद्भिद हमेशा कैसे होते हैं? अगुणित होते हैं। और बीजाणुद्भिद हमेशा कैसा होता है? द्विगुणित होता है। याद रखना, जो अभी अभी मैंने आपको पीढ़ी एकांतरण पढ़ाया था आज, याद रखना, युग्मकोद्भिद हमेशा कैसा होता है? अगुणित होता है। और बीजाणुद्भिद हमेशा कैसा होता है? द्विगुणित होता है। सो मैंने अभी अभी आपको ब्रायोफाइट में सिंपल से ये दो बिंदु तो ये बता दिए, क्या कहां पर मिल रहे हैं? इस जगह मिल रहे हैं।
इनको क्या बोला जा रहा है? उभयचर बोला जा रहा है। क्यों बोला जा रहा है ये बता दिया। इनका शरीर जो होता है, मुख्य पादप शरीर जो होता है, इनका जो मेन बॉडी जो होती है थैलस होती है, जिसमें मूल के समान संरचना होती है, वास्तविक मूल नहीं होती, जिसका नाम होता है मूलाभ। इनका शरीर अगुणित होता है और ये जो शरीर जो होता है इसका नाम है क्या? युग्मकोद्भिद गैमेटोफाइट। डन डना डन डन, इतनी सी बात, ठीक है। अब मेन मुद्दे पर आते हैं और वो मुद्दा है क्या? इनका जीवन चक्र। क्या इनका जीवन चक्र, ब्रायोफाइट के लाइफ साइकिल, ब्रायोफाइट का जीवन चक्र। अब ये जीवन चक्र जो है ये है इंग्लिश में बताया हुआ, इंग्लिश में, और मैं आपको हिंदी में बनाऊंगा भी और बताऊंगा भी। अब इधर देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, इनका जो हम जीवन चक्र देखने वाले हैं, ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> जीवन चक्र की हम बात कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा बेटा। बेटा इनके जीवन चक्र में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक सीधी सी बात करूंगा। यहां पर, यहां पर अगर हम जीवन चक्र देख रहे हैं तो यहां पर हम बात कर रहे हैं किसकी? लैंगिक जनन की। किसकी बात करेंगे? लैंगिक जनन की बात करेंगे। ध्यान से देखिएगा, इनका जो मुख्य शरीर जो था उसको आपने क्या बोला था सर? इनके मुख्य शरीर को हमने नाम दिया था युग्मकोद्भिद। यही वो चीजें हैं जो बहुत कंफ्यूज करती हैं, प्लीज ध्यान से सुन लीजिएगा, नहीं तो ये ऊपर से चला जाएगा, समझ में नहीं आएगा, फिर आप रोते डोलेंगे। हाँ जी सर, साइंस के लिए इंग्लिश या हिंदी मीडियम कौन सा बेस्ट होगा? जिस मीडियम से आप हैं उसी में रहिए, वो ज्यादा बेस्ट होएगा। बदलेंगे तो थोड़ा सा खतरनाक हो जाएगा आपके लिए। हाँ जी, युग्मकोद्भिद इनका क्या था? मुख्य पादप शरीर था। प्लीज ध्यान से सुनिए, बातें ना करिएगा। युग्मकोद्भिद इनका क्या था? मुख्य पादप शरीर था, कुछ इस तरीके से था। यस सर, उससे कुछ इस तरह की संरचनाएं निकल रही थी। मैंने कहा एक और बना देते हैं सर ये। मैंने कहा बना लो भाई, बिल्कुल बना लो, कोई दिक्कत नहीं है सर। ये भी युग्मकोद्भिद है, ये भी युग्मकोद्भिद है। मैंने कहा ओके। अब इस युग्मकोद्भिद में ध्यान से सुनना, इस युग्मकोद्भिद में, इस युग्मकोद्भिद से युग्मक बनाने हैं, इस युग्मकोद्भिद से युग्मक बनाने हैं, और युग्मक बनाने के लिए कहीं ना कहीं लैंगिक अंग होंगे। तो इस युग्मकोद्भिद पर मिल रहे हैं क्या बेटा? नर लैंगिक और मादा लैंगिक अंग। कौन? पुंधानी और स्त्रीधानी। पुंधानी और स्त्रीधानी, ये क्या है? लैंगिक अंग है। कौन सा? पुंधानी कौन है? नर लैंगिक अंग। स्त्रीधानी क्या है? मादा लैंगिक अंग। इधर देख लेते हैं, इधर देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, इधर देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। मान लेते हैं ये है पूंधानी और ये है मान लेते हैं स्त्रीधानी, ठीक है। इसको मैंने बोला पूधानी और इसको मैंने बोला है स्त्रीधानी। ओके सर, कोई तकलीफ नहीं है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, सोच समझकर मुझे बताइएगा, आपको ये जो लैंगिक अंग जो है, सर अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? चलो अंग्रेजी में भी लिख देता हूं, युग्मकोद्भिद। पहले एक काम करूं, पहले हिंदी में लिख देता हूं, फिर सारी चीजें मैं अंग्रेजी में भी लिख दूंगा, ठीक है। सो पूधानी क्या था बेटा जी? नर लैंगिक अंग। स्त्रीधानी क्या था? मादा लैंगिक अंग। आपसे प्रश्न पूछता हूं, ये पूधानी ये स्त्रीधानी आपको बहुकोशिकीय दिखाई दे रहे हैं कि एकल कोशिकीय दिखाई दे रहे हैं? जल्दी से मुझे बताइएगा। यस, एंथ्रीडियम आर्चिगोनियम, फटाफट मुझे बताइएगा। बिल्कुल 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 बिल्कुल, एंथ्रीडियम आर्चिगोनियम, बहुत ही बढ़िया। हाँ जी, बोलिए बोलिए बोलिए। ये आपको एकल कोशिकीय दिखाई दे रही है ये संरचना की बहुकोशिकीय है, ये प्रश्न पूछा गया है, तो याद रखना ये कैसी होती है, ये बहुकोशिकीय होती है, बहुकोशिकीय होती है ये संरचनाएं। कौन? पूंधानी और स्त्रीधानी, याद रखना कैसी होती है ये बहुकोशिकीय संरचना होती है। डन डन। अगुणित हैं, बिल्कुल अगुणित हैं और बहुत सारी कोशिकाओं से बनी हुई है। फील कर, समझ, ये देख, ये कई सारी कोशिकाएं हैं और प्रत्येक कोशिका कैसी है? अगुणित है। ये कई सारी कोशिकाएं हैं और ये सारी सारी कोशिकाएं कैसी हैं? अगुणित हैं। सो सर ये एक बहुकोशिकीय संरचना है जो अगुणित कोशिकाओं से बनी हुई है। अब मैं आपसे पूछता हूं, सोच समझकर मुझे बताइएगा, बहुत सिंपल सी बात मैं आपसे पूछता हूं, जरा सोच समझकर मुझे बताइएगा, इनके अंदर मिल रही है, इनके अंदर निर्माण होएगा किसका? युग्मक का। जैसे एक सिंपल सा प्रश्न आपसे पूछता हूं, एक नर के अंदर, मेरे अंदर लैंगिक अंग है, क्या है? वृषण है। नर में लैंगिक अंग क्या होता है? वृषण। मादा में क्या होता है? अंडाशय होता है ना। वृषण के अंदर क्या बनते हैं? युग्मक। कौन सा? शुक्राणु। ऐसे ही मादा में अंडाशय में क्या बनता है? अंडाणु बनते हैं, नहीं बनते? बिल्कुल बनते हैं। तो भैया ये लैंगिक अंग है, तो ये लैंगिक अंग क्या बनाएंगे? ये लैंगिक अंग क्या बनाएंगे? सोच, ये लैंगिक अंग किसका निर्माण करेंगे? सर ये युग्मक का निर्माण करेंगे। मैंने कहा यही तो मैं पूछना चाह रहा था, किसका निर्माण करेंगे? युग्मक का। यहां पर जो युग्मक बनेगा उस युग्मक का नाम है पुमंग। उस युग्मक का नाम है क्या? पुमंग। अभी अंग्रेजी में बता दूंगा क्या बोला जाता है। उस युग्मक का नाम है क्या? पुमंग। और ये पुमंग द्विकशाभिकीय होता है, द्विकशाभिकीय होते हैं, दो कशाभिका मिलती है इसमें, ठीक है। और ये स्त्रीधानी जो है ये क्या बनाएगी? सर ये अंड बनाएगी, मादा युग्मक। अंड बनाएगी मादा युग्मक, पुमंग बनेगा नर युग्मक। दोनों अगुणित संरचनाएं हैं। आगे बढ़ते हैं, अब आगे देखिएगा, इसको मैं थोड़ा सा अलग तरीके से बनाकर दिखा रहा हूं, जरा फोकस करिएगा। किसको? ये हमारी जो स्त्रीधानी है, ध्यान से देखिएगा, ये स्त्रीधानी ये जो स्त्री धानी जो है इस तरीके से होती है, फ्लास्क शेप होती है। फ्लास्क नाम सुना है, फ्लास्क होता है ना, बॉटल होती है, फ्लास्क होती है, ठीक है, उस शेप की होती है। कौन? स्त्री धानी जो होती है ये फ्लास्क आकार की होती है जिसमें कोशिकाएं मिल रही हैं, ठीक है, और कुल मिलाकर यहां पर अंड कोशिका है। कौन है प्रभु ये? अंड कोशिका। ओके सर, यहां पर कौन है ये? सर ये है अंड कोशिका। मैं बना भी रहा हूं और लिख भी रहा हूं, ध्यान से देखना। और सर यहां पर क्या बन चुके हैं? सर शुक्राणु बन चुके हैं या नर युग्मक बन चुके हैं, जिसको हमने पुमंग बोला है। और सर जी ये है पानी। आज ब्लू है पानी, पानी नहीं सर आपने तो रेड कर दिया है, चल कोई बात नहीं। आज ब्लू है पानी, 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 दिन भी सनी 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 सनी, धूप बहुत तेज है, धूप बहुत तेज है, बाहर बहुत गर्मी है, चलो कोई बात नहीं। सर ये है पानी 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 पानी, और आपने निकाल दिया यहां से पुमंग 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 पुमंग। ये पुमंग आ गए हैं और इन पुमंग पर लगे हुए हैं क्या? कशाभिका, है ना। इन पुमंग पर क्या है? कशाभिका है, ठीक है। अब जरा सोचिए कशाभिका किस चीज में सहायता करेंगे? सर गमन में सहायता करेंगे। अब इमेजिन करिए ये पुमंग, ये पुमंग क्या गति करते हुए, सोचिए ये पुमंग थोड़े से इस तरीके से दिखा देता हूं, ये पुमंग गति करते हुए, गति करते हुए, गति करते हुए, गति करते हुए, बहुत बड़े पुमंग दिखा दिए मैंने नर युग्मक सिर्फ बताने के लिए। ये गति करते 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 ब्लू है पानी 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 से पहुंचेंगे पहुंचेंगे पहुंचेंगे, गति करते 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 कहां? इस संरचना में। और इस संरचना को, इस संरचना को हमने नाम दिया था क्या? स्त्री धानी, जिसके अंदर क्या मिल रहा था? अंड मिल रहा था। अब सीधी सी बात है, पुमंग जो है वो निषेचन करेंगे, किसके साथ? अंड के साथ। और निषेचन करके आप मुझे बताएं क्या बनेगा? सोचिए, ये जब निषेचन करेंगे तो निषेचन करने से, हाँ इंग्लिश में एग बोलते हैं, बिल्कुल बोलते हैं, हाँ ठीक है। अब आप मुझे बताएं जब ये निषेचन कर लेंगे, निषेचन कर लेंगे, निषेचन करने से क्या बनेगा? सर जी निषेचन करने से क्या बनेगा? युग्मनज बनेगा। मैंने कहा बहुत ही बढ़िया, जायगोट बनेगा, बहुत ही बढ़िया। कैसा होएगा? द्विगुणित होएगा। अब तक सारी संरचना कैसी थी? अगुणित। सोचिए युग्मकोद्भिद भी कैसा था? अगुणित बताया। उसके पूधानी भी कैसी? अगुणित। स्त्रीधानी भी कैसी? अगुणित। उनके अंदर कोशिका कैसी? अगुणित। पुमंग अंड ये कैसे थे? अगुणित थे। दोनों का निषेचन हुआ, क्या बन गया? युग्मनज। कैसा? द्विगुणित। ओके, अब इधर देख, ध्यान से देख, यहां पर निषेचन हो गया। हाँ सर निषेचन हो गया। फाइनली क्या बन गया सर जी? यहां पर फाइनली बन चुका है। क्या बन गया मेरे भाई? सर यहां पर युग्मनज बन गया। मैंने कहा ओके ओके ठीक है, बन गया, कोई तकलीफ तो नहीं है। इसको मैं थोड़ा सा इधर लेकर दिखा दूं, ये देख, ये था, हाँ सर, इसमें कहीं ना कहीं ये फ्लास्क था, हाँ सर, अंदर क्या बन गया? इस स्त्री धानी के अंदर किसका निर्माण हो गया सर जी? युग्मनज का निर्माण हो गया। मैंने कहा ओके ओके, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है। अब आगे सर, आगे, अब ये जो युग्मनज जो द्विगुणित है, ये लगातार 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 क्या करेगा? विभाजन करेगा। ये लगातार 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 क्या करता जा रहा है? विभाजन करता जा रहा है, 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 और एक संरचना बना रहा है, एक संरचना बना रहा है। और ये संरचना इमेजिन करिए किससे जुड़ी हुई है। सोच, ये संरचना किस पर है? इमेजिन कर, ये संरचना किस पर है, किस पर है? सोच, अरे सोचना भाई, सोच, ये संरचना किस पर है? कौन है ये? ये कौन था? पूरा शरीर कौन था सर? ये पूरा शरीर युग्मकोद्भिद था। उस युग्मकोद्भिद पर इस, इस युग्मनज ने लगातार विभाजन कर करके कर करके कर करके एक संरचना बना दी है। ये संरचना कहलाती है बीजाणुद्भिद। क्या कहला रही है बच्चों? ये संरचना कहला रही है क्या? बीजाणुद्भिद। ये संरचना जो युग्मनज जो लगातार विभाजन कर करके बना रहा था, ये संरचना फाइनली क्या कहला रही है? बीजाणुद्भिद कहला रही है। थोड़ा प्रॉपर तरीके से हम लिख देते हैं, इस संरचना को हमने क्या बोला है? बीजाणुद्भिद। अब मैं आपसे पूछूंगा, ये बीजाणुद्भिद अगली पीढ़ी है या नहीं है? यस, ये अगली पीढ़ी। अब आप में से कई मेरे से पूछेंगे सर न्यूनीकरण विभाजन क्या होता है? हाँ जी पूछेंगे ना। न्यूनीकरण विभाजन का मतलब एक अर्धसूत्री विभाजन जिसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है, उसको हम न्यूनीकरण विभाजन बोलते हैं। ठीक है मेरे भाई, ठीक है, याद रखना। चलिए सर नींद आ रही है, सो जा बेटा, सो जा, सो जा, सो जा बेटा, सो जा। पेपर में भी सो जाना, ठीक है, पेपर में भी सो जाना, अभी भी सो जा, रात को भी सो जा, दिन में भी सो जा, हमेशा सोते रहना, ठीक है। सो जा बेटा, सो जा, तुम बने ही नहीं हो NEET का एग्जाम क्लियर करने के लिए। सो जा बेटा, तेरे को नींद आ रही है, सो। हम्म, तो बीजाणुद्भिद बन चुका है ये, ये हमारा, देखो इधर देखो, ये देखो, ध्यान से देखो, यही चीज मैंने आपको दिखाई, ये देख, ये है युग्मकोद्भिद, ठीक है। इस युग्मकोद्भिद में ये देखिए फ्लास्क के जैसी एक संरचना थी, स्त्री धानी, जिसके अंदर है अंड। कौन है? अंड, ठीक है। ये कौन है? नर युग्मक। ये कौन है? नर युग्मक। कैसा है? द्विकशाभिकीय है, दो कशाभिका है। बोला कि नहीं बोला? बोला ना। ये जाकर इससे संलयन करेगा, इसी फ्लास्क के अंदर क्या बन रहा है? युग्मनज बन गया। यही युग्मनज विभाजन करके इसी युग्मकोद्भिद पर एक संरचना बन रही है, दिख रही है? ये युग्मकोद्भिद था, ये युग्मकोद्भिद है, इसी युग्मकोद्भिद पर एक संरचना बनती हुई दिखाई दे रही है। इसको हमने बोला है बीजाणुद्भिद। इसको हमने क्या बोला है? बीजाणुद्भिद। हम्म हम्म ठीक है, चलें आगे बढ़ते हैं। देखो भाई, जिसको जाना है वो जाइए, ये क्लास तो चलेगी अभी, हमको नहीं पता कितनी देर तक चलेगी, जब तक हमारे अंदर क्षमता होगी हम तब तक चलाएँगे। ब्रायोफाइट पढ़ रहे हैं, बस ब्रायोफाइट पढ़ लीजिए फिर छोड़ दूँगा, ठीक है। चलिए अब फाइनली सर क्या बन गया है, क्या बन गया है ये? सर ये बन गया है बीजाणुद्भिद। कौन बन गया ये? बीजाणुद्भिद। यहां पर भी दिखा दूँ, बोलेंगे सर आपने अलग से दिखा दिया। ये देखिए, ये बीजाणुद्भिद बन गया, बीजाणुद्भिद बन गया, बन गया, बन गया, बन गया, बन गया। कौन बना दिया है? बीजाणुद्भिद बना दिया है। ये जो संरचना है जो यहां पर बन चुकी है उसका नाम है क्या? बीजाणुद्भिद। ओके सर, आपने डबल डबल बना दिए, सिर्फ अलग से दिखाने के लिए मैंने इसको यहां पर लेकर गया था, सिर्फ बताने के लिए। ये बीजाणुद्भिद बन गया। अब अब आगे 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 आप मुझे बताएँगे ये बीजाणुद्भिद कैसा है, अगुणित है कि द्विगुणित है? ऑब्वियस सी बात है, ये युग्मनज है, लगातार विभाजन करा है। कैसा है बेटा जी? ये आपका द्विगुणित है। यानी ये जो बीजाणुद्भिद जो आपको दिखाई दे रहा है, ये बीजाणुद्भिद बहुकोशिकीय संरचना है और प्रत्येक कोशिका में, प्रत्येक कोशिका में द्विगुणित गुणसूत्रों की संख्या है। कैसा है ये? द्विगुणित गुणसूत्रों की संख्या है। ठीक है सर, अब आगे, अब आगे ध्यान से देखना, ध्यान से देखिएगा, आराम से देखिएगा, तसल्ली से देखिएगा। ये जो बीजाणुद्भिद है इसको मैं थोड़ा सा अलग बनाकर दिखा रहा हूं। ये देखिए, ये है बीजाणुद्भिद, ऐसा होता है। कौन बेटा? आपका बीजाणुद्भिद ऐसा होता है। कौन? बीजाणुद्भिद।
बीजाणुद्भिद है ये, ठीक है। और इस बीजाणुद्भिद में तीन भाग होते हैं, पाद, सीटा और कैप्सूल, ठीक है, याद रखना, पाद, सीटा, कैप्सूल, ये तीन भाग हैं किसके, इस बीजाणुद्भिद के। अब सर ये पाद क्या करेगा, जरा सोचिए, कहीं ना कहीं ये लेग्स की तरह हैं, ये पकड़ने के काम में आएंगे। जरा सोचिए, इमेजिन करिए, कहीं ना कहीं ये संरचना जो है इसमें ये पाद जो हैं ये चिपके रहने से, जुड़े रहने से, किसके साथ, इस युग्मकोद्भिद के साथ जुड़े रहने में सहायता करेंगे कि नहीं करेंगे? यस सर, ये चिपके रहने में सहायता करेंगे। ओके, अब क्यों चिपक रहा है सर, ये अलग क्यों नहीं हुआ, ये जमीन पर क्यों नहीं आया, ये यहीं पर चिपका हुआ क्यों है? क्योंकि ये प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकता, ये प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकता। जब ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करेगा, भोजन नहीं बनाएगा, तो इसको तो भोजन चाहिए जिंदा रहने के लिए, तो भोजन कहां से लेगा सर? ये जुड़ गया किससे? इसी युग्मकोद्भिद से चिपका पड़ा है, यहीं से ही लेता रहेगा पोषण, यहीं से ही लेता रहेगा आवास। तो अब आप मुझे बताएंगे ये बीजाणुद्भिद को क्या मैं बोल सकता हूं कि बीजाणुद्भिद युग्मकोद्भिद पर परजीवी है? देखते कितने बच्चे पकड़ पाते हैं इस लाइन को। ये बीजाणुद्भिद युग्मकोद्भिद पर परजीवी है, बताइए कितने बच्चों को समझ में आया? हम्म, हाँ जी, बोलिए बोलिए, समझ में आ गया? आ गया? कोई तकलीफ? क्लियर है? हम्म, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। तो सीधी सी बात थी बेटा जी, ये जो पाद जो है सुनकर, ये वर्ड सुनकर कई बार हंसी भी आ जाती है, मैं कुछ नहीं कर सकता हूं बेटा, हिंदी में पाद बोल रहे हैं, ठीक है। तो इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फुट बोलते हैं इसको, फुट, इसको सीटा और कैप्सूल, ठीक है। सो कहने वाली बात जो थी, ये तो चिपकने में सहायता कर रहा है। क्यों चिपकने में सहायता कर रहा है? क्योंकि बीजाणुद्भिद प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकता, तो कहीं ना कहीं पोषण चाहिए, तो बीजाणुद्भिद युग्मकोद्भिद पर क्या होता है? परजीवी होता है। याद रखना, युग्मकोद्भिद पर क्या होता है? परजीवी होता है। भोजन भी लेता है, आवास भी लेता है। याद रखना, भूल ना जाइएगा, कई बच्चे भूल जाते हैं। वनस्पति जगत उनको बहुत टफ लगता है, लेकिन टफ तब लगता है जब ढंग से पढ़ा नहीं हो। अगर आप ढंग से पढ़ रहे हैं, एक एक लाइन ध्यान से सुन रहे हैं, आपको सारी चीज समझ में आएगी। ठीक है सर, समझ में आ गया। अब आगे सर ये सीटा क्या कर रहा है? मैंने बोला, मैंने बोला कि भैया ये तो चिपक गया, चिपक गया, अब पोषण लेगा कि नहीं लेगा? लेगा ना। अब पोषण जब ले लेगा यहां से चिपकने के बाद, तो पोषण आगे की तरफ बढ़ाने का काम।
कौन कर रहा है ये सीटा? ये सीटा क्या है? एक संवहन तंत्र की तरह काम कर रहा है, ये भोजन को ऊपर की तरफ भेज रहा है। मेन चीज है ये कौन? कैप्सूल। मेन है कौन? ये कैप्सूल। क्यों सर मेन क्यों है? क्योंकि इसके अंदर कोशिकाएं मिलती हैं और उन कोशिकाओं को हम बोलते हैं बीजाणु मात्र कोशिका। क्या नाम देते हैं? ये द्विगुणित कोशिकाएं हैं। क्या है ये? डिप्लॉइड सेल्स हैं, द्विगुणित कोशिकाएं हैं। और ये डिप्लॉइड सेल, ये द्विगुणित कोशिकाएं जो हैं, इनको हम बोलते हैं बीजाणु मात्र कोशिका। क्या बोला है? बीजाणु मात्र कोशिका। तो अब आप मुझे बताएं, बीजाणु भिद में बीजाणु मात्र कोशिका मिल रही है, कहां पर मिल रही है? ये मैंने आपको बता दिया, इसके कैप्सूल में मिल रही थी क्या बीजाणु मात्र कोशिका। इन कोशिकाओं को पोषण मिल रहा है, हाँ सर बढ़िया पोषण मिल रहा है। अब ये जो कैप्सूल के अंदर ये जो बीजाणु मात्र कोशिका है, जब ये परिपक्व हो जाएगा, पोषण ले लेके परिपक्व हो जाएगा, इन बीजाणु मात्र कोशिका में होएगा न्यूनीकरण विभाजन, अर्धसूत्री विभाजन, मियोसिस, जिसमें गुणसूत्रों की संख्या हो जाती है हाफ। <clears throat> इनमें क्या होएगा? अर्धसूत्री विभाजन होएगा और उनसे संरचनाएं बनेंगी, उनसे ये कोशिकाएं बनेंगी। और ये कोशिकाएं जो यहां पर बन रही हैं बेटा जी, इन कोशिकाओं को हम बोलेंगे बीजाणु। क्या नाम देंगे सर जी? बीजाणु नाम देंगे। अब आप मुझे बताएं, बीजाणु अगुणित के द्विगुणित? सर अगुणित। क्यों? क्योंकि हुआ कौन सा? अर्धसूत्री विभाजन। किसमें हुआ अर्धसूत्री विभाजन सर? बीजाणु मात्र कोशिका में हुआ अर्धसूत्री विभाजन, जो द्विगुणित थी। बोल मेरे भाई, बीजाणु बन गए हैं? हाँ सर बन गए हैं। ये बीजाणु कहां है? अंदर हैं। अंदर ही अंदर क्या है सर? बीजाणु है। अंदर ही अंदर क्या है सर? ये बीजाणु है। अंदर ही अंदर कौन है प्रभु? बीजाणु ही बीजाणु है। अब ये फटेगा। अब यहां पर ना कुछ संरचनाएं होती है, मैं बताने नहीं चाहता उनको बिना फालतू में डिटेल में। इलेटर्स संरचना होती है, इलेटर्स, जो वातावरण में जो भी नमी होती है ना उसको एब्जॉर्ब कर लेती है, इलेटर्स। और वो एब्जॉर्ब करके ये, ये कैप्सूल फट जाता है। और जब ये फट जाता है तो इससे बाहर गिरते हैं जमीन पर, बाहर गिरे जमीन पर, बाहर गिर गए हैं जमीन पर, बाहर गिर गए हैं कौन? जमीन पर। कौन गिर गए हैं सर? बीजाणु। क्या गिर गए हैं? बीजाणु। कहां आ गए हैं सर? ये बीजाणु बाहर जमीन पर आ गए हैं। और जमीन पर आकर क्या करेंगे सर? ये जमीन पर आकर लगातार विभाजन करेंगे और विभाजन कर करके कर करके कर करके कर करके एक संरचना बना देंगे ऐसी। अब आप मुझे बताएं ये कौन सी संरचना थी? ये कौन सी संरचना थी सर? ये था हमारा युग्मकोद्भिद। ये था हमारा युग्मकोद्भिद, यानी बीजाणु ने सीधा डायरेक्ट प्रत्यक्ष, पहले हिंदी में लिख देते हैं, क्या किया, प्रत्यक्ष, डायरेक्ट प्रत्यक्ष क्या किया है, अंकुरण किया है, डायरेक्ट जर्मिनेशन किया है और क्या बना दिया है, युग्मकोद्भिद बना दिया है। अब जरा सोचिए युग्मकोद्भिद कैसा है, अगुणित है। किससे बना है, बीजाणु से, वो भी क्या है, अगुणित है। बताइए ये जीवन चक्र था किसका, ब्रायोफाइट्स का। आप में से कितने बच्चों को ये समझ में नहीं आया है, बोलिए। सिंपल सा तो था, इसमें क्या कंफ्यूजन था, मैंने आपको बनाकर भी दिखा दिया है और लिखकर इनका जो जीवन चक्र है वो लिखकर भी बता दिया है। बोल मेरे भाई, यही चीज यहां पर अंग्रेजी में यहां पर बता रखी है। देख बीजाणु है, स्पोर्स बोलते हैं, अंकुरित होकर वापस से क्या बना दिया, गैमेटोफाइट बना दिया है। इतनी सी बात थी। अब आप बताएं, अंग्रेजी में लिखे इनको, लिख देते हैं, ये खच में, ये मतलब ये है ना थोड़ी सी वो मच जाएगी, खिचड़ी सी मच जाएगी, मैं बोल देता हूं युग्मकोद्भिद क्या होता है, गैमेटोफाइट होता है। चल लिख देता हूं मेरे भाई, फिर कहेगा सर लिखा नहीं आपने। गैमेटोफाइट, एंथ्रीडियम, आर्चिगोनियम, आर्चिगोनियम, antheridia, antheridia, egg, zygote लिख दिया है। बीजाणुद्भिद को हमने बोला sporophyte, spore mother cell, spore mother cell, spore, और डायरेक्ट जर्मिनेशन होकर क्या हो गया, युग्मकोद्भिद बन गया। ठीक है सर, हाँ जी बोलिए, बहुत अच्छे से समझ में आया। Well done Anuj Upadhyay, very good, बहुत ही बढ़िया। और कोई ऐसा है जिस बालक को अच्छे से समझ में आया? वेरी गुड पेरी विश्वकर्मा, ये बहुत ही बढ़िया मेरे को आज का कमेंट लगा है। पेरी विश्वकर्मा, पेरी विश्वकर्मा लड़की ने, गुड़िया ने एक बहुत ही प्यारा कमेंट लिखा, सर मैं ना अपनी चैट ऑफ करके सुन रही थी और मुझे सारी चीज समझ में आ गई। बहुत अच्छा, वेरी गुड, मजा आ गया, बाय गॉड, बाय गॉड कसम से मजा आ गया है। ये होनी चाहिए पढ़ाई। सर मैं अपनी चैट बंद कर दी, मैं ब-, दूसरे बच्चों से मतलब वो नहीं हो रही थी, है ना। वेल डन बेटा, वेरी गुड। हम्म, फिजिक्स किंग नहीं बेटा, इतना टाइम नहीं है, वापस से आप देख लेना, ठीक है, एक बार और रिपीट कर दो, अच्छा वापस से देख लेना, ठीक है।
सो ये थी कहानी बेटा जी आपकी किसकी, जीवन चक्र की। रुको, रुक जाओ, रुको, अब इधर देखो, इसी जीवन चक्र में एक और चीज हम पढ़ने वाले हैं, वो क्या पढ़ने वाले हैं इधर देखिएगा। देखिए ये जो ब्रायोफाइट होते हैं ना, ब्रायोफाइट, इनका जब हम वर्गीकरण करते हैं, इनका जब हम ब्रायोफाइट का क्या करते हैं, वर्गीकरण करते हैं, तो हमें पता लगता है ब्रायोफाइट जो है ये तीन भागों में बटे होते हैं, जिसमें से दो हमारे, दो हमारे किसमें दे रखी है बेटा जी यहां पर एनसीईआरटी में, एक दे रखी है लीवरवर्ट, एक दे रखी है मॉस, एक तीसरा वर्ग होता है जिसको हम बोलते हैं हॉर्नवर्ट, नहीं दे रखा है। हॉर्नवर्ट भी होते हैं जो यहां पर नहीं दे रखे, हमारे केवल दो दे रखे हैं, कौन सा, लीवरवर्ट दे रखा है और मॉस दे रखा है। इसको म्यूसिडी भी बोला जाता है और इसको हेपेटिकॉप्सिडा भी बोला जाता है। आप चाहते हैं तो हम लिख देते हैं, लो भैया हेपेटिकॉप्सिडा और म्यूसिडी, ठीक है, मॉस और लीवरवर्ट, ये दो प्रकार होते हैं किसके, ब्रायोफाइट के। एक तीसरा प्रकार होता है जिसका नाम होता है हॉर्नवर्ट, वो मैं नहीं बता रहा हूं आपको, उसकी जरूरत नहीं है और कोई पूछने वाला भी नहीं है। सो लीवरवर्ट और मॉस ये दो प्रकार होते हैं किसके, ब्रायोफाइट के। अब इनमें अंतर क्या होता है, आइए पहले दिखाऊं, दिखाऊं, चलो पहले लीवरवर्ट दिखाता हूं आपको। ये देखो, ये है लीवरवर्ट, अच्छा लग रहा है, हैं लग रहा है? अभी और भी चीज बताऊंगा इस लीवरवर्ट में। ये देख, एक और चीज दिखाऊंगा इस लीवरवर्ट में। ये देख, ये कुछ कप के जैसी संरचना दिख रही है, कप के जैसी नहीं दिख रही। इसको अगर तू ऐसे अपनी तरफ देखेगा तो ऐसे है, कप के जैसी संरचना है, ठीक है। अभी बताऊंगा क्या होती है, आप में से कहीं जानते भी होंगे, कहीं ना, नाम सुना होगा, जैमा जैमा कप सुना होगा, ठीक है, कोई बात नहीं। इसके बाद मैं मॉस दिखाऊंगा। ये देख, ये मॉस है, ये, ये मॉस है, ये ऊपर से पानी झरना बहता हुआ, ये चट्टान पर ये मॉस है। और दिखाऊं, अच्छे से दिखाऊं, ये देख, ये देख मॉस। एक बच्चा बोल रहा था सर हम इनको हाथ लगाकर फील कर सकते हैं, ये देख हाथ लगाते हुए एक बाल, एक जो भी है ये फील कर रहा है, ये मॉस है। तो ये सारी चीजें भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले इंपॉर्टेंट जो चीज थी वो ये कि ये जो ब्रायोफाइट के ये जो दो वर्ग हैं, ये दो समूह जो हैं, कौन कौन से, लीवरवर्ट और मॉस, इनमें अंतर क्या होता है। नरेंद्र आर्या, इतनी जल्दी है जाना है, जा बेटा, बाय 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 बाय, जा बेटा, जाओ जाओ जाओ, अभी निकल जाओ। हम्म, लीवरवर्ट और मॉस, सो इन दोनों में अंतर क्या होता है, इंपॉर्टेंट चीज तो सुन ही नहीं रहा है, बाय करने आया था मेरे को, जा बेटा जी ले अपनी जिंदगी, जा सिमरन, जा जी ले अपनी जिंदगी। हाँ जी, हाँ, अनुप्रिया, अच्छा आपके पास टाइम नहीं है, हमारे पास बहुत सारा टाइम है, और क्लासेस भी हैं, जितना हो पाएगा उतना कराएंगे। हाँ जी, बीजाणु की बात कर रहे हैं। बीजाणु जो है अंकुरित होकर क्या बना रहा था? युग्मकोद्भिद बना रहा, बना रहा है, कोई तकलीफ तो नहीं। अब इधर देखना, ये बीजाणु आपने देखा? हाँ सर, बीजाणु गिरा था, यहां से गिरा और गिरकर कैप्सूल फट गया, फटने से बीजाणु बाहर आया और बाहर आकर ये बीजाणु पोषण लेगा, वृद्धि कर रहा है, लगातार लगातार वृद्धि कर करके कर करके कर करके क्या बना दिया? युग्मकोद्भिद बना दिया। मैंने कहा ओके, क्या था सर? ये डायरेक्ट जर्मिनेशन था, डायरेक्ट जर्मिनेशन था। और ऐसा डायरेक्ट जर्मिनेशन होता है किसमें? लीवरवर्ट में। याद रखना, लीवरवर्ट में सीधा अंकुरण होता है। ये बीजाणु सीधा अंकुरित होकर क्या बनाता है? युग्मकोद्भिद बनाता है। तो अब आप बोलेंगे सर आपने तो बोला था दो समूह है, एक लीवरवर्ट और एक मॉस। लीवरवर्ट में तो आपने बता दिया कि बीजाणु जो है वो सीधा अंकुरित होता है, बीजाणु बीजाणु जो है वो सीधा अंकुरित होकर क्या बनाता है? युग्मकोद्भिद बनाता है। मैंने कहा ओके, हाँ सर, डायरेक्ट जर्मिनेशन था। फिर मॉस में क्या होता है सर? यही तो मेन चीज है, यही तो मेन चीज है। मॉस में क्या होता है वो सुनिएगा, मॉस में क्या होता है ध्यान से सुन। देख मॉस में क्या होने वाला है, ये तो लीवरवर्ट में हुआ, बीजाणु ने सीधा अंकुरण करके क्या बना दिया? युग्मकोद्भिद बना दिया। अब मॉस में क्या होने वाला है ये ध्यान से सुनना। मॉस में सीधा बीजाणु, ये बीजाणु सीधा युग्मकोद्भिद नहीं बनाता। फिर क्या करता है सर? ये बीजाणु एक संरचना बनाता है, ध्यान से सुनना। ये बीजाणु रिंग, ये बीजाणु एक संरचना बनाता है और वो संरचना जो होती है वो शाखित होती है। क्या बोला? वो संरचना शाखित होती है, रेंगती है, रेंगती हुई शाखित संरचना। ये देख, ये संरचना रेंग रही है और ये शाखित संरचना, इससे शाखाएं निकली हुई हैं। क्या आपको ये युग्मकोद्भिद दिख रहा है क्या? नहीं, ये एक शाखित संरचना है। याद रखना, ये एक शाखित संरचना है, शाखित संरचना। और इस शाखित संरचना को हिंदी में बोला जाता है प्रथम तंतु, प्रथम तंतु, और इंग्लिश में बोला जाता है प्रोटोनीमा।
इंग्लिश में बोला जाता है प्रोटोनीमा, हिंदी में बोला जाता है प्रथम तंतु। बेटा जी इतनी सी बात याद रखना, ये जो शाखित संरचना जो बनती है इसको बोला जाता है प्रोटोनीमा, प्र, प्र, इसको बोला जाता है प्रोटोनीमा, प्रथम तंतु बोला जाता है या प्राथमिक तंतु बोला जाता है। बोलिए इतनी सी बात समझ में आई? यस, क्या बात है। खुशबू, विवेक, चंदन टंडन, विवेक मीना, आंचल, रितिका सिंह राजपूत, पीकेवाई, करीना कुमारी, झालर की तरह जी, कुलदीप कुशवाहा, बहुत ही बढ़िया, निधि यादव, हो गई बात, हाँ जी मजा आ गया, वेल डन चंदन, बहुत ही बढ़िया, सचिन सागर, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। तो हम बात कर रहे थे क्या मॉस में, पर्टिकुलरली किसमें, मॉस में क्या हुआ था, ये बीजाणु, ये बीजाणु मॉस में गिरा जमीन पर, सीधा युग्मकोद्भिद नहीं बनाया, एक संरचना बनाई जो बहुत ही ज्यादा शाखित है, जिसको हमने बोला है प्राथमिक तंतु या प्रथम तंतु। अब ये प्रथम तंतुओं में ध्यान से सुनना, शाखाएं निकल रही थी, यस सर, ये शाखा अलग होएगी, ये शाखा अलग हो जाएगी, टूट जाएगी, जमीन में गिर जाएंगी, और ये शाखा जमीन में गिरकर इसके तंतु जो हैं वो जमीन में गिरेंगे और फिर ये तंतु आगे चलकर वापस से क्या बनाएंगे, युग्मकोद्भिद, जिसको हम द्वितीय तंतु भी बोल देते हैं या द्वितीय काय भी बोल देते हैं, युग्मकोद्भिद बोल देते हैं। अब आप मुझे बताइएगा सोच समझकर, क्या ऐसा जर्मिनेशन, क्या इस प्रकार का अंकुरण, दिमाग लगाएं, क्या इस प्रकार का अंकुरण प्रत्यक्ष अंकुरण था कि अप्रत्यक्ष अंकुरण था? याद करिए, सोचिए, ऐसा अंकुरण यहां से डायरेक्ट युग्मकोद्भिद नहीं बना, पहले एक शाखित संरचना बनी जिसको हमने प्रथम तंतु बोला, उसके तंतु टूटे, गिरे, अलग हो गए, खंडित हो गए, अलग हो गए हैं, और फिर वो तंतु क्या बना रहे हैं, युग्मकोद्भिद बना रहे हैं। ये क्या कहलाएगा, इनडायरेक्ट जर्मिनेशन, अप्रत्यक्ष अंकुरण। तो याद रखना यहां पर क्या होता है, अप्रत्यक्ष अंकुरण होता है। कैसा अंकुरण होता है? अप्रत्यक्ष अंकुरण होता है। डायरेक्टली युग्मकोद्भिद नहीं बनता है, किससे? बीजाणु से। बीच में एक अवस्था आती है प्राथमिक तंतु प्रोटोनीमा। ये चीज जो आपको समझानी थी, आशा करते हैं इतनी सी बात अगर आपको समझ में आ गई है, बस अब तो थोड़ी सी चीजें रह गई, उनको फटाफट खत्म करते हैं। बोलिए यहां तक कोई दिक्कत समझ में आ गया? अब सर ये लीवरवर्ट और मॉस में मेन तो अंतर आपने बता ही दिया है, बस फटाफट खत्म करते हैं। लीवरवर्ट, आइए सबसे पहले किसकी बात कर रहे हैं? लीवरवर्ट की बात कर रहे हैं बेटा जी। यहां पर लीवरवर्ट में सबसे पहला बिंदु, इस लीवरवर्ट को लीवरवर्ट किस लिए बोला है? लीवरवर्ट को लीवरवर्ट इसलिए बोला है क्योंकि इनका बीजाणुद्भिद जो है, सॉरी, इनका जो युग्मकोद्भिद जो है, इनका युग्मकोद्भिद जो है, जो मुख्य पादप शरीर जो है, उसकी संरचना उसकी संरचना हमारे लीवर के जैसी होती है, लीवर के समान होती है, इसीलिए इनको हम क्या बोलते हैं, लीवर के समान होती है, इसलिए हम इनको क्या नाम दिए हैं, हेपेटिकोप्सिडा, या इनको हमने क्या नाम दिया है, लीवर वर्ट नाम दिया है। ठीक है, अब ये तो था पहला बिंदु। ठीक है, दूसरा बिंदु, इनका सबसे इंपॉर्टेंट उदाहरण है क्या, मेन, मेन एग्जाम्पल याद रखना, सबसे इंपॉर्टेंट उदाहरण है जिससे प्रश्न बनते हैं, याद रखना क्या, मार्केंशिया। भूल ना जाइएगा, भूल ना जाइएगा लल्ला, बिल्कुल ना भूलिएगा। क्या मार्केंशिया क्या है प्रभु, मेन उदाहरण है किसका, लीवरवर्ट का, याद रखना मार्केंशिया। आप देखना चाहेंगे मार्केंशिया कैसा होता है, ये देखिए, ये है मार्केंशिया, यही है कौन, ये है मार्केंशिया, इसी को ही हमने क्या बोला है, मार्केंशिया बोला है, याद रखना। ठीक है, अब इस मार्केंशिया को हमने मेन क्यों बोला है, देखिए ये जो लीवरवर्ट जो है बेटा, इन लीवरवर्ट में क्या होता है, तीसरा बिंदु है, इससे पहले दूसरा बिंदु था, दो ही बिंदु हमने देखे। लीवरवर्ट को लीवरवर्ट क्यों बोला, क्योंकि उसकी आकृति जो थी मुख्य पादप शरीर की वो लीवर के समान थी, पहला बिंदु था। दूसरा हमने बोला कि मेन उदाहरण कौन है, मार्केंशिया है। ठीक है, अब ये जो लीवरवर्ट का जो तीसरा बिंदु है वो ये है कि जब ये अलैंगिक जनन करते हैं, अलैंगिक जनन करते हैं, बाकी एक चौथा बिंदु मैं यहां पर लिख देता हूं, ऑलरेडी हम ऑलरेडी देख चुके हैं लीवरवर्ट में प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष अंकुरण हुआ था, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, इसको आप डिटेल में नहीं देखेंगे, प्रत्यक्ष अंकुरण हुआ था। तीसरा बिंदु था बेटा हमारा कि इनमें जब अलैंगिक जनन होएगा तो अलैंगिक जनन में होएगा क्या, इधर देखिएगा, ये इनका मुख्य पादप शरीर है, हाँ सर, अनुकूल परिस्थितियों में तो लैंगिक जनन होएगा। अभी अभी हमने जो जीवन चक्र देखा था उसमें हमने लैंगिक जनन देखा था, मैंने बोला अनुकूल परिस्थितियों में तो लैंगिक जनन होएगा, अनुकूल परिस्थितियों में तो क्या होएगा नरेंद्र आर्या, लैंगिक जनन होएगा, है ना। लेकिन प्रतिकूल परिस्थितियों में क्या होगा, अलैंगिक जनन होएगा। और उस अलैंगिक जनन में क्या होएगा, ध्यान से देखना, कुछ कप आकार की संरचनाएं बनेंगी। ये जो कप के आकार की जो संरचनाएं हैं इनको हमने नाम दिया है जेमा कप, जेमा कप। और इस जेमा कप से, इस जेमा कप से याद रखना, इस जेमा कप पर हरी बहुकोशिकीय, याद रखिएगा, भूल ना जाइएगा मेरी बात को, प्रश्न पूछा जाएगा आपसे, हरी बहुकोशिकीय, याद रखना, हरी, हरी बहुकोशिकीय संरचना बनती है जिसका नाम है जैमा। कैसी होती है, हरी होती है, बहुकोशिकीय संरचना होती है, जिसका नाम है क्या? जेमा। और ये जेमा वृद्धि कर करके कर करके कर करके कर करके क्या होंगे? यहां से अलग हो जाएंगे और अलग होकर गिर जाएंगे किस पे? जमीन पे। और जमीन पे गिरने के बाद वृद्धि करेंगे और वृद्धि करने के बाद फिर से बना देंगे क्या? मुख्य पादप शरीर। कौन सा बेटा हमारा? युग्मकोद्भिद। तो अब आप मुझे बताइएगा सोच समझकर, ये कैसा जनन था? सर अलैंगिक जनन था। किस प्रकार का जनन था? सर अलैंगिक जनन था। और इस अलैंगिक जनन में कहीं ना कहीं बन रही थी ये संरचना, जो कप के आकार की संरचना है। ये ये है कप के आकार की संरचना। ये देख, ये भी है कप के आकार की संरचना। कप के आकार की संरचना दिख रही है, कप के आकार की संरचना दिख रही है, हाँ दिख रही है। और इसी संरचना के अंदर ये देख, ये ये है क्या? हरी हरी बहुकोशिकीय संरचना, जिनका नाम है जैमा। ये है जैमा कप, उनके अंदर है ये जैमा। वृद्धि करते हैं, अलग हो जाते हैं, जमीन पर गिर जाते हैं और वापस से नया शरीर बना देते हैं। ये था सिंपल सा आपका क्या? लीवर वर्ट। हाँ जी सर, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए कौन सी बेस्ट बुक है? कोई सी भी बुक उठा ले बेटा, उसके लिए बेस्ट क्या होएगी? इसके लिए कोई बेस्ट बुक तोड़ना होती है यार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए। कोई सी भी बुक ले ले, हर बुक में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो सेम ही मिलेगा ना, उसके लिए कोई बेस्ट थोड़ा ना होएगी। हम्म, हाँ जी, चले आगे, कोई दिक्कत तो नहीं थी? पक्का? चले आइए आगे चलते हैं। अब बात कर रहे हैं किसकी? मॉस की। ये भी हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। मॉस में मेन चीज हम पढ़ चुके हैं क्या? ये जो मॉस जो होती है, इस मॉस में अंकुरण जो होता है वो कैसा होता है? अप्रत्यक्ष होता है। ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, बार बार नहीं बता रहा हूं, ऑलरेडी हम देख चुके हैं। बीजाणु अंकुरित होएगा तो क्या बनाएगा? प्रथम तंतु बनाएगा, फिर द्वितीय तंतु बनेगा। प्रथम तंतु जो था वो क्या था? प्रोटोनीमा था, शाखित संरचना थी। ये सिंपल सी बात आपको याद रखनी है। तंतु में हरी शाखित संरचना होती है, कौन? प्रथम तंतु। तंतु में होती है, हरी होती है, शाखित संरचना होती है, कौन? प्रथम तंतु, जिसके तंतु अलग हो जाते हैं, खंडित हो जाते हैं और वापस से द्वितीय तंतु या युग्मकोद्भिद बना देते हैं। ये सिंपल सी बात थी। कौन सा? अप्रत्यक्ष अंकुरण, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। ये खासियत है किसकी? मॉस की। दूसरा बिंदु, दूसरा बिंदु अब ध्यान से देखिएगा। दूसरा बिंदु जो है वो ये, मैं आपसे एक, एक चीज पूछता हूं और फिर मैं इस क्लास को खत्म करता हूं आज, ठीक है? बस पांच मिनट और रुक जाओ, पांच मिनट, जितने भी बच्चे हैं सिर्फ पांच मिनट रुक जाइए, पांच मिनट बाद मैं खत्म करता हूं। मुझे इतनी सी बात बताइएगा, सोच समझकर मुझे इतनी सी बात बताइएगा। मैं आपसे बस इतनी सी बात पूछना चाह रहा हूं कि ये जो, ये जो आपने अभी अभी पढ़ा था, ये जो आपने अभी अभी पढ़ा था कि भैया परजीवी होता है, क्या मैंने आपको बोला था या नहीं बोला था? बोला था ना कि भैया यहां पर, यहां पर, यहां पर जो बीजाणुद्भिद जो था, बीजाणुद्भिद जो था, क्या वो युग्मकोद्भिद पर, क्या वो युग्मकोद्भिद पर परजीवी था या नहीं था? बोलो, बताया कि नहीं बताया? बोला था या नहीं बोला था? परजीवी था ना। किस चीज के लिए, किस चीज के लिए सर? भोजन और आवास के लिए। जगह भी चाहिए रहने के लिए और खाना भी चाहिए, बोला था ना। तो यहां पर लीवरवर्ट में एक और बिंदु यहां पर हम देख लेते हैं, पांचवा बिंदु क्या कि बीजाणुद्भिद, बीजाणुद्भिद जो था वो युग्मकोद्भिद पर, युग्मकोद्भिद पर क्या दर्शा रहा था? परजीविता। कैसी? पूर्ण परजीवी। पूर्ण परजीवी का मतलब जो दोनों चीज के लिए, भोजन और आवास के लिए, रहने के लिए, खाने के लिए, दोनों चीजों के लिए अगर बीजाणुद्भिद युग्मकोद्भिद पर टिका हुआ है तो इसको हम क्या बोलते हैं? पूर्ण परजीविता, पूर्ण परजीवी। ओके सर, ये तो हमने पढ़ा था, भोजन भी ले रहा है, जगह भी ले रहा है, चिपका भी हुआ है। मैंने कहा अब मैं आपसे कह रहा हूं यहां पर किसमें बेटा, मॉस में ना थोड़ी सी अलग कहानी होती है। यहां पर बीजाणुद्भिद जो होता है वो होता है अर्ध परजीवी। अब ये चीज हमारे ना एनसीईआरटी में डायरेक्ट नहीं लिखी हुई है, इनडायरेक्ट लिखी हुई है। कैसे, मैं आपको बताता हूं। देखिए, बीजाणुद्भिद युग्मकोद्भिद पर अर्ध परजीवी होता है। सर कैसे? अर्ध का मतलब आधे रूप से परजीवी है। कैसे? कि बेटा ये ना प्रकाश संश्लेषी होता है, ये प्रकाश संश्लेषण कर सकता है। अब आप मुझे बताओ, अगर ये प्रकाश संश्लेषण कर रहा है तो क्या भोजन लेगा? ये भोजन लेगा? नहीं सर, बिल्कुल नहीं लेगा, भोजन थोड़ा ना लेगा, लेकिन चिपका हुआ है यानी आवास जरूर ले रहा है। चिपका हुआ है, आवास जरूर ले रहा है, जगह ले रहा है, उससे चिपका हुआ है, टिका हुआ है, रहने के लिए जगह ले रहा है। तो क्या ये पूर्ण रूप से परजीविता कहलाएगी कि अर्ध रूप से परजीविता कहलाएगी? अर्ध परजीविता कहलाएगी। हमारी एनसीईआरटी बोलती है क्या कि मॉस का, ध्यान से सुनना, हमारी एनसीईआरटी बोलती है मॉस का बीजाणुद्भिद लीवरवर्ट के बीजाणुद्भिद से ज्यादा विकसित होता है, ये बोला, लेकिन ये बताया नहीं कैसे। तो ये मैंने आपको बताया क्या, मॉस का, मॉस का बीजाणुद्भिद, बीजाणुद्भिद लीवरवर्ट के बीजाणुद्भिद से, लीवरवर्ट के बीजाणुद्भिद से, बीजाणुद्भिद से विकसित होता है। वि, आ, क्या से ज्यादा, से ज्यादा विकसित होता है।
याद रखना। अब ये लाइन लिखी हुई है हमारी एनसीईआरटी में, लेकिन ये बताया नहीं कैसे ज्यादा विकसित होता है। तो याद रखना कि ये जो बीजाणु उद्भिद जो होता है किसका बेटा जी, आपके मॉस का, ये प्रकाश संश्लेषी होता है, ये प्रकाश संश्लेषण कर सकता है। कैसा होता है? प्रकाश संश्लेषी होता है, प्रकाश संश्लेषण कर सकता है। ये थी बात। लास्ट बिंदु है मॉस का, और वो है सबसे इंपॉर्टेंट बिंदु, वो है क्या? एग्जाम्पल। किसके? मॉस के। मेरे भाई ये एग्जाम्पल भूलने नहीं हैं, बिल्कुल भी नहीं भूलने। फ्यूनेरिया पॉलीट्राइकम, फ्यूनेरिया पॉलीट्राइकम, और सबसे इंपॉर्टेंट स्फेग्नम, सबसे इंपॉर्टेंट है स्फेग्नम। अब काहे सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आप देखेंगे प्रीवियस ईयर के प्रश्न जब आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा ये वाला उदाहरण। कौन सा? स्फेग्नम से पूछा गया है NEET में प्रश्न, स्फेग्नम से। क्या इसको बेटा जी पीट मॉस बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Peat moss. अब आप बोलेंगे सर ये क्या होता है, पीट मॉस का होता है? मैंने कहा रुक रुक जा रुक जा, मैं तुमसे एक सिंपल सी बात पूछता हूं, मेरे को बस इतनी सी बात बताना। इसको ईंधन की तरह यूज में लिया जाता है, ईंधन के रूप में यूज लिया जाता है। किसके रूप में यूज में लिया जाता है? ईंधन के रूप में यूज में लिया जाता है। मैंने कहा ओके। इसको कोई पदार्थ का ट्रांसपोर्टेशन करना है तो इसको यूज में लिया जाता है पैकिंग के रूप में, पैकिंग के रूप में यूज किया जाता है, पैकिंग की जाती है इससे। अब आप बोलेंगे सर समझ नहीं आ रहा, बता रहा हूं देख। मैं तुमसे एक बात बता, मैं तुमसे एक प्रश्न पूछता हूं तुम सभी बच्चों से, तुम सब जानते हो ना ये पेट्रोल डीजल जो है, हाँ पेट्रोल डीजल जो है ये आ, किससे मिलता है? क्या ये एक ईंधन है? हाँ सर ईंधन है। ये किससे बने हैं? ये पेट्रोल डीजल ये किससे बन रहा है? जीवाश्मों से बना है। बोलो। यस, चोट लगने पर यूज में लिया जाता है। वेल डन मेरे बच्चे, वेरी गुड हर्ष प्रजापति, चोट लगने पर भी यूज में लिया जाता है, वेरी गुड। हाँ जी, कॉटन के रूप में यूज में लिया जाता है, वेरी गुड। यूरोप में कॉटन के रूप में यूज में लिया जाता है, वेल डन। हाँ जी बताइए, है ना, है ना? तो अब जरा सोच, ये जो स्फेग्नम, ये स्फेग्नम का जब अपघटन होता है, अपघटन होता है, ये स्फेग्नम है, मर गई है, इस स्फेग्नम का जब अपघटन होएगा तो अपघटन होने के बाद जो संरचना बनती है उसे हम बोलते हैं पीट।
अपघटन होने के बाद जो संरचना बनती है, अपघटन होने के बाद जो संरचना बनती है उसको बोलते हैं पीट। और ये पीट ईंधन की तरह यूज में लिया जाता है, अपघटन होने के बाद में ईंधन की तरह यूज में लिया जाता है। ओके सर, समझ में आ गया। अब ये पैकिंग की तरह यूज में क्यों लिया जाता है? बहुत सीधे सीधे शब्दों में मैंने आपसे बोला कि मान लो कोई पदार्थ है, उस पदार्थ के अंदर पानी चला जाए, उसको सड़ा सकता है, उसको गला सकता है। मान लो ये कोई पदार्थ है, मान लो कोई चीज है जिसको मुझे यूपी से बिहार भेजना है सपोज, और ये जो है ये पानी अगर इस पर पड़ गया ना, पानी अंदर चला गया तो ये, ये गल जाएगी, तो मुझे इसे प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, मुझे इसकी पैकिंग करनी पड़ेगी। तो मैं इसके चारों तरफ किससे पैकिंग करता हूं? इससे, किससे? स्फेगनम से, इस पीट मॉस से। क्यों? क्योंकि ये वाटर रिपेल करती है, वाटर को अंदर आने नहीं देती है। तो अब आप मुझे बताएं, क्या ये जो चट्टान जो है जिसके ऊपर ये स्फेगनम है, इमेजिन करें इसके ऊपर लगातार अगर बारिश हो, क्या ये चट्टान का अपघटन ना हो जाए? हो जाए ना। तो ये जो, ये जो कौन, ये हमारी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, ये जो स्फेगनम जो होती है चट्टानों के मृदा अपरदन से बचाती है, चट्टानों के अपरदन से क्या करती है, उसे बचाती है, वाटर को रिपेल करती है, वाटर रेजिस्टेंस होती है। कौन बेटा जी? आपकी स्फेगनम। तो अब जरा सोचिए, इस स्फेगनम को पानी को अवशोषित नहीं करती है, पानी को दूर भगाती है। तो जरा सोचिए, जब हम इसको यूज में लेंगे या नहीं लेंगे, पैकिंग के तरह यूज में लेंगे या नहीं लगेंगे। हाँ, स्फेगनम की कुछ जातियां पीट प्रदान करती है, बता तो दिए। स्फेगनम तो बेटा एक मॉस है, इसकी अलग-अलग क्या होती हैं, जातियां होती हैं, जिसमें से कुछ जातियां जो होती हैं उनसे हमें क्या मिलता है, पीट मिलता है। पीट का मतलब मैंने आपको बता दिया, कहीं ना कहीं जब अपघटन हो जाता है, अपघटन होने के बाद जो जीवाश्म बनते हैं वो जीवाश्म हम यूज में ले रहे हैं, किस रूप में, ईंधन के रूप में। खत्म, इतनी सी बात। तो ये था आपका मॉस, इसी के साथ खत्म हुआ है आपका ब्रायोफाइट। अब बचा है आपके दो चीजें, एक बचा है ये कौन, टेरिडोफाइट। टेरिडोफाइट, ये आपके टेरिडोफाइट है ना, और ये भी टेरिडोफाइट ही है। ये टेरिडोफाइट बच रहा है, जो आपको इतना तो देखकर पता लग ही गया होगा कि ये जो टेरिडोफाइट होते हैं इनको सजावट की तरह यूज में लिया जाता है, ठीक है। सो टेरिडोफाइट बच गया है और जिम्नोस्पर्म बच गया है। मैं आपको एक काम करते हैं, रुकिए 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 रुकिए, मैंने आपको क्या बोला, टेस्ट जो है वो ट्यूसडे को होगा। नहीं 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 नहीं, जो रुके हुए हैं ध्यान से सुनना, टेस्ट जो होएगा वो ट्यूसडे को नहीं होएगा, वो होएगा फ्राइडे को। ट्यूसडे को इसको खत्म करते हैं, इस चैप्टर को खत्म करते हैं। ट्यूसडे को, मंगलवार को इस चैप्टर को खत्म करेंगे, जिसमें हम टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म ये तीनों निपटाएंगे। और तीनों निपटाने के बाद फ्राइडे को छह चैप्टर का टेस्ट लेंगे, छह चैप्टर का, एक चैप्टर और बढ़ जाएगा, ठीक है, छह चैप्टर का टेस्ट लेंगे। और मैंने आज अब तक जितने भी वन शॉट क्लासेस हो रही है, अब तक नहीं बोला था लाइक शेयर सब्सक्राइब, आज वापस से बोलने का मन कर रहा है। क्या आपने लाइक किया? क्या आपको मजा आया? क्या आपको जो चीज पढ़ाई जा रही है इसमें कोई तकलीफ है? मजा आ रहा है? जब मजा आ रहा है तो अपने दोस्तों को काहे शेयर नहीं करते हो? क्या दिक्कत है? हैं? पूरा कंसेप्ट क्लियर है? वेल डन अमित प्रजापति। एक बार जरा दिखा दीजिए कौन कौन से बालक हैं। Blue and grey, Neha Vishwakarma, Kanchan Kumari, बहुत ही बढ़िया, काजल, अनामिका, रुबीना, लवलीश, कोमल, सिमरन, अमित प्रजापति, सुषमा देवी, सुधांशु, लक्ष्मी, पुष्कल, अर्चना, मुस्कान, तबस्सुम, राजपूत, अंकिता, नहीं राजपूत अरसालन, अंकिता, अमित प्रजापति, बहुत ही बढ़िया। चलिए, आशा करते हैं आपको आज की क्लास समझ में आई होगी, लेकिन लाइक जो है आज भी कम पड़ गए हैं। मैं सोचा था कि लाइक जो है कम से कम 1000 लाइक तो क्लास के दौरान आ जाने चाहिए थे, लेकिन नहीं आए। It's okay, no problem. अगली बार जब मैं आऊं ना, अगली बार जब मैं आऊंगा ट्यूसडे को, और क्या लेकर आऊंगा ये मैंने आपको बता दिया। अगली बार जब मैं आऊंगा तो इसी टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म को खत्म करेंगे, और फिर उसके बाद अगली बार जब मैं उसी हफ्ते में आऊंगा तो टेस्ट लेऊंगा, टेस्ट, महा जबरदस्त क्विज, ठीक है। ओके ओमकार यादव, चलिए जी। सो आज के लिए बेटा जी नमस्कार है, बाय बाय है, thank you so much है रुकने के लिए, आने के लिए, बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।